हेलो दूस्तों तो चली हम लोगों ने बात कर ली थी कंप्यूटर सामान ग्यान को बिस्तार से हम लोग पढ़ चुके थे पिछली क्लास में आपके 15 चेप्टर हम लोग उसमें कबर कर चुके थे आज हम बात करेंगी उन्हीं से संबंदित आपके जो objective questions बनते हैं जैसे आपक के प्रेलिम्स हो गया, ISPCS का प्रेलिम्स हो गया, MPPSC का, UPPCS का इसमें जो भी प्रेलिम्स के में questions पूंचे जाते हैं आपके रेलवे, गुरूपटी, बैंक, SSC, पोस्ट आपेज, फिरबर्ग, 3-2 इस तरह के जो भी exam होते हैं आपकी जिनमें आपके objective questions पूंचे जाते हैं ये test उन सभी परिक्षाओं के लिए जरूरी रहेंगे, यानि कि महत्पूंड रहेंगे, और इनसे questions आपकी अधिकतर पूंचे जाएंगे, तो मेरी सलाय मानों आप लो, तो पहले जो हम लोगों ने विस्तार से computer सामान गयान को पढ़ा है, उसे देख लें आप लो, उसके के बाद mock test लगाएं, तो आपके लिए बहतर फायदा होगा, और आपके लिए कोई भी solve questions, जो भी questions आएगा आपके सामने, उसे solve करने की स्तिती में आप लो होगे, क्योंकि आप ही सोचिए, ये अगर आपको मालू ना हो, कि आखिर computer होता है, तो आप से पूंच लिया जाए कि चौतरी PD का computer कौन सा है, पांच भी PD के computer कौन से, तो आप बताने की स्तिती में होगे, नहीं न, तो पहले आप बिस्तार से पढ़ लें, उसके बाद mock test लगाएं आप लोग, और एक बात, आप लोग क्या करिए कि जब paper देने जाते हैं, तो उस समय किवल mock test देख कर ही जा कि अगर आप लोग इतना cover कर लेते हैं, दोनों पार्ट, तो आपका कोई भी questions गलत नहीं होगा, ठीक है, और ना ही आपको कहीं भटगने की जरूयत है, फिर आप कहीं सर्च कर रहे हैं कि computer क्या होता है, computer GK के questions क्या है, तो इन्हें cover कर लीजिए और छोड़ दीजिए आप स solve करने की स्तिति में कोई भी questions आपसे नहीं छूटेगा, अब लोग ने मदपदेश सामान ग्यान, UP, GK, सब को कुछ कबर किया हुए है, तो उन्हें भी पढ़ सकते हैं, उन्हें से आपका कोई भी questions नहीं छूट सकता है, बहुत detail से पढ़ाए गया है, बस आपको adjust करना है, क्योंकि थोड़ा जल्दी पढ़ाए गया है, ठीक है, और जो भी questions हमसे अगल गलत हो जाता है, by chance, क्योंकि हमारी तरफ से पूरी 100% causes रहती है, कि आपको सही या answer बताए जाए, अगर फिर भी questions solve करने में मुझे से दिक्कत हो जाती है, कहीं गलत बता देता हूँ answer, तो आप लोग उसका comment box में answer लिख दिया करियेगा, ठीक है, जिससे दूसरा अगर आप हम लोगों के साथ जोड़ता है, तो वो सही answer जान सके, ठीक है, इतना आप लोग मेरे लिए कर सकते हैं, और एक दूसरे की मदद करते रहिएगा, तो इसमें हम लोग last class में क्या क्या देख यह थी, इस तरह के जोगी chapter है, computer का परिचाय, computer architecture, input-output, computer memory, data निरूपर, computer software, operating system, Microsoft Windows, Microsoft Office, database की धार्णाय, data संचार एवं networking, internet इसकी सिवाएं, computer security, सब्दसंचेप, इस ते आपके questions अधिक तरवार पूँचे गया है, तो यह नहीं भी देख लें, computer सब्दा वली, computer सब्दन्दि, जो भी आपके सब्दा रहते हैं, उनके बारे में, यहां हम बात करेंगे, इस class में किवल, practice set के बारे में, और यह आपके practice set होंगे, कुल मिलाकर 23, कितने 23, यानि कि 23, इतना आपके लिए काफिये, मैं इतना बा इच्छा में मत होगा, वो सभी मैं cover करवाऊगा, आपकी ICRT cover के जा रहे हैं, आपकी lucent cover कर दी गई थी, one day exam के लिए, और आपकी किरन की सामान ग्यान की वुक आती है, बहुत ही अच्छी वुक है, lucent से थोड़ा विस्तार में हैं, और मुझे लगता है कि उसका एक हद तक PCS prelims भी आप उससे निकाल सकते हैं, ठीक है, तो उसे हम लोग cover कर रहे हैं अभी, तो आपका पूरा सामान ग्यान cover हो जाता है, तो चलिए हम लोग एक एक करके test खतम करेंगे, पहले एक से लगा कर, end तक 23 तक हम लोग चलेंगे, अगर जो इसके बाद P पैसा नहीं है, जो कि तैयारी नहीं चूपना चाहिए, मेरा आते से यह, ठीक है, तो चलिए हम लोग आगे, पहला test लगाते हैं, नमस्का दोस्तों, तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे, computer सामान ग्यान के बारे में, तो इसके हम लोग 15 चैप्टर आपके, जो आपकी परिच्छाओं के लिए म अगर आप उन्हें पढ़ लेते हैं, उन्हें कवर कर लेते हैं, तो आपको computer सामान ग्यान के लिए कहीं भटकने की जरूरत नहीं पड़ेगा, जैसा कि आप लोग जानते होंगे, कि जब आपका कोई भी subject कवर हो जाता है, उसके बाद हमारे लिए mock test जरूरी रहते हैं, उन बो हमारे सभी chapter के सार होते हैं, तो इसमें हम ऐसी तरह के mock test लगाएंगे, 25-30 mock test लगाएंगे, यह जो भी mock test होंगे, यह आपके one day exam के लिए बहुत ही मत्पूर रहेंगे, one day exam जैसे SSC bank railway, इस तरह के जो भी exam होंगे, उनके लिए मत्पूर रहेंगे, यह सभी आपके 15 chapter जो जो mock test हैं, यह सभी complete computer classes के नाम से जो आपके playlist सुची है, उसी में मिल जाएंगे, तो चली पहला test हम लोग देखते हैं, पहला question है आपका, computer चलाने के लिए उपयोग किया जाने वाला data या सूचना क्या कहलाती है, software, क्या कहलाता है, software, लेकिन जैसा कि आप लोग देख रहें कि इस इन ओपसरों में आपका software नहीं है, तो इसमें क्या होगा, इन में से ही कोई नहीं, computer चलाने के लिए उपयोग किया जाने वाला data या सूचना software कहलाता है, question है आपका दूसरा, बुनियादी computer processing चक में सामल होते हैं, क्या क्या, input, processing और output, दूसरे question में आपका A option सही है, बात करते हैं हम लोग, अंगले question की तरफ, अब आप लोग input, output, जो processing होती है, output, इन है detail में हम लोग पढ़ चुके हैं, उन chapter में, अगर आप लोग चाहते हैं, कि आप लोग detail में जानना चाहते हैं, तो उन chapter में को देख लें, और मेरी तो यही रहा है, कि एक बार आप लोग ज्यान हो जाएगा कि यह mouse कैलाता है, output कैलाता है, input कैलाता है, processing कैलाती है, तो उन्हें जाकर देख लें, ठीक है, तीसरा question है हमारा, output क्या है, आउट्पुट क्या है तो है जो प्रोसेसर उपयोग करता को दे क्या कहलाता है आउट्पुट ठीक है कुश्यन है हमारा चार्ड इन्पूट का आउट्पूट में रूपांतर्ण किया जाता है जो इन्पूट होता है उसका आउट्पूट में रूपांतर्ण किया जाता है इसके द्वारा तो यह किया जाता है आपका CPU द्वारा CPU द्वारा इसे हम लोग उस तरह से कह लिजे जिस तरह कोकर को हम लोग CPU माल लिजे उसमें आप जब डाल डालते हैं तो वह इंपोर्ट हो गया और जो पकर जाती है और निकलती हमारे लिए उपयोग के लिए वह हमारी आउटपूट हो गया कुश्यन हमारा पांच फ्रोसेश्ट डेटा को क्या कहते हैं तो इसे कहते हैं आउटपूट क्या कहते हैं आउटपूट क्या कहते हैं आउटपूट कुश्यन हमारा छटवा कंप्यूटर में जाने वाले डेटा को क्या कहते हैं कंप्यूटर में जाने वाले डेटा को इन्प सबसे तीज और सबसे महिंगा कंप्यूटर है तो यह आपका सुपर कंप्यूटर क्या है सुपर कंप्यूटर क्विश्िन है एक छोटे सिलिकॉन चिप पर ट्रांजिस्टरों और अन इलेक्टोनिक उक्कायड के साथ पूर्ट एलेक्टोनिक सर्किट को क्या कहते हैं तो इसे कहते हैं आप लोग इंटिगेटेड सर्किट इंट्रिगेटेड सर्किट कुश्य नमबर 8 में C होगा ठीक है अब चलते हैं हम लोग कुश्य नमबर 9 की तरफ भारत में बिक्सित परम सुपरकम्प्यूटर का विकास किसके द्वारां किया गया था जो परम सुपरकम्प्यूटर था भारत में यह किसने इसका निर्मान किया था C DAC D option सही है कुश्य है मारा अंगला कौन सा डिवाइस उकड हाथ पकड हैंड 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 अपरेटिंग पिटाली के इस्तिमाल करता है तो यह आपका PDA क्या है PDA पिडसे बोल रहा हूं अगर आप लोग इसके बारे में डिटेल पढ़ना चाहें पढ़ना क्या चाहेते हैं आपको एक बार देखना चाहिए उन सभी 15 चेप्टर हैं आपकी अगर वह आप देख लीते हैं तो आपको कंप्यूटर में कहीं भी दिक्कत नहीं आईगी इतना यागर कि तो उन्हें देख लें अब जैसे यहां PDA आ रहा है क्या होता है आउप गड़ना यह अंत क्या है तो याद रखिए अब एकस क्या है ए ए सॉरी डी अब एकस ठीक है कुश्यन है बारे विज्ट के सबसे सुपर कंप्यूटर का निर्मार हुआ था विज्ट के सबसे पहले सुपर कंप्यूटर का निर्मार हुआ था यह हुआ था आपका 1976 में कब हुआ था 1976 में कुश्यन हमारा 13 सुपर कंप्यूटर है सुपर कंप्यूटर सुपर कंप्यूटर में हजारों माइक्रो करें से सर्फ होते हैं सी ओप्सन आपका सभी होगा कुश्यन है चगदर कंप्यूटर के IC चिप के उत्पादन के लिए आवस्यक होती है क्या सिलीकॉन क्षेण नमर 14 दी चलते है क्षेण 15 जी meals हो चाहल्स वेवेच्वीच द्वारा निर्मित आनलिटिक्स आनलिटी कल एणिचन है चाहल्स वेवेच द्वारा जो निरमित किया गया था आनलिटीकल एणिचन वो है मेकेनिकल पंद्रे में आपका सी कुश्यन नमर सूले मैन प्रेम या सोपर कंप्यूटर को एक्सिस करने के लिए फ्यूपता प्रया इस्तिमाल करते हैं नोड क्या होगा बी ओप्सन सूले में सही होगा चलते हैं अब सूले सब्त्रे कुश्यन कौण सा कुश्यन नमर 17 कम्प्यूटर की पहली produce में कौन से देवाईस प्रेयो होती है यह जो पहली पीडी थी उस में कौन सा टेवाईस प्रेयो होती थी तो इसमें आपका vacuum tube 17 में आपका D कुश्यन है मार 8 पी निर्दिष्ट विसेसी कर काम करने के लिए, डिजैन कीए के कंप्यूटर कौन से हैं? इस्पेसल परवज, कंप्यूटर Question 18 में आपका B है Question 19 निमलिकित में से किसी पॉर्टिवल कंप्यूटर माना जा सकता है PDA PDA को पॉर्टिवल कंप्यूटर माना जा सकता है Question है हमारा 20 IC का आर्थ है IC का क्या आर्थ होता है IC का फॉल्पॉर्म क्या होता है Integrated Circuit C option सही है याद रखिए हम लोगों ने उन चेप्टरों में आपके फॉल्पॉर्म भी कबर किये हुए है टीक है सभी shortcut उनकी फॉल्पॉर्म भी देखिए और computer से संबंदी जितने भी आपके सब्दा आते हैं उन्हें भी हम लोगों ने परिभासित किया है Question है 21 पित्थम पीडी का computer है पित्थम पीडी का computer है आपका एनिक मार्क बन Question number 21 में आपका क्या होगा E यानि कि A और B सही होगा Question है मारा 22 एनिक का पूरा नाम है Electronical Numerical Integrator and Calculator Question number 22 में आपका A होगा Question है मारा 23 कौन सा computer की बन्यादी काम नहीं है कौन सा computer का बन्यादी काम नहीं है Copy Text नहीं है Accept Input है Process Data है Isto Data है इसमें क्या होगा A होगा नहीं है मुश्रा है Question है 24 एक microprocessor आधारित computing device है Personal computer एक microprocessor आधारित computer device computing device है Question 24 में आपका A है Question है आपका 25 Personal computer को के room में एक साथ connect किया जा सकता है Network Personal computer को Network के room में एक साथ connect किया जा सकता है 25 में आपका D Question है मारा 26 PC PC Personal computer किस सेड़ी की computer से संबंदित है Micro Personal computer Micro सेड़ी की computer से संबंदित है आपका Question 27 Question 28 में आपका A मसीन के डेजाइन से पंच कार्ड मसीन बनाई तो इसका नाम क्या था जोसप जेकु आर्ड Question 30 में आपका A होगा सही ठीक है Question 31 इंट्रेल द्वारा किस computer पूर्जे का निर्माण किया जाता है Micro Processor 31 में आपका C क्या है C option Question 32 पहली mechanical adding मसीन इसमें जोड हो सकता था क्या थी Past Line 32 में आपका A option सही होगा Question है आपका 33 एक electronic device है जो data को information में convert करती हुए process करता है Processor एक electronic device है जो data को information में convert करती हुए process करता है A option सही होगा Question है मारा 34 Computer Process द्वारा information में परिवर्थित किये जाते हैं Data Computer Process द्वारा data information में परिवर्थित किये जाते हैं Question 34 में आपका D है चलते हैं Question 35 की ओल Data Processing का अलब क्या है Data Processing का अलब क्या है Word जो परिवर्थित के लिए जानकारी त्यार करना है Question 35 में आपका C होगा Question 36 Computer में डेटा किसी कहा जाता है Computer में डेटा किसी कहा जाता है चिन वासंक्यात्मक सूचना को Question 36 में आपका D अंगला Question 37 Computer में सूचना किसी कहा जाता है Computer में सूचना किसी कहा जाता है एक अत्तित डेटा को Question 38 मनुस की स्माइड सकती Computer की तुल्ला में होती है मनुस की स्माइड सकती Computer की तुल्ला में होती है सामान नहीं 38 में आपका A चलते हैं Question 49 की तरफ Computer A नीचे कथन दिये गए है क्या दिये गए है क्या है आकडों के बंडारन करने वाली एक सक्चम उखती है सही है आकडों के bisogletion करने के लिए सक्चम है सही है पूर्ण गोपनी यह बनाया रखने में सक्चम है कभी कभी Virus द्वारा आक्रमित होता है ये भी सही है तो इसमें आपके चारों कतन सही हैं यानि कि सभी चारों कतन सही होंगे ठीक है क्योंकि सही कतन पूछ रहा है तो 49 में आपका D question है हमारा 40 किसी वेवस्था की कंप्यूटरी करन में आवस्चता होती है क्या होती है किसी वेवस्था की संसाधनों की सही है जनसक्ती की प्रिषिक्षण की सही है एक अत्यादुनिक सरचना की इसमें सही कतन पूछ रहे तो इनमें सही चारों कतन सही है इस तरह के questions आपके civil service में या किसी स्टेश्ट PCS में पूंचते हैं देखते हैं सिविल सर्विस में आपके इसी तरह के कतन आएंगे और विल्कुल इसी पैटर्न पर आपके questions आते हैं ठीक फसाने वाले चलते हैं question number 41 की तरब क्या 41 हमारा question कंप्यूटर द्वारा videos किया गया पईडाम है कंप्यूटर द्वारा videos किया गया पईडाम है आउट पूट question हमारा 42 कच्चे तत रॉप एक्ट्स बताता है जब की से data अथ्पूर बन जाता है 42 में आपका बी डेटा कच्चे तत बताता है जब की सूचना data अर्थ्पूर बन जाता है question number 42 में आपका बी है चलते ही question number 43 की तरफ कंप्यूटर निम लिखित में से कौन सा कारिक नहीं करता है क्या पूच राए नहीं करता है processing करता है controlling करता है understanding understanding नहीं करता है inputing करता है और outputting भी करता है तो question number 43 में आपका C होगा क्योंकि नहीं पूच रहा है कार नहीं करता है ठीक है तो C option होगा इसमें question है मारा 44 किसी बाहरी से रोस से आती है और computer software में फीड की जाती है वो सूचना को क्या कहते है input 44 में आपका B question number 44 में आपका B question है हमारा 45 सूचना की नियंतर के अंतरगर operate करने वाली electronic device जो data को स्विकार कर सकती है data को process कर सकती है output पिडियूस करती है और भवस्त में क्योग के लिए पविडामों को store करती है क्या कहलाती है computer यह सभी काम computer करता है आपका 45 में भी कुष्चन ने 40 लैप्टॉप्स क्या है लैप्टॉप्स क्या है तो laptop हलके बजन वाले computers जो एक छोटे से बैग में फिट हो जाते हैं ठीक है तो कुष्चन नमर 46 में आपका डी होगा चलते हैं कुष्चन नमर 47 की तरब computer की बन्यादी सरजना का विकास ने किया था बी एम का पूरा नाम क्या है आई बी एम का पूरा नाम क्या है तो याद रखिए इसका है इंटरनेशनल विजनिस मसीन कुष्चन नमर 48 का वी कुष्चन नमर 49 से एनालोग और डिजीटल कंप्यूटर की बिसेस्ताओं की सहत्त रूप को क्या कहते हैं तो इसे कहते हैं आप लोग हाइबरेट कंप्यूटर क्या है ए ए उप्सन 49 में सही है कुष्चन है हमारा 50 कंप्यूटर का प्रात्मे कुद्देश को प्रोसेस करना और उसे इनफोर्मेशन में परिवर्थित करना है इसमें क्या होगा डेटा कंप्यूटर के चार मुख्यकारे हैं इनफोर्ट प्रोसेसिन आउपोट your श्टोरिच ऑ ओप्सन सही होगा आपका कुष्चन नमर इंक्यावन में ऐ उप्सन सही है कुष्यन है मारा बावन आधुनी कम्प्यूटर के जनक है चार्ल्स वेवेज आधुनी कम्प्यूटर के जनक है कुष्यन नमर बावन में आपका A option सही है कुष्यन चंग्वन सौडि तरेपन ऐसा विज्ञान जो मानव बुद्धी के समान बुद्धी का फिदर्शन के अनमाली मसीन बनाने का प्रियास करता है क्या कहलाता है Artificial Intelligent Intelligence AI कहलाता है कुष्यन नमर तरेपन में आपका D है कुष्यन है मारा चंग्वन पिथम कम्प्यूटर में काउप्योग करके प्रोसेसिंग की जाती थी Machine Language पिथम कम्प्यूटर में Machine Language काउप्योग करके प्रोसेसिंग की जाती थी B option सही है कुष्यन है मारा पच्वन सरफ पिथम Electronic Computer एनिक किसने डिजैन किया था यह थी आपके बॉन निउमेन ए ओप्शन पच्वन में सही है Qeion नमारा 56 एक कम्प्यूटर जिसे Portable कम्प्यूटर नहीं माना जाता है वह है Mini Computer कौन सा? Mini Computer Qeion नमार 56 में आपका यह है तो चली यह था आपका पहला टेस्ट ठीक है? अंगली किलास में हम लोग दूसरा टेस्ट देखेंगे हेलो दोस्तो तो चली हम लोग बात कर रहे हैं Computer सामान ज्यान के सिसम्बंदित हम लोग Mock Test लगा रहे हैं तो अभी तक हम लोग एक Mock Test आपका खतम कर चुके हैं यह आपका दूसरा Mock Test है तो याद रखिए Mock Test तभी लगाए जाते हैं टेस्ट तभी दीजिए जाते हैं जब आपकी तैयारी कंप्लेट हो यानि कि हम लोग Computer GK Mock Test लगा रहे हैं तो इसका मतलब इस समझ लीजिए कि आपने Computer सामान ज्यान को बहुत अच्छे से डिटेल से पढ़ लिया उसके बाद आप लोग इस इस्तिती में पहुँचके कि आप लोग Mock Test देने के लिए तैयार हैं अगर आपने अभी तक नहीं पढ़े हैं तो याद रखिए हम लोग ने पूरा Computer सामान ज्यान आपका कबर किया हुआ है बहुत डिटेल के साथ बहुत ही साधारन सब्दों में तो Complete Computer Classes के नाम से जो आपकी पिले लिष्ट बनी हुई है उसी में आपके सभी लेक्चर पड़े हुए है पहले उन्हें देख लीजे उसके बाद Mock Test लगाईए तो चलिए हम लोग दूसरा Mock Test देखते हैं और यह Mock Test आपके One Day Exam यानि कि SSC Bank Railway इनके लिए बहुत महत्पून रहेंगे यह Questions तो अच्छे से लगाना है Question है एक Nimd में कौन Computer का अभिन अंग नहीं है Nimd में कौन Computer का अभिन अंग नहीं है CPU आपका है Mouse है Monitor है UPS नहीं है क्या है D Option इसमें होगा Question नमर एक में क्या होगा D चलते हैं Question नमर दो की तरफ Mother World पर Chip के लिए उपस्थित Connection Points को क्या कहते है Mother World पर Chip के लिए उपस्थित Connection Point को क्या कहते है तो इसे कहते है Sockets B Option सही होगा चलते हैं हम लो Question 3 तरफ CPU में उपस्थित आंत्रिक की मैमोरी बास्तो सही होगा CPU में उपस्थित आंत्रिक मैमोरी आंत्रिक मैमोरी बास्तो में नहीं तो रंजिस्टर के का समूर report क्योर Question नमर तीन आपका A Option सही होगा कुश्चन है मारा चार को बनाने में micro processor फ्रेयोग किये जाते हैं Computer, Digital System, Calculator यह सभी तो याद रख़ए इन सभी को बनाने में micro processor फ्रेयोग किये जाते हैं कुश्चन नमर चार में आपका D option सही होगा चलते हैं कुश्चन नमर पांच की तरफ Output Device का पुरियोग करके आप कर सकते हैं क्या कर सकते हैं Data View या Print Output Device का पुरियोग करके आप Data View या Print कर सकते हैं तो क्या होगा Dется Option सही होगा अंगला Question है हमारा चटवा निमन में से यह CPU का भाग है कि इसमें क्या होगा? कुश्यन नमर चटबे में अर्थमैटिक एवं लोजिक यूनेट D option सही होगा क्या होगा? D option सही होगा चलते हैं कुश्यन साथ किसी डिजीटल कम्प्यूटर की कंट्रॉल यूनेट को कहते हैं किसी डिजीटल कम्प्यूटर की कंट्रॉल यूनेट को कहते हैं क्या कहते हैं? कि लोग कुश्यन नमर साथ में आपका A option सही है कुश्यन है हमारा 8 CPU में C निरूपित करता है CPU में C निरूपित करता है Central को B option आठ में सही है कुश्यन है 9 किसी कंप्यूटर के CPU के भाग है किसी कंप्यूटर के Central Pharocesing यूनिट के भाग है कंप्यूटर यूनिट आर्थमेटिक लॉजिक यूनिट अप्तुनाईबरी Storage कुश्यन नमर 9 में आपका C होगा क्या होगा C option सही होगा कुश्यन है मारा 10 विट्स का एक समोव जो कंप्यूटर को किसी बिसेश कार करने को कहता है कहलाता है in extraction code क्या कहलाता है in extraction code कुश्यन नमर 10 में आपका A option सही है चलते हम लोग कुश्यन नमर 11 की तरह तरह अब CPU तथा peripheral की मद्द की communication line को कहते है CPU तथा peripheral की मद्द की communication line को कहते है क्या कहते है इसे कहते है BUS क्या कहते है BUS B option सही है कुश्यन है आपका बारे पहले microprocessor का नाम था पहले microprocessor का नाम था intral 4004 कुश्यन नमर 12 में भी आपका A option सही है कुश्यन है 13 वह है memory एकाई जो सीधे CPU से communicate करती है कहलाती है man memory कुश्यन नमर 13 में आपका A option सही है कुश्यन है मारा 14 कंपीटर में कहा डेटा को जोड़ा तदा उसकी तुल्ला की जाती है CPU में कुश्यन नमर 14 में हमारा C option सही है चलते हैं कुश्यन 15 दूसरी इकाईओं को नियंतित करने के लिए control unit उत्पन करती है कंट्रोल सिंगनल्स को कुश्यन नमर 15 में आपका A option सही है कुश्यन नमर 15 में हमारा A option सही है कुश्यन हमारा सूले किसी प्रोग्राम में सरवादी की यूज होने वाले instruction लिये जाते हैं कैसी B option सही है आपका सूले में कुश्यन नमर 17 में होने वाली घठनाओं के क्रम में पहला साइकल कौन सा है फैच साइकल कुश्यन नमर 17 में आपका क्या है B option सही है कुश्यन है 18 computer का computer का micro processor cable machine की वासा machine की वासा समझता है computer का micro processor cable machine की वासा समझता है कुश्यन नमर 18 में आपका A option सही है कुश्यन है मारा 19 यह घठक data को information में process करता है और इसमें integrated circuit होते है यह घठक data को information में process करता है और इसमें integrated circuit होते है CPU कुश्यन नमर 19 में आपका C होगा कुश्यन है 20 system unit के man circuit board को कहते है system unit के man circuit board को कहते है mother board क्या कहते है mother board C option सही है 20 में चलते हैं कुश्यन नमर 21 की तरफ इंस्टेक्शन का समूव जो computer को निर्दिसित करता है कहलाता है फ्रोग्राम कुश्यन नमर 21 में हमारा C option सही होगा क्या होगा C option सही होगा कुश्यन है 22 कंप्यूटर का दिमाग कहलाता है CPU कुश्यन नमर 22 में आपका A option सही है कुश्यन है 23 कुश्यन है 24 कुश्यन नमर 23 में आपका A option सही है कुश्यन है 24 कुश्यन है 24 कुश्यन है 24 कुश्यन नमर 24 में आपका C option सही है कुश्यन है 25 माइक्रो प्रोसेसर को भी कहते है क्या कहते है चिप क्या कहते हैं चिप कुश्यन नमर 25 में आपका A option सही है चलते हैं कुश्यन नमर 26 की तरफ प्राइमरी मेमोरी जमा करती है केवल डेटा केवल परिडाम केवल प्रोग्राम यह सभी क्या होगा कुश्यन नमर 26 में आपका D होगा यह सभी कुश्यन है 27 डेटा को सूचना मैं प्रोसेस करने के लिए आवस्तक है डेटा को सूचना मैं प्रोसेस करने के लिए आवस्तक है CPU कुश्यन नमर 27 में आपका B option सही है कुश्यन है 28 कंप्यूटर का प्रात्मिक कार है डेटा को बदलना किस में Information कंप्यूटर का प्रात्मिक कार है कि डेटा को इनफोर्मेशन में बदलना ठीक है कुश्यन नमर 28 में आपका A option सही है चलते हैं कुश्यन नमर 29 की तरफ निमन मैं से क्या कंप्यूटर सिस्टम में के कारिक करने के लिए सरवाधिक जरूरी अवयब है Info टिकाई क्या है Info टिकाई Question नमर 29 में आपका A option सही है Question है हमारा 30 Machine cycle को नियंतित करता है Machine cycle को नियंतित करता है Question नमर 30 में आपका control unit होगा A option सही होगा Question है 31 CPU है CPU है Central processing unit Question नमर 31 में आपका C option सही है Question है Question है 32 32 सब्द डेटा सब्द डेटा लिया गया है Late in भासा सही Question 32 में आपका D option सही है Question है आपका 33 Input का प्रिकार है Input का फ्रिकार है Data प्रोग्राम कमांड यूजर रिस्पांस A सभी तो इसमें होगा आपका A सभी क्या होगा D option Sorry E option सही होगा Question 33 में आपका E option सही होगा क्योंकि इसमें पांच option दिये जा रहे है असलिए D option E option आपका सही होगा Question है 34 निमन सभी Motherboard की नाम है सिवाए System board Man board Planar board Logic board Computer board इसे छोड़कर A, B, C, D इसे सभी Motherboard के नाम है सिवाए Computer board को छोड़का Question 34 में आपका E होगा Question 35 Computer में जब data डालते हैं तो वह सबसे पहले किस working memory में जाता है यह जाता है आपका RAM में Question 35 में आपका C option सही है Question है हमारा 36 इसे निम्न में से कौन सा सबसे data और ज्यान की सार तक व्याख्या को संदर्वित करता है सूचना Question 36 में आपका A option सही होगा Question है हमारा 37 CPU में कंट्रोल मेमोरी और यूनिट होते हैं अर्थमेटिक लॉजिक CPU में CPU में कंट्रोल मेमोरी और अर्थमेटिक यूनिट होते हैं Question 37 में आपका B option सही है Question 38 Device मनुस द्वारा समझे जाने वाले डेटा और प्रोग्राम को ऐसे रूम में बदल देती हैं जिसे computer process कर सकता है Input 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 device मनुस द्वारा समझे जाने वाले डेटा और प्रोग्रामों को ऐसे रूम में बदल देती हैं जिसे computer process करता है E option सही है 38 Question 49 Computer के मुख परीपत को कहते हैं Computer के मुख परीपत को कहते हैं क्या कहते हैं Mother world Question 49 में आपका P option सही है Question 40 ROM का पूर्ण रूप है ROM का पूर्ण रूप है Read only memory Question 40 Question 40 में आपका P option सही है चलते हैं Question 41 की तरफ Machine में command को carry करने की विदी को क्या कहते हैं Machine में command को carry करने की विदी को क्या कहते हैं इसे कहते हैं executing Question 41 में आपका A option सही होगा बिलकुल Question 42 एक युक्ति द्वारा data एवं निर्देशों को locate करने तता उसे CPU तक पहुचाने में लिए गए समय को क्या कहते हैं एक processing चक्र Question 42 में आपका A option सही होगा Question 43 Computer का वय भाग जो गड़ित संबंदी गड़नाय करता है क्या कौन सा ALU ALU Computer का वय भाग है जो गड़ित संबंदी गड़नाय करता है तो B option सही है तो चलिए यह था आपका दूसरा test ठीक है अंगले lecture में हम लोग बात करेंगे आपके तीसरे test के बारे में हेलो दोस्तों तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे Computer सामानियान से संबंदी थी या फिर Computer GK के mock test solve कर रहे हैं तो हम लोग अभी तक दो test आपके खतम कर चुके हैं यह आपका तीसरा test है ठीक है याद रखिए टेस्ट या फरीक्चा तभी दी जाती है जब हमारा से लेवस यह हम लोग complete अपनी पूरी तैयारी कर चुके होते हैं तो इक questions solve तो हुए आएंगे लेकिन आपको समझ में नहीं आएंगे जाना तो आपने जो 15 चेप्टर खतम किये हम लोगोंने उन्हें आप लोग एक बार जाकर देख लें यह 15 चेप्टर आपके complete computer class के नाम से जो आपकी playlist सूची बनी हुई है उसी मेडली हुए है बहुत ही साधार सब्दों में समझ आये गए हैं वो बहुत ही साधार किलास हैं तो उहां जाकर देख लें तो उसके बाद मौक टेस्ट solve करें तो चलिए हम लोग तीसरे टेस्ट का पहला question देखते हैं पहला question है हमारा qwrty keyword में कितनी कुझी होती है तो इसमें होती है आपकी 104 कितनी 104 c option सही है दूसरा question है tab key का प्रियो किसलिए किया जाता है तो इसका प्रियो किया जाता है तो इसका प्रियो किया जाता है करसर को स्कीन पर चलाने के लिए और paragraph indent करने के लिए a और b इसमें सही है यानि कि d option सही होगा a b दोनों सही है question नमर दूसरे में आपका d होगा ठीक है चलती है question नमर तीन की तरफ क्या है तीसरा question नमलिक्ण में से combination key किसे कहते है निमलिकत में से Being comparison key किसे कहते है shift key को b option सही है question है मारा चार निमलिक्ण में से कि समूब में cable Inf già lying निमलिकित में से निमलिकैं नीचे जो समूब दिये . इन में से input device देखना है मैं mouse, keyboard, scanner question number 4 में आपका D option सही है question है पाच निम्न में toggle key किसको कहते है num log key को और caps log key को यानि कि B और C option सही है यानि कि आपका E option सही होगा B और C दोनों ठीक है question है चटबा USB का प्रियोग किसलिए होता है USB का प्रियोग किसलिए होता है board type के लिए C option सही है सात्वा question है निम्न कितमे से कौन सा cursor control key नहीं है home key है end key है page move नहीं है इसमें page down भी है page up भी है लेकिन क्या पूचा है cursor control key नहीं है तो page move नहीं है question number 7 में आपका C option सही होगा question है अधिकांस प्रोडक्ट्स पर बने फ्रेंटेट फ्रेंटेट लाइनों के pattern को कहते हैं अदिकांस टेंटेट अदेट नहीं है क्या पूछ रहा है pointing device नहीं है mouse है tag ball भी है bar code reader नहीं है touch screen भी है light pen भी है तो क्या होगा नौ में आपका C option होगा नौ में क्या होगा C option question है 10 scanner को scan करता है scanner को scan करता है picture और text दोनों को C option सही है question है हमारा 13 11 10 के बाद 11 speaker को cpu से जोडने के लिए कि डिवाइस का परियोग करते हैं sound card का speaker को cpu से जोडने के लिए sound card का डिवाइस का परियोग करते हैं 11 में आपका C question है question है पार है M, I, C, R मैं C का पूरा रूप क्या है character D option सही है 13 question नमर 13 name लिखित्स में से stereo phone किसे कहते है stereo phone किसे कहते है cans को C option सही है 14 question text में आपको position दर्साने बालिए blacking point को क्या कहते है cursor question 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 14 में आपका B option सही है question है 15 name लिखित्स में name लिखित्स में आइस्थाई output display कौन सा है projector projector 15 में आपका A है चलते हैं question 16 की तरफ joystick कपरात्मिक तौर परप्रियूग के लिए होता है किसके लिए computing computer gaming के लिए P option सही है question है question है OCR प्रकास सरूत की साहता से character को के को पहचानता है sap OCR प्रकास सरूत की साहता से character की sap को पहचानता है B option सही है question है question है question है 127 कितनी 127 D options question है किस क्या है किसी बिस्षिष्ट कारेक उकरने के लिए कौन सी कुंजी दूसरी कुंजी के साथ कॉम्बिनेशन में प्रियुक्त की जाती है तो याद रखी है आपकी कंट्रॉल क्या है कंट्रॉल की 21 में आपका D option सही है कुश्चन है 22 निम्ड में से पिन प्रेंटर कौन सा है पिन प्रेंटर तो ये आपका डॉट मैट्रिक्स D option सही है कुश्चन है हमारा तेज अपनी रिपोर्ट का पहला के पैराग्राफ इंडेंट करने के लिए आपको का परियोग करना चाहिए टैब की का किसका टैब की का सी ओप्सन सही है आपका चलते हैं कुश्चन नमर 24 की तरफ ग्रे स्केल और कलर मोड दोनों में चित्त को इस्टोर करता है स्केनर इसके रहे ग्रे स्केल और कलर मोड दोनों में चित्त को इस्टोर करता है सी ओप्सन सही है कुश्चन है मारा 25 डॉट मैटिक्स का एक पिकार है टॉट मैटिक्स का एक पिकार है फ्रेंटर बी ओप्सन सही है बच्चिस में ट्यूट कुश्चन है मारा 26 ओसी यार को कहते हैं ओसी यार को कहते हैं क्या कहते हैं इंटेलिजेंट चैरेक्टर रिकागनाईजेशन ट्यूट इसमें एक उप्सन सही हुआ चलते हैं कुश्चन नंबर 27 की तरफ पेरिफेडल एक्वीपमेंट का यक उधारन है 27 में आपका प्रेंटर होगा ए ओसन सही होगा 28 कुश्चन पहला कम्प्यूटर माउस किसके द्वारा बनाए गया था पहला कम्प्यूटर माउस किसके द्वारा बनाए गया था डॉगलस इंजेली उसमें आपका डॉगलस इंजेल वर्ट द्वारा ये ओप्सन सही है कुश्चन है हमारा 29 इस्थाई आउट्वूट प्राप्ट करने ही तु का सरवादिक प्योग होता है किसका प्रेंटर का इस्थाई आउट्वूट प्राप करने के लिए प्रेंटर का सरवादिक प्योग होता है कुश्चन है से कंप्यूटर के परिफेरल डेवाइसेज को के दवारा डेटा ट्रांसफर किया जाता है तो कुश्चन नमर 30 में आपका होगा क्या होगा कि इन्पुट आउट्पुट पोर्ट्स दी ऑप्शन सही होगा ठीग तीस में आपका डी है याद रखिए कुश्चन है 31 मॉनीटर अलफा नियूमेरिक अक्चरों के साथ साथ ग्राफ्स येवन डायग्राम को भी पिदर्शित कर सकते हैं ग्राफिक डिस्पेली यूनिट, ग्राफिक डिस्पेली यूनिट, मॉनिटर अलफा नियूरिक, अक्चरों के साथ साथ ग्राप्स, हेवं डाइग्राम्स को भी विदरसीत कर सकते हैं, दी ओप्शन सही 31 में, ठील, कुशेन हैं हमारा 32, फेरलल पोर्ट, अक्सर, किसके द्वार हम फिरेयो किया जाता हैं, प्रेंटर, 32 में आपका ए है, कुशेन है 33, स्मार्ट कार्ड, 33 में क्या होगा आपका, भी ओप्स backstory होगा, माइक्रो फिरोसेसर कार्ड, स्मार्ट कार्ड, माइक्रो फिरोसेसर कार्ड है, बात करते हैं, 34 कुश्चन की, टेस्ट की पंती के आरम में जाने के लिए, किस कुण्जी की दवाए, तो इसमें होगा आपका, ए हाम, क्या है? टर्क्ष्ट की पंती के आरम में जाड़े के लिए होम कुझी दबाएं यह option सही होगा Question है हमारा 35 क्या है 35 निम्न में से कौन सा printer Page printer है तो याद रखिए 35 में आपका C होगा Leisure printer C option सही होगा Question है 36 PC पर typing करते समय दो सब्सक्राइब की जगह छोड़ने के लिए नाप की की दबानी बढ़ती है Space bar 36 में आपका E होगा Question है 37 Electromagnetic Printer की गती क्या है इसकी है 20,000 LPM A option सही है 37 Question है आपका 38 Printer एक समय में एक सेदिक Character print नहीं कर सकता है क्योड़ने कर सकता है टीकर D option गड़ा 30 Question है 49 क्या है Hard disk drive और नई DVD drive को जोड़ने के लिए कौन सी device का प्रयोग करते हैं तो यह आपकी फायर वायर दी ओप्षन सही है 49 में ठीक है क्वेश्चन है मारा 40 निम्लिकत में से कौन सा हाडवियर नहीं है निम्लिकत में सही कौन सा हाडवियर नहीं है जाबा नहीं है प्रेंटर है प्रोसेस चिप है प्रेंटर है माउस है ठीक है इसमें D होगा 40 में क्या होगा D option क्विश्चन है मारा 41 Optical Mouse किसने बनाया था Optical Mouse किसने बनाया तो यह बनाया था Microsoft 41 में आपका C होगा 41 में क्या होगा C Question है मारा 42 Trackball का एक उधारन है B Pointing Device का Trackball Pointing Device का एक उधारन है B option सही होगा Question है मारा 43 किसी मानीटर का refresh rate किस एकाई में मापते हैं हर्च एक जड़ में A option सही है 49 में ठी है Question 44 CRT आकार में होता है ब्रित्ताकार Sorry इसमें CRT आकार में होता है कैसा होता है आयताकार क्या होता है आयताकार B option सही है इद्याद रखा करिये मैंसा अगर मुझसे कहीं गलती हो जाती है किसी Question का सही जवाब देने में तो आप करपया करके उसका सही आंसर कमेंट बॉक्स में लिख दिया करिए जिसे कोई और आता है तो उससे सही आंसर पता चल सकी है वैसे तो मेरी तरफ से 100% कॉसिस रहती है कि आपको सही आंसर बता जाए लेकिन फिर भी अगर गलती हो जाती है तो आप लोग सुधार्ट दीजिए पर गिए गलती है Question 45 Screen पर डिस्पले किये गए पिक्सल्स की संख्या को Screen कहते है Regulation Question 45 में आपका A option सही है तो चलिए यह था आपका Computer GK का तीसरा Mock Test अंगली के लास में हम लोग Mock Test 4 खो देखेंगे ठीक है यह दो दोस्तों तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे Computer सामानी गान के बारे में इसमें हम लोग Computer GK के Mock Test सॉल्व कर रहे हैं तो याद रखिए अभी तक हम लोग 3 Mock Test अपने खतम कर चुके हैं यह आपका 14 Mock Test फिर से मैं वही बात बोलूँगा कि हम Test या परिच्छा तभी देते हैं जब हमारा Base मजबूत होता है Base मजबूत कहने का मतलब है कि हमें ने Detail में Computer के सभी Chapter पढ़ लिए हूँ तभी हम लोग Mock Test देने के काबल होते हैं Mock Test देने से हमें अपनी छमता पता चलती है हमें अपनी ओखात पता चलती है कि हम कहां पहुँचें तो याद रखिए सबसे पहले आप लोग हम लोगों ने जो Computer समानिग्यान से समदी तो आपके Chapter खतम किये 15-16 उन्हें जाकर दीख लें उसके बाद Mock Test लगाएंगे बहतर रहेगा आपके लिए और इतना याद रखिए कि अगर आप वो सभी Chapter पिलस यह आप सभी Mock Test लगा लेंगे उसके बाहर आपका कोई भी Questions नहीं जाने बाला है तो वो सभी आपको Lecture का हमिल जाएंगे Complete Computer Classes के नाम से जो आपकी Playlist सुचिए उसी में डले हुए चलिए तो हम लोग बात करते हैं पहला कुश्चिन देखे एक नेबल में विट्स होते हैं एक नेबल में कितने विट्स होते हैं तो यह आप रखना चार एए ओप्सन सही है एक नेबल में चार विट्स होते हैं चलते हैं कुश्चिन नमबर दूसरे की तरफ CPU वर्तमान में जिन प्रोग्रामों डेटा को प्रोसेस कर रहा होता है उन्हें इस्टोर करने के लिए किस कम्पीटर मेमोरी का प्रियोग किया जाता है CPU वर्तमान में जिन प्रोग्रामों डेटा को प्रोसेस कर रहा होता है उन्हें इस्टोर करने के लिए किन कम्पीटर मेमोरी का प्रियोग किया जाता है तो इसमें आए आपका internal memory कौन सा? internal memory B option सही है विलकूँ चलते हैं कुश्चिन नमबर तीन की तरफ तीसरा कुश्चिन है आपका dvd क्या है dvd क्या है तो digital video disk आपका dvd है कुश्चिन है हमारा चार storage device कौन सी है storage device कौन सी है कौन सी नहीं है पूंच रहा है सोरी cd आपकी है dvd आपकी है philoppy disk की भी है printer नहीं है hard disk है तो इसमें क्या होगा dvd होगा क्योंगी printer memory या storage device नहीं है कुश्चिन है पाँच file system इस्थाई रूप से संगर्ण में होता है secondary file system इस्थाई रूप से आपका secondary memory में रहता है b option पाँच में सही है कुश्चिन है मारा चटवा निम्न में से क्या storage device का ओधारन नहीं निम्न में से क्या storage device का ओधारन नहीं है cd है floppy disk high disk भी है ram नहीं है आपका dbd भी है dbd है तो इसमें क्या होगा चटवे में d option कुश्चिन हमारा साथ ram volatile memory है क्योंकि ram volatile memory है क्योंकि data return करने के लिए इसे सतत power supply की जरूरत होती है question number 7 में आपका c option सही होगा चलते हैं हम लोग question 8 की तरफ जब इसमें बिजली बंद हो जाती है तो memory के contents गुम नहीं होगे जब इसमें बिजली बंद हो जाती है तो memory की contents गुम नहीं होगे इसमें है ROM में EP ROM में EP ROM में उप्योग सभी तो question 8 में आपका D होगा उप्योग सभी बात करते हैं question 9 की CD RW का पूरा रूप है तो इसमें होगा आपका 9 Compact Disc Rewrite Table 9 में आपका E होगा ठीक है 9 में E Question है मारत 10 Question है 10 निम्ण में से कौन साइट Historic device इस्टोरिट डिवाइस का उधारन है Historic device का उधारन है चुमकी है Magnetic disk Tabs DVDs उप्योग सभी तो इसमें क्या होगा D option उप्योग सभी Question है मारा 11 डिस्क को ट्रेकों और शेक्टरों में विवाजित करने की पिक्रिया क्या है तो 11 में आपका Formatic क्या होगा D option सही होगा 11 में चलते हैं question नमर 12 की तरफ Computer की पिर मुख memory वो भी कहा जाता है Computer की मुख memory को पराद में क्या primary storage भी कहा जाता है आंद्रिक memory भी कहते है Primary memory कहते है उप्योग सभी होगा Question नमर 12 में आपका D होगा Question है आपका 13 किसी storage location को identify करने के लिए प्योगत नाम या नंबर को कहते है या कहते है address किसी storage location को identify करने के लिए प्योगत नाम या नंबर को कहते है address Question नमर 13 में आपका C option सही होगा चलते हैं question नमर 14 की तरफ क्या है question नमर 14 RAM निम लिखित में से किसका उधार है RAM निम लिखित में से किसका उधार है volatile memory का question नमर 14 में आपका D होगा ठीज़े question है 15 वह तकनीक जो man memory के बास्तिविक साइज को बढ़ा देती है virtual storage तंदरे में क्या होगा B question है मारा 16 निम लिखित में से कौन सी memory जोड़ी चिप सरवादिक देज़े S RAM question number 16 में आपका B option सही है question है question है DRAM का लाव है DRAM का DRAM का लाव है A A यह SRAM से सस्ता है क्या है यह SRAM से सस्ता अंगला question है 18 जो devices information store करती है और computer कार्य करने के लिए जिसका जिनका प्रयोग करता है उन्हें क्या कहते है storage devices D option 18 में आपका सही है क्या है 18 में D question है 19 3.5 इंच वाली फिलोपी डिस्क की चमता है 3.5 इंच वाली फिलोपी डिस्क की चमता है रिखर अगता है 4.2 ए पिलोपी 1.2 इंच वाली फिलोपी अगता है E Question है हमारा 20 निर्माड फिक्रिया में इन में से किस मेमोरी चिप को प्रोग्राम किया जाता है ROM को Question नमबर 20 में आपका P होगा Question है 21 Reusable Optical Storage कर Typical acronym होगा B C, D, R, W Question नमबर 21 में आपका B होगा ठीक है फिर आता है आपका Question नमबर 22 Secondary Storage मेडिया से hard disk में software प्रोग्रामों को कॉपी करने के विक्रिया को कहते हैं क्या कहते हैं In Installation Question नमबर 22 में आपका D होगा Question है आपका 23 जब PC पर किसी डॉकुमेंट परकार करते हैं तब डॉकुमेंट आज था ही रूप से इस्टोर होता है RAM में Question नमबर 23 में आपका A option सही है Question है 24 हेलोपी डिस्क किस परकार की मेमोरी है External 24 में क्या होगा B 25 Hard disk drives को इस्टोर माना जाता है Non-Bolatile Hard disk को Hard disk drives को Non-Bolatile इस्टोरेज माना जाता है Question नमबर 25 में आपका B हो Question है मारा 26 Virtual memory से क्या तात पर है Virtual memory से क्या तात पर है 26 Memory management टेक्निक जिसमें प्रोग्राम को विविन टुकडों में विभाजित कर दिया जाता है यानि कि 26 में आपका A होगा Question है 27 Primary memory unit किस का ये किस्सा है CPU का Question नमबर 27 में आपका D होगा Question है 28 Memory बनती है Salon की अधिक मात्रा से Question नमबर 28 में आपका B होगा Question है 29 E.P.ROM का क्या उपयोग है Rom के संदेशों को हटाता है और कुना नई बनाता है तो 29 में आपका C है Question नमबर 29 में C Question है आपका 30 Man memory की तुला में secondary memory की रखता होती है कैसी होती है D, D,man memory Man memory जो आपकी होती है इसकी तुला में secondary memory की रखता D, B होती है Q, Dim Tielle touchdown में आपका A option सही है पर आता है हमारा 31 question Hard disk में track zero होता है सबसे भीधने track 31 में आपका S कुश्यन है 32 कंप्यूटर डेटा गैधर करते हैं इसका आरत है कि वे उप्रयोंक करता को डेटा करने देते हैं कि इस्टोर कुश्यन 32 में आपका D होगा क्या होगा D option सही होगा चलते हैं कुश्यन 33 की दरफ बिजली बंद कर दिये जाने के बाद जो इस टोरेज अपना डेटा रखती है उसे कहते हैं क्या कहते हैं नॉन बॉलेटाइल मेमोरी यानि कि कुश्यन 33 में आपका B होगा फिर हमारा 34 निमने में से कौन सत्थ है निमने में से कौन सत्थ है cd-rom drive expansion slots में लगाए जाते हैं गलत है फेलेट में program इस्थाई होते हैं यह भी गलत है रॉम में program इस्थाई होते हैं यह आपका सही है 3d-rom में program दुबारा लिखे जा सकते हैं यह भी आपका गलत है तो इसमें क्या होगा c option रॉम में program इस्थाई होते हैं 34 में आपका c कुश्चन है 35 इस्थाई storage device कौन सी है इस्थाई storage device कौन सी है 35 hard disk कुश्चन नमा 35 में आपका e option सही है 36 निम्न में से कौन सा storage device ओकरण ऐसा है जो कठिन रिडीज रिजीड इस्थाई रोख से इस्थापे magnetic disk का फ्रेयोग data जानकारी store करने ही तू करता है इसमें होगा hard disk कुश्चन नमा 36 में आपका b 37 computer के space को क्या कहते हैं जिसमें data load होता है और काम करता है इसे कहते हैं RAM कुश्चन नमा 37 में आपका d कुश्चन हमारा 38 RAM बा secondary storage device तुरात्मिक तौर पर की दृष्टी से भिन्न होती है उनमें period data store किया जाता है 38 में क्या होगा कि दृष्टी से भिन्न होती है 38 में आपका a कुश्चन है आपका 49 नमन में से किस memory चिप की गती अधिक देज है sram c option सही है 49 का 40 देरी से बचने के लिए अंगले data या फिर instruction को प्रोसेस करने के लिए storage space कैस कैस क्विश्चन नमर 40 में आपका a option सही है चलते हैं 41 क्विश्चन की तरव रेम का पूर्ण रोप क्या है रेंडम एपसेस मेमोरी यी option सही है 42 में 41 में आपका e option सही है क्विश्चन है मारा 42 यदि प्योपता को cpu में ततकाल उपलब दे सूचना की ज़रूरत हो या श्टोर की जानी चाहिए रेम में क्विश्चन नमबर 42 में आपका e option सही होगा क्विश्चन है मारा 43 रेम में श्टोर की गई सूचना बॉले टाइव मानी जाती है जिसका रत है क्यों है इस थाई रोप से नहीं है केबल आज थाई रोप से है यानि कि 43 क्विश्चन में आपका b option सही होगा 44 मैं बॉले टाइल चिप होते हैं जो डेटा या टेक्सनों को आइस्था ही रोप से श्टोर करते हैं रेम में क्विश्चन नमबर 44 में आपका क्या होगा? क्विश्चन नमबर 44 में आपका d option सही होगा चलते हैं 45 की तरफ क्विश्चन नमबर 45 कंप्यूटर का कौन सा भाग सूचना को इस्टोर करने में सहायक होता है? डिस्क ड्राइब क्या है? डिस्क ड्राइब C option सही है 46 कुछन नमबर रेड आउनली मेमोरी रॉम की कौन सी विश्टा उसे उपयोगी बनाता है? रॉम में डेटा को खत्रा नहीं होता है बिली ना होने पर भी वह उसमें रहता है यानि की B option सही है 46 में कुछन है मारा अंगला 47 इस्टोरेज मीडिया की रूम में नमनमे से क्या CD-ROM के फायदे हैं? बियाद इस्टर पर डेटा और जानकारी इस्टोर करने का CD-ROM एक कम खर्ची लाव और इन एक्सपेंसिव तरीका है यानि की कुछन नमर 47 में आपका A option सही है कुछन है मारा 48 कौन सी मीडिया कौन से मीडिया में डेटा जानकारी उनमें उपयोग करता द्वारा एक से जानदा बार इस्टोर करने लिखने की चमता है CD-RW डिस्क 42 48 में आपका B option सही है 48 में क्या है P option सही है चलते हैं हम लोग 49 कुछन नमर 49 की तरब DVD का उधारन है DVD का उधारन है Optical डिस्क कुछन नमर 49 में आपका B option सही होगा चलते हैं कुछन नमर 50 की तरब क्या है 50 नमन में से कौन से घटकों की विषय में storage और memory बिनना है कीमत मूल बेसरसी निता गती A सभी तो इसमें क्या होगा D A सभी कुछन नमर 50 में आपका D होगा चलते हैं कुछन नमर इंग्यावन की तरफ जब प्रोसेसर उनका उप्यों करता है तब डेटा और प्रोग्राम कहां रखे जाते हैं मैन मेमोरी में कुछन नमर इंग्यावन में आपका A option सही है इंग्यावन में क्या है A मैन मेमोरी कुछन हमारा पच्छा बावन storage मीडिया जैसे CD की सूचना है कि प्रयोग से लिखती है और पढ़ती है रेड लाइट की लेजर जरोके से कुछन नमर बावन में आपका A option सही होगा ठीक है कुछन है त्रिपन जब पावर ओफ बंद की जाती है तब कैस और प्रमुक मेमोरी अपने contents खो देते हैं भी हैं बोले टाइल C option त्रिपन में सही है कुछन है चबबन निर्माड की समय रेकोर्ड कीया गया डिस्क का content जिसे उपयोग करता चैंज या एरेज नहीं कर सकता है डिम लिखी होता है केबल रीडर जंगन में क्या है C option कुछन है 55 CD-RW डिस्क है CD-RW को एरेज और री राइट किया जा सकता है CD-RW डिस्क को एरेज और री राइट किया जा सकता है यानि कि 55 में आपका D होगा Question number 55 में क्या होगा D option सही Question 56 किसी storage medium में store की जा सकने वाली डेटा की अधिक्त मात्रा को क्या कहते हैं 56 storage चमता कहते हैं 56 में आपका D है सही है Question है हमारा संतावन Save कर computer बंद करने पर भी आपका डेटा यथावत होगा Secondary storage device में संतावन में आपका C होगा Save कर computer बंद करने पर भी आपका डेटा यथावत रहेगा Secondary storage device में संतावन में आपका C Question है अंतावन कौन सी device data और program के बीच का अंतर समझ सकती है Microprocessor Device data और प्रोग्राम के बीच का अंतर समझ सकती है समझ सकती है अंतावन में आपका D Question है आमारा 69 What क्या है सबसे common प्रकार की storage device है सबसे common प्रकार की storage device है Magnetic C option सही है आपका Question है साथ CD से आप क्या समझते है CD से आप पढ़ और लिख सकते है CD से आप क्या कर सकते है पढ़ और लिख सकते है Question है 61 Nim लिखित में से storage का सबसे बड़ा unit कौन सा है TV क्या है TV KB, EMB, GV, TV तो इसमें क्या होगा D Acceptment D Question है 62 कितना byte मिलकर 1 KB बनता है 1024 64 में आपका B option सही है Question है 63 Computer data की सबसे छोटी काई है Computer data की सबसे छोटी काई है Bit यह Question कई बार पूचा जा चुका है कई परिक्षाओं में तो आपको याद रखना है Computer data की सबसे छोटी काई Bit है B option सही है 63 Question है 64 नेबल कितना में से Storage का सबसे छोटा माब कौन सा है Byte Question नमर 64 में आपका E option सही है फिर आता है Question नमर 65 Computer संचपता का KB का सामन अर्थ होता है Kilobyte Question नमर 65 में आपका C option सही होगा Question है 66 लगभग 1 billion bytes होते है Gigabyte Gigabyte लगभग A billion bytes होते है C option 66 में सही होगा चलते हैं Question नमर 66 की तरब सबसे बड़े से सबसे छोटे की करह में Nimlicate में से कौन सा Listed है बड़े से छोटे की तरब TB, GB, MB, KB सबसे बड़ा TB, GB, MB, KB सबसे छोटा KB 67 में आपका D कुष्यन है 68 कितने MB से 1 GB बनता है 1024 68 में आपका A option सही होगा तो चलिए यह था आपका Test No.4 अंगली क्लास में हम लोग बात करेंगे Test No.5 के बारे में Hello दूस्तों तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे Computer के Mock Test Solve कर रहे है तो इसमें अभी तक हम लोग आपके चार टेस्ट कतम कर चुके हैं यह आपका पांचवा Test है याद रखिए 12 मैं वही बोला हूँ कि Test तभी लगाय जाते हैं आप लोग Paper तभी देते हैं जब आपकी तयारी Complete हो जाती तो पहले आप लोग Detail के साथ Computer सामन गयान को पढ़ लीजे उसके बाद ही Mock Test दीजे तो आपको कुछ जानदा ही फायदा होगा तो याद रखिए हम लोगों ने Computer की सभी क्लासों को बहुत ही साधान सब्दों में समझाए Complete Computers Classes के नाम से जो आपकी फिले लिस्ट सूची है इसमें सभी आपकी Chapter by Chapter Classes न डली हुई है वहाँ जाकर आप लोग अच्छे से देख लें उसके बाद Mock Test लगाए यह दोनों Mock Test और उन Detail Classes को पढ़ने के बाद आपको Computer सामान के लिए कहीं बटकने की जरूरत नहीं पड़ेगी और जो भी आपकी Questions आएंगी वह आप Solve करने की इस्तिती में होंगे तो चली हम लोग देखते हैं पहला Question इसमें Computer Data Store और गड़नाएं करने के लिए Number System का प्रियोग करते हैं तो यह आपकी Wynary Computer Data Store और गड़नाएं करने के लिए Why नहीं Number System का प्रियोग करते हैं Question है हमारा दूसरा निम्लिकित में से निम्लिकित में से यह संख्या दी गई है 110 110 110 तो इसका आधार दो दिया गया कि Hexadecimal संतुल है तो इसमें वहगा आपका 5A आधार इसका 16 तो इसमें C होगा Question है हमारा तीसरा क्या है Winary Penalty के दो अंग कौन-कौन से है Winary Penalty के दो अंग कौन-कौन से है तो आपको बता देना है 0 और 1 क्या होगा इसमें B Option Question हमारा 4 Byte 0 से तक किसी भी संख्या को निरुपित कर सकता है 256 Question Question नमबर आपका च्यार में क्या होगा B चलते हैं Question नमबर 5 की तरफ Binary संख्या टीक है टीक है तो B होगा इसमें 256 256 साथ की 16 वाइनरी विट्स से आठवे में आपका B होगा याद रखिए बार बार मैं एक ही बात बोलता रहता हूँ आपसे यह अगर मुझसे कहीं गलती हो जाती है किसी आंसर को बताने में या मुझसे गलती हो जाती है कोई गलत आंसर बता देते हैं तो उसका सही आंसर देखकर कमेंट बॉक्स में लिख दिया करेए है जिसे अगर कोई दूसरा आता है तो वो सही आंसर जान सके लेकिन मेरी तरफ से पूरी कोसिस रहती है कि आपको सही यह आंसर बताया जाए लेकिन फिर भी अगर गलती हो करती है तो आप लोग उसके लिए है न चलते हैं कुश्य नंबर 9 की तरफ क्या है कुश्य नंबर 9 कोश्टक AB05 आधार इसका 16 कि सम्तुल दसमलो संख्या है इन में से कोई नहीं है तो कुश्य नंबर 9 में आपका यह होगा कुश्य नहीं है हमारा 10 दसमलो संख्या 98 की बारा वाइनरी तुल है बन बन जिरो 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 वन जिरो यानि की 10 में आपका सी होगा क्या होगा सी उप्सन सही होगा कुश्य नहीं 11 सबसे अधिक प्रियोग में आने वाला कोड कौन सा है जो पिते केरेक्टर की विशिष्ट 8 बिट कोड की रूम में निरूपित करता है तो 11 में आपका D होगा E B C D I C क्या होगा D option सही होगा चलते हैं कुश्य नंबर बारे की तरह निम्न में से दसमलो संख्या 896 इसका आधार है 10 कि सम्तुल ओक्टल संख्या है इसमें होगी 1600 D option सही होगा बारे में क्या होगा D कुश्य न हमारा 13 निम्न लिकित में से कौन सा वाइनरी संख्या नहीं है बाइनरी संख्या नहीं है 13 में आपका 202 नहीं है यानि कि C option होगा कुश्य नंबर 13 में क्या होगा C चलते हैं कुश्य नंबर 14 की तरुप A S C I I I E का पूर्ण रूप है American Standard Code for Information Interchange कुश्य नंबर 14 में क्या होगा E E option सही हो कुश्य नहीं हमारा 15 MSD का पूर्ण रूप क्या है MSD का पूर्ण रूप क्या है Most Significant digit 15 में आपका A होगा 15 में A चलते हैं कुश्य नंबर 16 की तरुप निम्न में से कौन सी binary नंबर का उधारन है इसमें होगा B 100 100 1001 कुश्य नंबर 16 में आपका B option सही होगा कुश्य नहीं हमारा 17 कुश्य टक एक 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 इसका आधार है कुश्य टक बंद की बात दो इसका आधार क्या है का दसमलो तुल है क्या है 17 में आपका 15 होगा D होगा 17 में क्या होगा D कुश्य नहीं हमारा 18 वाइनरी वासा में वर्ड माला की पितेक अक्चर पितेक संख्या और पितेक बिसेस केरेक्टर एक यूनिक कंबीनेशन से मिलकर बना होता है 8 विट्स क्या होगा 8 विट्स 18 में आपका D कुश्य नहीं हमारा 19 अक्चर A के लिए A.S.C.I.I. कोड है अक्चर A के लिए क्या है कोड तो 19 में आपका B होगा क्या होगा 19 में B उप्सन सही होगा 1 0 0 0 0 0 1 B उप्सन सही होगा क्यूश्य नहीं है 20 बाइनरी संख्या 1 0 1 0 0 1 1 0 0 इसका आदार है 2 का ओक्टल सम्तुल क्या होगा तो इसमें आऊगा आपका 514 पुश्टक बंद आदार 8 8 B उप्सन सही होगा 20 में आपका B क्विश्टन हमारा 21 E, B, C, D, I, C में कुल कितने पेकार के केरेक्टरों को निरूपित किया जा सकता है C 256 कितना 256 क्विश्टन नमबर 21 में आपका C होगा चलते हैं क्विश्टन नमबर 22 की तरफ अंकिये परिपत्थों द्वारा किस पिकार की सूचना परदिद्धियों को मनता दी जाएगी तो 22 में आपका hexadecimal system और binary system इसमें A, B, दोनों होगे क्या होगे A, B, दोनों सही होगे क्विश्टन नमबर 22 में आपका C होगा क्विश्टन हमारा 23 कम्प्यूटर पर सूचना को किस रोम में श्टोर किया जाता है digital data question नमर 23 में आपका B चलते हैं 24 question निम्ल कित में से कौन सा बिकल्ब सत्थ है कौन सा बिकल्ब सत्थ है C और D F है 10 F A 10 इसका आदार है 16 और D है 10 10 इसका आदार है 10 यह दोनों सही है ठीक है question है 25 कम्प्यूटर की सूचना digital होती है जिसका अरत है कि A से बनी होती है किस से digital से question नमर 25 में आपका A option सही होगा question हमारा 26 binary system की घात का प्रेयोग करता है यानि कि 26 में आपका E होगा E option सही होगा 27 कुष्टक 337 dot 4 आदार है इसका 8 किस सम्तुल दिसमलो संख्या है 27 में आपका B होगा कुष्टक 215 दिसमलो 5 इसकी आदार होगी 10 B option सही है question है 28 कम्प्यूटर में सूचना कुष्टोर करने के लिए कौन सा प्यारूप सबसे अच्छा है binary क्या होगा E option सही होगा 28 में question है मारा 29 अक्षरों और चिन्नों कुबाइटों में इस्टोर करने की विद्विक को क्या कहते है coding system 29 में आपका D होगा चलते हैं question नमबर 30 की तरफ A फे 10 A फे 1 0 इसका आदार है 16 कबाइडरी सम्तुल है तो 30 में आपका D होगा क्या होगा 1 1 1 1 0 1 0 0 0 1 0 0 0 0 इसका आदार है 2 यानि की D option सही है 30 में question 31 इसका आदार है 2 का आउक्टल सम्तुल है क्या होगा इसमें D 5.54 आदार इसका आठ D option सही होगा चलिए तो यह था आपका पांचवा टेस्ट अंगले टेस्ट में हम लोग अंगली क्लास में चटवा टेस्ट हम लोग लगाएंगे टीर खेलो दूस्तों तो चलिए हम लोग बात कर रहे थी computer सामान घ्यान के बारे में इसमें हम लोग सभी क्लास हैं आपकी डेटेल से देख चुके हैं अब हम लोग बात कर रहे थे mock test के बारे में computer gk के mock test देजर हैं तो याद रखिए अगर आपने पुरानी क्लास हैं नहीं देखी हैं क्योंकि आप लोग टेस्ट हो या फिर कोई एक्जाम हो तभी देने जाती है ना जब आपका syllabus complete हो जाता है तो उन क्लासों में हम लोग उने बड़े ही detail से computer सामान गयान को देखा है 15 क्लास हैं आपकी है तो उने जाकर देख लें पहले और वो सभी क्लास आपको complete computer classes के नाम से जो playlist सुची है उसमें ड़िए हैं उसके बाद आप लोग मॉक टेस्ट लगाएं ठीक है और क्लास प्लास मॉक टेस्ट लगाने के बाद आपको computer सामान गयान के लिए कहीं बटगने की जरूरत नहीं पड़ेगी और इसके बार बाहर आपका कोई भी questions नहीं जाएगा ठीक है इतना complete copy आपके लिए material तो पांच टेस्ट हम लोग गदम कर चुकी थे यह आपका चटवा टेस्ट है चलिए तो चटवे टेस्ट हम देखते हैं पहला question हमारा assembler का का क्या है assembler का क्या है तो असेंबलर का कार असेंबली भासा को मसीनी भासा में परिवर्थित करना असेंबलर का का कार है तो question number एक में आपका C होगा क्या होगा C option सही होगा चलते हैं question number लोग दूसरे की तरफ नीचे सूची पत चार सब्दों में से कौन सा उनसे संब्द नहीं है application program software peripheral नहीं है आपका क्या है peripheral नहीं है बाकी आपकी तीनों है तो इसमें क्या होगा दूसरे में पी ओप्शन पर आपका तीसरा कुश्य कंप्यूटर इन इस्टेक्शन लिखने के प्रोसेस को कहते हैं क्या कहते हैं के कोडिंग कंप्यूटर इन इस्टेक्शन लिखने के प्रोसेस को कहते हैं कोडिंग कुश्य नमर तीन में आपका डी ऐप्शन सखी होगा फ़रह कुश्य नमर चाल y प्रोग्राम जो कंप्यूटर को प्रेवग करने में आसान बना दीता है क्या होता है ओपरेटिंग सिस्टम ओपरेटिंग सिस्टम वह है प्रोग्राम है जो कम्पीटर को प्रियोग करने में आसान बना दिता है कुश्चन नम्बर चार में आपका D option सही होगा कुश्चन है मारा 5 यदि कम्पीटर में प्रेंटर या फिर इसकेनर जैसी नई डिवाइस अटेज की जाती है तो डिवाइस का प्रियोग किया जाने से पहले इसका इंस्टाल किया जाना चाहिए ड्राइवर कुश्चन नम्बर पाँच में आपका D option सही है कुश्चन है चटवा सौप्ट्वेर का प्रात्में कुद्दिश डेटा को में बदलना है किसमें सूचना में सौप्ट्वेर का प्रात्में कुद्दिश क्या होता है डेटा को सूचना में बदलना B option सही है आपका कुश्चन है आपका साथ विसम सब्द को चुनना है आपको क्या है विसम सब्द को चुनना है Unix M S DOS Windows 98 Access इसमें क्या होगा Access होगा विसम सब्द कौन सा होगा इनमे Access Question No.7 में आपका D होगा Question है वारा आटंगला Computerों की संदर में सौप्ट्वियर का क्या अरत होता है Computer Programs 8 में आपका A होगा Question है 9 संकेतों का संग्रे जो की Computer को बताता है कि किसी विसे इस काम को कैसे किया जाएगा क्या कहलाता है यह कहलाता है आपका Program Question No.9 में आपका B होगा B Option सही होगा Question है मारा 10 Computer में कोई विसे इस काम करने के लिए किस सौप्ट्वियर का प्रियूप किया जाता है Application Question No.10 में आपका B होगा चलते हैं Question No.11 की तरफ MS Word का उधारन है Application Software का MS Word Application Software का उधारन है क्या होगा ग्यारे में B Option Question है बारे कौन सा Software कंप्यूटर के hardware को नेंतित करता है कौन सा Software कंप्यूटर के hardware को नेंतित करता है तो यह आपका System Software 12 में Bности Options सही होगा Question I Do Question है बारत edhi r AI प्योक करता या कैसी निधारीत कर सकता है की कंप्यूटर पर कौन सा program उप्लक्द है प्योक करता या कैसी निधारीत कर सकता है कि कंप्यूटर पर कौन सा program उप्लक्द है डिस्क पर सेप की गई बित्माद फाइल चेक करके 13 में आपका D होगा, question नमर 13 में क्या होगा, D option फिर आपका question 14, एक बार में पूरे प्रोग्राम को convert और execute करता है compiler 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 एक बार में पूरे प्रोग्राम को convert और execute करता है यह option सही है, question नमर 14 में, यह option सही है question है मारा 15 क्या है freeware के दो धारन क्या है freeware के दो धारन बताना है तो इसमें होगा आपका instant messaging और google टूल वार 15 में आपका D होगा question है पिते कंप्यूटर में होता है और कई में भी होता है application system, application program पिते कंप्यूटर में application system होता है और कई कंप्यूटर में application program भी होते है तो question number 17 में आपका E होगा क्या होगा E option सही होगा पिते कुश्य नमर 18 में निम्न में से कौन सा hardware है software नहीं है control unit question number 18 में आपका E होगा 19 storage की थोड़ी सी जगे में बहुत सी फाइलों को इस्टोर करने के लिए निम्न में से किसका प्रियोग किया जा सकता है storage की थोड़ी सी जगे में बहुत सी फाइलों को इस्टोर करने के लिए निम्न में से किसका प्रियोग किया जा सकता है तो यह आपकी file comparison 19 में आपका E option सही हो question है हमारा 20 assembler के बारे में निम्लिकित में से क्या सत नहीं है assembly language के instruction को machine language में translate करता है सही है यह SC program को translate नहीं करता है यह भी सही है यह program execution में सामल होता है यह आपका गलत है एक translating program है यह basic program को translate नहीं करता है यह भी आपका सही होगा लेकिन question number 20 में क्या पूछा है क्या सत नहीं है तो इसमें C option होगा यह program execution में सामल होता है यह आपका गलत है Question है 21 एक समय में एक कथन को convert और execute करता है Interpreter Interpreter एक समय में एक कथन को convert और execute करता है Question नमबर 21 में आपका D होगा Question है मारा 22 नेमली कित्में से कौन सा hardware का एक उधारन नहीं है Operating system नहीं है बाकी सभी आपके hardware है तो इसमें क्या होगा 22 में D Question है मारा 23 Computer control करने संबन्दी इन extraction या फिरोग्रामों को कहते हैं क्या कहते हैं Software Question नमबर 23 में आपका A option सही होगा Question है मारा 24 आपके computer का पितेग घटक या तो या तो hardware होता है या फिर software आपके computer का पितेग घटक या तो hardware होता है या फिर software Question है मारा 25 Computer के पितेग प्रोग्राम डेटा और सिस्टम फाइल की पिती बैकप में होती है फोल पच्चीश में आपका D होगा 25 में क्या होगा ती यह प्रोग्राम सही होगा Question है मारा 26 system के में प्रोग्राम या इंस्टेक्शन होती है Software में system के software में प्रोग्राम या फिर इंस्टेक्शन होती है 26 में आपका B होगा 27 से कौन सा compiler के बारे में सत नहीं वो चिस्तरी ये भासा के instruction का machine की भासा में अनुबात करना ये आपका सही है सारे source program का machine की भासा के program में अनुबात करना ये भी सही है ये अनुबात का program है ये आपका कहलत है ये प्रोग्राम रन करने के लिए उप्य होगी ये भी आपका सही है लेकिन question no 27 में क्या पूछा था सही नहीं है तो इसमें आपका D option सही नहीं है 28 जिससे computer एक से अधी टास्क परफॉर्म कर सकता है वो set of instructions के लिए निमलिकित में से कौन सा पद उप्योक्त है software 28 में क्या होगा B question 29 बिशिष्ट पिती बंदों के आदार पर software के प्रयूग का कानूनी अधिकार के माद्यम से किया जाता है दिया जाता है बिशिष्ट पिती बंदों के आदार पर software के प्रयूग पर कानूनी अधिकार software license के माद्यम से दिया जाता है B option सही होगा तीस प्रोग्रामों का एक सेट जो कंप्यूटर के संसाधनों को प्रवंदीत करने के लिए design किया गया है जिसमें computer सुरू करना है program को manage करना memory को manage करना input तथा output device के वीच के कारेयों का समनबय करना सामिल है operating system question number 30 में आपका क्या होगा E option सही होगा question 31 यह computer system का वह भाविय जिसे कोई छू नहीं सकता यह है computer system का वह भाविय जिसे कोई छू नहीं सकता software hardware, mouse, printer, scanner को छू सकते हैं यह आपके लेकिं software को नहीं छू सकते 31 में आपका E होगा 32 operating system और utility programs software के उस बग के हैं जिने कहा जाता है क्या कहा जाता है system software एक 32 में आपका क्या होगा E option सही हो तो यह आपका 33 word processor का स्टेश टोपियों किसके लिए किया जाता है किसके लिए होगा कहानी टाइप करने के लिए 33 में आपका C option सही होगा बिलकुल कुश्यन है 34 Linux एक है Linux एक है operating system कुश्यन नमर 34 में आपका C option बिलकुल सही होगा कुश्यन है मारा 35 Linux में से कौन सा hardware है software नहीं Linux लिखित में से या Linux में से कौन सा hardware है software नहीं CPU क्या है CPU hardware ठीक है 35 में आपका E होगा कुश्यन है मारा 36 कम्प्यूटर की assembly भासा में लेखे गए program program को machine भासा में बदलने का कार्व काम कौन करता है यह कहता है आपका assembler 36 में आपका E होगा 36 में क्या होगा E कुश्यन है मारा 37 hardware और software की बिच संबंद बनाने की तक्निक या सुविधा को क्या कहा जाता है इसे कहते हैं इंटर्फेस क्या कहते हैं इंटर्फेस 37 में आपका B होगा कुश्यन है मारा 38 डिवाइस ड्राइवर क्या है डिवाइस ड्राइवर क्या है छोटे विसे सोद्देश को बाले परवराम क्या है C option सही है 38 प्रेयापका 49 फुरोग्रामों का समोब जो आपके कंप्पीटर सिस्टम के चलने को कंट्रॉल करता है और सूचना प्रोसेस करता है उसे क्या कहते हैं उसे कहते हैं Operating System फुरोग्रामों का हुए समोब जो आपके computer system के चल लें को control करता है और सूचना प्रोसेस करता है उसे कहते हैं operating system यह option सही होगा तो चलिए यह था आपका छटवा टेस्ट साथवा टेस्ट हम लोग अंगली खिलास में बात करें नमस्कार दोस्तों तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे computer जीके से संबनी आपके mock test लगा रहे हैं तो अभी तक हम लोग 6 टेस्ट आपके कतम कर चुके हैं यह आपका साथवा टेस्ट है याद रखिए मैं बार-बार वही द्वरा रहा हूं कि टेस्ट हो या पर परीच्छा तभी दी जाती है जब हमारा syllabus complete हो जाता है यह हमारी तयारी अच्छे लेवल पर पहुच जाती है तो अगर आप लोगों ने अभी तक computer science को या computer सामान गयान को detail के साथ नहीं पढ़ा है तो उसे पहले पढ़ लें उसके बाद mock test लगाएंगे तो हमें उससे अपनी औखात पता चलेगी क्या औखात पता चलेगी कि हमारी तयारी आकर पहुची कहा है और हम पर इच्छा देनलाइट हुए भी हैं या नहीं तो हम लोगों ने भी आपका cover किया हुए computer science पूरा तो लगाए जाएंगी इतना अगर आप लोग cover कर लेते हैं तो आपका एक भी questions नहीं चूटेगा computer सामानिया से फिर चाहें आपकी कोई भी प्रीच जाओ तो चलिए हम लोग पहला questions इसमें साधवे test में एक software है जो computer को दक्षिता से operate करने है और data का track record देखने के लिए सहायता करता है एक software है जो computer को दक्षिता से operate करने है और data का track record रखने के लिए सहायता करता है यह आपका operating system क्या होगा operating system होगा इसमें डी option सही होगा दूसरा question आपका operating system द्वारा सीधे handle नहीं किये जाने वाले अधिकांस कारे निम्न में से कौन handle कर सकता है तो यह आपका utility है बी option सही है क्या है दूसरे में बी option सही है याद रखिए आप लोग में को मौक टेस्ट देते रहना चाहिए क्योंकि कई बार होता है कि हम लोग डारेक्ट परीच्छा में कुश्चन से देखते हैं जब पेपर देने जाते हैं तो अधिकांस कारे निम्न म हड़ बढ़ा जाते हैं तो आते हुए भी हमारे हमसे कई questions गलत हो जाते हैं तो मौक टेस्ट आपके लिए जरूरी रहता है तो जैसे भी आपकी तैयारी complete हो जाए आपको लगने लगी कि आप पेपल देने की हालात में हो गए तो आप लोग मौक टेस्ट लगा लिए operating system का कार है और operating system है इसका कार क्या है उप्योग करता की program को सुईकार करना सही है program का पैड़ाम उप्योग करता तक पहुंचाना ए भी है program का पालन computer से करना कराना ए भी सही है तो इसमें होगा आपका D question number 3 में क्या होगा D ABC तीनों कार है operating system के question है मारा चार नेमन में से कौन सा system software है नहीं है जो नीचे विकल्ट दिए गए है इन में से कौन सा system software है नहीं है operating system, compiler, interpreter यह system software है लेकिन MS बर्ड नहीं है चार में आपका D question है मारा 5 नेमन में से कौन सा operating system नहीं है नेमन में से कौन सा operating system नहीं है MS डॉस, MS बर्ड यह नहीं है क्या होगा इसने B, lines next है window जीए तो question number 5 में आपका B होगा question है मारा चटबा, operating system अक्तितिक common type का software है system, operating system अत्यदिक common type का system software है question number 6 में आपका C option सही होगा question है मारा साथ, user और operating system की मत होने बाली interaction की तरीके कुन से कौन कंट्रोल करता है user interface साथ question में आपका A option सही होगा चलते हम लोग question number 8 की तरफ computer को कंट्रोल करने वाली प्रोग्राम का क्या नाम है operating system question number 8 में आपका A है क्या है? A option सही है 9 निमन में से कौन सा operating system? single user operating system भी कहलाता है DOS 9 में क्या होगा? D question है 10 निमन में से किस operating system में built-in networking छब्दा होती है तो सर्थ 10 में आपका क्या होगा? Linux B option question number 10 में आपका B option सही होगा ठीए 11 निमन लिकित में से profitery multi tasking operating system कौन सा है? Linux 11 में आपका A होगा 12 निमन लिकित में से कौन सा operating system सभी तरह की computer पर चल सकता है? Linux C option सही होगा बारे में ठीए question है तेरे operating system का वह भाग कौन सा भाग है? जो CPU में होने वाली कारियों को निर्दी सिट करता है kernel 13 में आपका A होगा question है आपके मारा चौदे Apple का कौन सा operating system है? Apple का कौन सा operating system है? Mac 14 में आपका A है 15 Oracle द्वारा अधी करिट OS operating system है solaris B option सही है question है 16 एक समय में एक समय में एक साथ एक से जाना कारिय संपन करने वाले computer तकनीक को कहते हैं क्या कहते हैं? इसे कहते हैं multitasking B option बिलकुल आपका सही है 16 में क्या होगा? B चलते हैं question number 17 की तरह DOS का पूरा नाम क्या है? TOS का पूरा नाम क्या है? disk operating system सत्तरे में आपका B होगा है क्या होगा? B option सही होगा तरह हमारा 18 question Unix की बिसिश्चताएं क्या है? Unix की बिसिश्चताएं क्या है? एक साथ अनेक काम एक साथ अनेक लोग काम कर सकते हैं कापी सुरक्षे थे kernel data का प्रवंद करता है उप्योक्त सभी तो इसमें क्या होगा? उप्योक्त सभी question number 18 में आपका E होगा 19 निम्न में से कौन और भोगता एवं हाइडवेर की बीच एक मध्यस्त एजेंट की तरह काम करता है operating system 19 में B है आपका question number 19 में B option सही है question है 20 computer में system software का सबसे मत्पूर भाग कौन सा है? operating system operating system 20 में क्या होगा? C option question है 21 UNIX का पूरा नाम क्या है? UNIX का UNIX का पूरा नाम क्या है? UNIFLEX Information Computer System 21 में आपका A होगा question number 21 में क्या होगा? question है 22 कौन सा पिरोग्राम computer के विविन भागों को नियंतन करता है? और प्रयोकता को computer के साथ interact करने देता है? operating system question number 22 में भी आपका P होगा 22 में क्या होगा? B question है मारा तेज Apple computer में प्युक्त होने वाला operating system है? Mac OS 8.06 ठीक है? A option सही होगा तेज में फिर हमारा 24 यूनेक्स की मुक्ख भासा है? असेंबली software computer process को manage कलता है? operating system 25 में आपका क्या होगा? D question है मारा 26 बीटा बर्जन है? बिंडो बिश्टा का? 26 में आपका B होगा? 27 यूनेक्स का विकास कब होगा? 29 में D option सही होगा? 28 तब होता है जब operating system RAM में loaded होता है? 28 बूटिंग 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 तब होता है जब operating system RAM में loaded होता है 28 में आपका C होगा? 29 किस operating system की साहता से एक साथ कई उपयोग करता? computer operate कर सकते हैं Time sharing क्या है? Time sharing 29 में आपका C होगा 30 C भासा में कौन सा operating system लिखा गया है? Unix C option 30 में सही होगा ठीक है? 31 Linux किसम का software है? Open source Linux Open source किसम का software है 31 में आपका D होगा 32 32 Booting कितने पकार की होती है? Booting कितने पकार की होती है? Cold बागरम बूट Cold बावार्म बूटिंग क्या है? A option सही है 32 में 33 जब बहुत से कार कंप्यूटर में एक साथ पितीत होते हैं उसे कहते हैं क्या कहते हैं? Time is aering A option सही है 33 में 34 जब आप PC बूट करते हैं तब क्या होता है? Operating System के अंस डिस्क से मेमोरी में कॉपी किये जाते हैं A option सही है 34 में आपका A है 35 टाइम सेरिंग सरवादिक उप्यूगते आसान बद छोटी कारियों के लिए 35 में आपका C है 36 पहले से on computer को रिस्टार्ट करने को क्या कहते हैं? इसे कहते हैं Warm Booting B option सही है 37 कम्पीटर की संसादनों का सरवादिक उप्यूगत प्रियोग होता है टाइम सेरिंग को operating system में A option सही है 37 में क्या है? A option सही है 38 एक समय में एक से अधिक application चलाने वाले operating system की चमता को क्या कहते हैं? Multitasking 38 में आपका A है 49 Mobile operating system है Android Android क्या है 49 में? A है 40 OS का प्रिमोग हिकार है operating system का प्रिमोग हिकार है Processing प्रिबंदन Input Output उखती प्रिबंदन Memory प्रिबंदन File प्रिबंदन उपयुक्त सभी तो इसमें क्या होगा? E 40 में E होगा उपयुक्त सभी 41 Google द्वारा पिस्तुत mobile operating system है Google द्वारा पिस्तुत mobile operating system है Android D option सही है 42 निम्न में से कौन सा file extension DOS में प्रियुक्त नहीं होता है .o 42 में क्या होगा आपका? B 43 यह प्रोग्राम operating system को manual memory में load करता है boot record boot record A option सही होगा आपका ठीक है 43 में 44 निम्न में से कौन सी MS DOS की external command नहीं है इसमें होगा D D I R D option होगा 44 में क्या होगा? D question है मारा 45 DOS में MS MD command प्रियोग होती है DOS में MD command प्रियोग होती है directory या उप directory बनाने के लिए 45 में आपका A है ठीक है? तो चलिए यह था आपका साथवा test अंगली क्लास में हम लोग test 8 के बारे में बात करेंगे नमस्कार दोस्तों तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे computer सामानी ज्ञान के बारे में इसी से संबंदित आपके mock test solve कर रहे हैं हम लोग तो आपके अभी तक हम लोग साथ test कितम कर चुगी है यह आपका आठवा test है एक बात को मेंसा याद रखा करिए कि mock test कब दिये जाते हैं आप लोग test कब देते हैं जब आपकी तैयारी एक कुछ हद तक अच्छी लेवल पर पहुंच जाती है तो अगर आपने computer सामान ग्यान को बड़ी detail के साथ chapter by chapter पढ़ लिया है तो mock test देने में आपको कुछ जांदा ही फायदा मिलने वाला है अगर आपने अभी तक नहीं पढ़ा है तो पढ़ लीजे और हम लोगों ने भी आपका computer सामान ग्यान को कवर किया हुए chapter by chapter तो complete computer classes के नाम से जो आपकी playlist सूचिए उसमें आपके सभी chapter डली हुए इतना बता देता हूँ कि अगर उन chapter को पिलस जो भी ये आपके 25 mock test होंगे इन्हें solve करने के बाद आपको computer सामान ग्यान के लिए कहीं भटगने की जरूरत नहीं पड़ेगी इससे आपका पूरा complete course हो जाएगा और इसके बाहर भी कोई भी questions नहीं जाएगा ठीक है जो भी question आएगा आप solve करने की श्तिति में होंगे आराम से तो चली आटवे questions टेस्ट काम लो पहला question से देखते हैं इन में से किस control button का प्रियोग बिंडो को उसके पूर्व आकार में लाने के लिए किया जाता है इन में से किस control button का प्रियोग बिंडो को उसके पूर्व आकार में लाने के लिए किया जाता है तो restore का क्या होगा question number 1 में आपका C होगा question number 1 में आपका C option से होगा दूसरा question इन में से किस control bar का प्रियोग बिंडो में नीचे की और छिपी हुई सामगरी को देखने में किया जाता है तो यह आपका उर्द्वा थर score बी option से होगा तीसरा किस बिस्तार भाग बाली file को executable file कहा जाता है तो यह आपकी .exe यानि की तीसरे में आपका A option बिल्कुल सही है ठीप क्या है A option बिल्कुल सही है question number 4 बिंडोज में computer को on करने बद पहली screen को कहते हैं बिंडोज में computer को on करने वाली पहली screen को कहते हैं desktop चार में क्या होगा B option सही होगा पाच चार में B यह तीर पाच में find option किस menu में रहता है edit में पाच में आपका D होगा question number 5 में क्या होगा D option सही होगा question हमारा चटवा Microsoft का chairman कौन है Microsoft का chairman कौन है Bill Gates चटवे में आपका यह है साथ software के में command और options की सूचियां होती है toolbar software के toolbar में command और options की सूचियां होती है साथ में क्या होगा D option सही हो इस पर click करना चाहिए इस पर click करना चाहिए display करने और प्रोग्रामों को run करने के लिए आयताकार जगह नेमने में से कौन सी है बिंडो नौ में क्या होगा D चलते हैं question नमर 10 की तरह दस बा question है मारा बिंडो जो में add या फिर remove programs add new hardware modern आदी जैसे icon किस में रहती है control panel में है 10 में क्या है आपका A control panel 11 screen के background को किस नाम से जाना जाता है इसक्रेन के background को किस नाम से जाना जाता है इसे कहते हैं desktop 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 c option 11 में सही है 12 help menu किस बटन पर उपलब दोता है help menu किस बटन पर उपलब दोता है start बारे में आपका भी है अंगला question है हमारा तीरे आप अपनी personal file folder में रख सकते हैं my document my document आप अपनी personal file my document में रख सकते हैं b option होगा इसमें अंगला question है मारा 14 निम्न में से किस बिकार की menu को drop down menu भी कहते हैं pull down 14 में क्या होगा आपका D 15 कमांडों की बे सूचियां जो स्क्रीन पर प्रक्कट होती है menu menu कमांडों की बे सूचियां जो स्क्रीन पर प्रक्कट होती है तो 15 में क्या होगा आपका C 16 menu मेन्यू पर पितेक पर पितेक एक बिसेश कार करता है कमांड menu पर पितेक कमांड एक बिसेश कार करता है 16 में क्या होगा D 17 17 कम्प्यूटर सिस्टम को कमांड बेजने के लिए स्क्रीन पर डिस्पेली हुए चित्रों जिने आइकन कहा जाता है और मेन्यू का प्रियोग करता है GUI तो इसमें क्या होगा 17 में आपका B चलते हैं question number 18 की तरफ क्या है 18 सब्द बरत्मान में प्रियुक्त window के बड़न के लिए किया जाता है octo सब्क्रिये window इसमें क्या होगा 18 में D 19 hard disk में से delete की कई फाइल हैं कहां भेजी जाती है hard disk से delete की कई फाइल हैं कहां बेजी जाती है recycle bin में 19 में आप यह होगा जब आप लोग किसी भी folder से अपनी फाइल डिलेट करते हैं तो आपका computer में recycle bin में महुच जाता है अब अगर दुबारा उसे पास सकते हैं पाना चाहते हैं तो पास सकते हैं तो यह आपकी फाइल है हमेशा के लिए खेतम हो जाएगे फिर उसकी बात कुछ भी option नहीं रहता है कि आप उन्हें दुबारा पास सकते हैं तो 19 में क्या होगा आपका 20 copy command कहां save करती है तो यह करती है clipboard copy command के लिए और save करती है B option सही होगा भी इसमें 21 Windows 98 Windows 95 Windows NT किस नाम से जाने जाते हैं तो यह नाम में जाने जाते हैं पर उससे 21 में आपका यह होगा 22 टास्क बार होता है स्क्रीन के बॉटम पर स्क्रीन के बॉटम पर टास्क बार स्क्रीन के बॉटम पर होता है तो 22 में आपका B होगा कुश्चन है 23 सामानता लोकेटेड आइकन से आप री साइकल बिन एक्सेस करते हैं डेक्स टॉपपर 23 में क्या है यह ओप्शन सही है आपका 24 है हमारा कुश्चन तक री साइकल बिन डिसकाइड़ आइटम्स रिस्टोर करता है आपके खाली करने तक आपके खाली करने तक री साइकल बिन डिसकाइड़ आइटम्स इस्टोर करता है 24 में आपका T होगा 25 बिंडोज M.E. में M.E. से क्या सब्द बनता है Millenium क्या होगा यह option सही होगा 25 में A 26 सारे स्कीन पर बिंडोज को डिस्प्ले करने वाले बटन को क्या कहते है अन्द करते हैं में मेकजि मयाइज। मैकसी माइस आपने देखा होगा स्क्रेट इस क्या में में तीन बटन होते हैं एक कम करने के लिए चुटी इसकेंट करने के लिए एक बड़ी स्टेरिन करने के लिए और एक होता है आपका बिलगुल हटाने के लिए डिलीट करने के लिए चलते हैं 27-ग नाव या आइकन निफ़ाता है मेनी वार 27 में आपका E होगर कुश्चन है हमारा 28 किसी बिंडो की साइजिंग में पहला कदम नेमने में से कौन सा है तो यह आपका टाइटल बार पर पाइंट करना प्राइंट पाइंट करना टाइटल बार पर पाइंट खरे 28 में क्या होगा E option कुश्चन है मारा 29 पुल डाउन मेनु में फेड़ फेड़िड डिम हुई कमांड का क्या मत्थ क्या मत्थ कमांड वरतमान में एकसेसिवल नहीं है 29 में क्या होगा आपका E option सही होगा लास्ट कुश्चन है हमारा 30 desktop पर जो छोटे पिक्चर योग और object होते हैं वह कहलाते हैं क्या कहलाते हैं आइकन 30 में क्या होगा E option सही होगा आइकन ठीक है तो यह था आपका आठवा टेस्ट अंगली किलास में हम लोग बात करेंगे test 9 के बारे में और आप पहले उसे देख लीजे ठीक है computer सामान ग्यान को बड़े detail के साथ पढ़ लीजे उसके बाद mock test लगाईए आपको बहुत ही फायदा होगा और आपको पता भी चलेगा कि आपकी तैयारी किस लेवर पर पहुंच चुकी है ठीक हेलो दोस्तों तो चलिए हम लोग बात कर रहे हैं computer सामान ग्यान यानि की computer mock test लगा रहे है computer GKK तो अभी तक हम लोग आपके 8 test करतम कर चुके हैं यह आपका 9 test है याद रखिए अगर आपने computer सामान ग्यान को details से इसके chapter by chapter नहीं पढ़े हुए तो पढ़ सकते हैं और हमारी तरफ से भी complete किये गए हैं तो वो complete computer classes के नाम से जो आपकी फिले list सूची है उसमें डले हुए हैं सभी ही आपके lecture याद रखिए अगर वो सभी chapter फिलस जो हम लोग mock test लगा रहे हैं इन्हें आप लोग cover कर लेते हो तो इसके बाद computer सामान ग्यान के लिए कहीं भटकने की आपको जरूरत नहीं पड़ेगी फिर चाहे आपका लिखित में आए question फिर चाहे objective room में आए सभी पर इच्छाओं मैं आप answer उनका देने की इस्तिती में होगे तो चलिए हम लोग 9 टेस्ट का पहला question से देखते है print के लिए कौन सा menu select किया जाता है print के लिए कौन सा menu select किया जाता है तो यह आपका file क्या है file एक में क्या है c दूसरा question है हमारा उपेव कलता document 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 को जो नाम देता है उसे कहते हैं क्या कहते हैं file name क्या है file name कहते हैं a option सही आपका चलते हैं question नमबर तीन की तरफ बित्यभान document को परिवर्थित करना document document की कहलाता है क्या कहलाता है editing तीसरे में आपका भी होगा चलते हैं question नमबर चार की तरफ cut copy और paste करने के लिए कौन सा menu select किया जाता है cut copy और paste करने के लिए कौन सा menu select किया जाता है तो यह आपका edit चार में आपका D ठीक है पांचबा question है हमारा Excel में active cell के contents को कौन display करता है तो यह आपका formula बार question नमबर पांच में आपका C option सही है चलते हैं हम लोग question नमबर 6 की तरफ समग document select करने के लिए निमलिकित में से किसे प्रयोक्त किया जा सकता है कंट्रॉल पिलस A चटबे में क्या होगा A option बिलकुर सही होगा question है साथ सब्द संसाधर में document के भीतर text को एक इस्थान से दूसरे इस्थान पर ले जाने को क्या कहते हैं cut एवं paste साथ में क्या होगा C option बिलकुल सही होगा आठ नए नाम सहित या नए लोकेशन पर किसी विद्दमान फाइल को सेब करने के लिए आपको कमांड का प्रयोग करना चाहिए save as age क्या होगा आठ में आपका C होगा question है हमारा no क्या है Microsoft Office Excel डोकुमेंट में मैंसे पिते Excel अपने address को से refer किया जाता है माइक्रोसोफ्ट आफिस एक्सल डोकुमेंट में से पिते Excel अपने address से refer किया जाता है है जो है सेल का रो और common level नौमेया का D होगा दस relational database में यही एक data architecture है जो एक single topic सम्मन्दी information को पंती और column में organize करता है table दस में क्या होगा D चलते हैं ग्यारे की तरफ control पिलस हॉम की के प्रियोग से कलसर डोकुमेंट के में पहुच जाता है आरम में पहुच जाता है 11 में C होगा कुश्चन है बारे Microsoft Office Microsoft Office एक application tool है क्या है एक application tool है बारे में आपका E option सही हो 13 इस paid seats में data कैसे organize होता है इस paid seat में data कैसे organize होता है तो तेरे में आपका पंक्ती एंड इस्थम तेरे में क्या होगा D option बिलकुल सही होगा कुश्चन है हमारा text, text, text style, alignment और size को change करने की button निमलिकित में से कौन सा display करता है पंदरे में आपका पंदरे में आपका text, style, alignment और size को change करने की button फॉर्मेटिंग टूल बार में डिस्पिले करता है पंदरे में question है 16 data को logical sequence में वीवस्थित करने को कहा जाता है set, sorting c option sorting कहा जाता है चलते हैं question number 17 की तरव document के appearance को change करने से समद word processing task को कहते हैं क्या कहते हैं formatting सब्तरे में आपका p option विलकुल सही होगा question 18 किसी बिद्दमान डोकुमेंट को अलग नाम सहिद save करने के लिए आप क्या करेंगे save as command को पिश्थित करेंगे 18 में b होगा 19 text के लिए पंक्ति के आरम में जाने के लिए कुंजी या की दबाई जाती हैं home home की दबाई जाती है 19 में आपका a होगा ठीक है question है 20 word में text की फार्मेटिंग करते समय किस groping में कारी किया जाता है तो 20 में आपका c होगा characters, sections और paragraphs 20 में c question हमारा 21 क्या है नीचे जो दिये गए सभी पद, speed seat software से सब्द है सिभाए किस के सिभाए virus detection की सिभाए क्या होगा इसमें d 21 में आपका d हो चलते हैं question नमबर 22 की तरफ word processing, speed seat और photo editing की उधारन है किसके उधारन है application software के 22 में आपका a option सही होगा 23 MS access में एक टेबल में primary की जोती है एक 23 में आपका a option सही हो 24 cell दोयादी cell को combine कर एक single cell बनाता है 26 slide layout चुनने के लिए का उपयो किया जाता है layout gallery 26 26 में आपका c होगा 27 saved document को कहा जाता है file file क्या कहा जाता है file कहा जाता है 28 एक column text समानता किस तरह align होता है left 28 में आपका क्या होगा d 29 word में center selected text के लिए keyboard shortcut क्या है ctrl plus e 29 में क्या होगा आपका e option बिल्कुल सही होगा चलते हैं 30 question की तरफ नेमलिकित में से कौन access database object है table form queries report micro module a सभी तो क्या होगा 30 में d होगा a सभी 31 Excel window का कौन सा चित मान एवं सूत रखता है फार्मूला बाद 31 में आपका c होगा 32 Microsoft word का एक उधारन है applicants application software का 32 में क्या होगा c 33 संक्याओं की और सांकिकी की गड़नाएं करने के लिए सबसे उपयक्त software है निमली कित में से कौन सा है speed seat चाहे speed seat 33 में आपका d होगा ठीक है 34 सभी word डोकुमेंटों के लिए default file extension क्या होता है 34 .doc 34 में क्या होगा आपका d चलते हैं question नमर 35 की तरब file extension किस के लिए इस्तेमाल होते हैं file type को identify करने के लिए 35 में क्या होगा d 35 में क्या होगा d 36 text highlight करके edit copy click करने पर क्या होता है text document से copy होकर click board पर रखा जाएगा 36 में आपका a होगा चलते हैं question नमर 37 की तरब excel में file खोलने हैं और बंद करने के लिए किस बार का परियोग किया जा सकता है टाइटिल 37 में क्या होगा c 38 help menu किस बटन पर उपलब्द होता है इस्टार्ट 38 में क्या होगा आपका बी 49 text को बनाने के लिए 49 में क्या होगा d चलते हैं question नमर 40 की तरब document create करने के लिए आप file menu पर command का परियोग करते हैं new 40 में क्या होगा c 41 word document के किस तत को रंग में मिलाया जा सकता है सभी तत को 41 में आपका c होगा 42 menu में की सूची होती है commands की सूची होती है 42 में क्या होगा आपका a 43 डॉकुमेंट को एडिट करने का अरत है जिस डॉकुमेंट को अपने बनाया है उसे पढ़ना और फिर गलतियों को सही करना 43 में क्या होगा a option सही होगा कल चलते हैं हम लोग 44 पुश्य है यह excel में एक फंक्सन केटेगरी नहीं है यह excel में एक फंक्सन केटेगरी नहीं है क्या नहीं है कि फाइनेंसियल फाइनेंसियल चवालीस में क्या होगा आपका सी पैंतालीस एक्सल में यह एक प्री रिकॉर्डड फॉर्मूला है जो जटेल गड़नाओं के लिए सौर्ट कट विदान करता है फंक्सन 45 में क्या होगा 46 में क्या होगा एडिट मेनियू यानि की सी ओप्शन सही होगा चलते हम लोग 47 कुष्यान की तरुब वर्ड में पेज मार्जिन कैसे बदला जाता है रूलर पर मार्जिन सिमाओं को डेक करके 47 में आपका C ओप्शन सही है 48 वर्ड में किस सब्द पर क्लेक किया जाए तो वह है Select हो जाता है क्या हो जाता है Select हो जाता है दो वाल 48 में क्या होगा B 49 क्या है उनन्चास वर्ड में पिछले एक्षन को reverse करने के लिए वर्ड में पिछले एक्षन को reverse करने के लिए undo कमांड का प्रियोग करें क्या है B option सही है उनन्चास में ठीक है कुशेन है मारा 50 टेक्स्ट में आपकी पोजीशन कौन दिखाता है करसर पचास में क्या होगा B पचास में आपका B option सही होगा इंग क्या बन यदि आप चाहेते हों तो print प्रिवीव उपयोगी होता है प्रेंट होने पर डोकुमेंट कैसा देखेगा देखना इंग क्या बन में आपका E option सही होगा चलते हैं question number 52 जब आप जब आप जब इस पर चार्ट रखा जाए तो यह काफी बड़ा होता है और इस पर कोई data नहीं होता है जब इस पर चार्ट रखा जाए तो यह काफी बड़ा होता है और इस पर कोई data नहीं होता है इसमें क्या होगा बाबन में चार्ट सीट बाबन में होगा आपका E option सही होगा ठीक है 53 हमारा बराबर B1 upon B2 plus B3 formula में सही precedence निमलिकित में से कौन सा है तो तरेबन में आपका जोडने के वज़ाए अधिक precedence भाग को दें 53 में आपका क्या होगा D option बिल्कुल सही होगा 54 वर्ड में styles का प्रियोग वर्ड में styles का प्रियोग document को फॉर्मेट करने के लिए किया जाता है चंगन में आपका D होगा चंगन में क्या होगा D option सही होगा 55 करसर की मौजूदा इस्तिती के वाई हो कि एक character को delete करने के लिए किस कुझी का प्रियोग किया जाता है 55 में होगा आपका break, back, space यह क्या होगा A option बिल्कुल सही होगा 56 वर्ड में जब paragraph को indent किया जाता है तो page पर margin बदल जाता है 56 में क्या होगा आपका B option बिल्कुल सही होगा पर आपका संतावन कुश्य है cell में एक फॉर्मूले का पईडाम होता है जो आपका cell होता है इसमें एक फॉर्मूले का पईडाम होता है तो इसमें होगा आपका range क्या होगा range C option बिल्कुल सही होगा 57 के बाद 58 Excel में प्रॉर्मूले का एक अनडाम है क्या इसमें प्रॉर्मूले कुश्टेन नमबर 58 में आपका C option बिल्कुल सही होगा फ्रे आपका 69 क्या है 69 दाएं मार्जिन का एक ट्रेक्ट रखने बाली बिसिश्था कहलाती है यह कहलाती है आपकी रेड राइट रेड राइट यी ओक्षन सही है इसमें साट डॉकुमेंट की सीचसक पेज नमबर जैसी सूचना को डिस्पले करने के लिए निमने मैं से किस ऑप्संस का प्रियोग किया जाता है तो कुश्चन नमबर साट में भी आपका ई होगा हैडर एबंपोटर कुश्चन है आपका 61 डॉकुमेंट की टेक्स्ट को दाएं और बाएं दोनों हासियों पर कौन सी जस्टिफिकेस एलाइन करती है जस्टिफाइड क्या होगा 61 में बी आपक्शन बिलकुल सही होगा कुश्चन है मारा बासट वाइकॉन सी बिसेशता है जिससे इस्क्रेन पर डॉकुमेंट के किसी बाग को दिखा देखा जा सकता है स्क्रॉलिंग 62 में आपका सी होगा कुश्चन 63 किस खास विसेशता की माद्यम से एक्सेल डेटा के पईडामों की डायनामेक लिए गड़ना पर पाते है कैसे कर पाते है हार्मूला एवं फंक्सन 63 में आपका इए ओप्सन सही होगा कुश्चन है मारा 64 इस पहल चैक निमन में से किस गलती का पता लगाएगा टूड़े इज ए रेनी एड़े 64 बी ओप्सन सही होगा 65 एक्सेल में जब किसी सेल या फिर सेलों की रेंज में कंटेंट और एट्टिव्यूट को मैनीव का प्रियोग करके एरेज करना हो तो प्यूकता यानि की यूजर को क्या करना होगा सेल सेलेक्ट एड़ चुने और उसके बार किलियर सेलेक्ट करें यानि की 65 में आपका ए ओप्सन बिल्कुल सही होगा 66 यदि एकसेल वर्कसीट को पावर पॉइंट परिजन्टेशन में इस्तेमाल करने के लिए लिंक करना हो तो निमन को क्लेक्ट करना चाहिए एडिट पेश्ट इस्पेशल 66 में आपका ए ओप्सन बिल्कुल सही है 66 वर्ट डोकुमेंट में बाक्य के लिए फॉंट कर चुनाओ करना हो तो फॉर्मेट मेन्यू में फॉंट रिलेक्ट करें कुश्चन नमबर 66 में आपका ए ओप्सन बिल्कुल सही होगा कुश्चन है मारा 68 किसी डोकुमेंट किसी ही हो डोकुमेंट में कौन में कोई बाक डिलीट करने के लिए आपके इसका प्रियोग करेंगे हाइड हाइलाइट एंड डिलीट का अरसेट में आपका डि होगा उनत्त में वर्ड डोकुमेंट वर्ड डोकुमेंट में पेज ब्रेक इंसेट करने के लिए निम्न बिकल्प का प्रियोग किया जाएगा इंसर्ट एंड वर्ड उनत्तर में आपका ई होगा सत्तर एक्सेल में सेल की पहचान निम्न में से कौन करता है एड्रेस सत्तर में आपका डि है कुश्यन है मारा 71 एक्सेल में बहुत सी वर्ड सीटों को सेलेक्ट करने के लिए सीट टेप को किलेक करते समय निम्न कुझी का प्रियोग भी किया जाना चाहिए कंट्रॉल का 71 में आपका सी होगा बहत्तर वर्ड प्रोसेसर का स्तरेष्ट उप्योग किसके लिए होगा कहानी टाइप करने के लिए बहत्तर में आपका सी होगा 73 वर्क वुक का एक कलेक्शन है 73 में आपका पेज सेट अप 73 में क्या होगा आपका ए ओप्शन बिल्कुल सही होगा चलते हैं कोश्य नमबर 74 की तरफ क्या है कोश्य नमबर 74 एक्सेल बिंडो के बॉटम में दिखते हैं 75 वर्ड में कॉलम डेटा बनाने के लिए आपको क्या करना होगा जब तक करसर एक्षित स्थान पर ना पहुच जाए तब तक इस पेज बार दवाएं 75 में आपका दी होगा 76 जब हम डोकुमेंट में स्कॉल करते हैं मूव नहीं होता है क्या होगा 76 में आपका डी हो कुश्चन है सदत्तर फॉर्मेट के उस सेट को क्या कहते हैं जिसका एक नाम होता है उससे सलेक्ट करने किये गए टेक्स्ट पर तेजी से एपलाई किया जा सकता है 77 में आपका इस्टाइज क्या होगा बी बी ये ओप्सन से ही होगा 78 ओप्सन का पिरियोग करते हुए एक ही समय में पूरा पेज या कई सारे पेज दिखाए जा सकते हैं जूम 78 में भी आपका C होगा ठीक है 78 में क्या होगा C 69 माउस को मूब करने पर पिक्चर मूब हो जाए तो से कहते हैं पॉइंटर 89 में आपका C होगा 89 में क्या होगा C 80 क्या 80 Excel की एक रो में इन सर्चन पॉइंट को पहले सेल में मूब करने के लिए कुण्जी प्रेस कर रहे हैं होग 80 में क्या होगा C 81 कौन सी बिसिस्ता टॉप और बॉटम मार्जिन को एड़जेस्ट करती है ताकि छपे हुए पेश्ट पर टेक्स्ट वर्टिकली सेंटर में देख लीजे एक बार फिस से कौन सी बिसिस्ता टॉप और बॉटम मार्जिन को एड़जेस्ट करती है ताकि छपे हुए पेश्ट पर टेक्स्ट वर्टिकली सेंटर में हो तेख यसी में आपका वर्टिकल सेटिंग इई ओप्सन सही होगा क्या होगा इई ओप्सन सही होगा 82 टेक्स डोकुमेंट को बनाने, एडिट करने, फॉर्मेट करने, इस्टोर करने, इस्ट्रेप करने और परेंट करने के लिए कुल मिलाकर एक सब्द कौन सा है? वर्ड प्रोसेसिंग 82 में आपका A option, बिल्कुल सही है 83 83, पावर पॉइंट में header, एवं फोटर बटन, इंसाट टैट के, किस गुरूब में ढूड़े जा सकते हैं? तो यह आपकी text गुरूब 83 में आपका C होगा 84 Slide presentation की एक, ट्रैपिकल सिलाइड में सामिल नहीं होगा Full motion video 84 में आपका D होगा 85 Paste special option डूणने के लिए, पावर पॉइंट के टैप पर किलिप बोर्ड समूग का प्रियोग किया जाता है Home 85 में आपका E होगा 86 Thumbnail के room में कौन साबर power point view, presentation की पितेग शिलाइड डिस्पेले करता है और slides rearrange करने के लिए उपयोगी है Slide shorter 86 में आपका A होगा Tick 87 Ctrl प्लस अप U P Arrow कर्सर को मूब करता है One paragraph पर One paragraph अप 87 में आपका B है Tick 88 Miss friend होगा है चलिए ठीक आंगे बढ़ते है 89 क्या है Ctrl प्लस F12 की उपयोग से खुलता है Open Open Dialogue Box 89 में क्या होगा आपका D 90 एक डोकुमेंट को कितने पकार से सेव किया जा सकता है 3 पकार से E में क्या होगा Sorry 90 में क्या होगा E 91 Document में गर्दिये चलनों एवं सूत्रों को इंसाइट करने की सुविधा निमले किस्त में से कौन देता है Symbol 91 में आपका A option विलकुल सही है Question है मारा वानवे एक auto correct entry में एक Symbol या अनेक्ट लाइनों में कि टेस्ट को बदलने के लिए Word डोकुमेंट में सबसे पहले Symbol को इंसेट करें या text को टाइप करें इसके बाद text या Symbol को सेलेट करें और auto correct डायलोग बॉक्स में जाएं 22 कुर्षियन में आपका C होगा 93 Manu check spelling के option की सुविधा उपलब दिकराता है Format 93 में आपका C होगा 94 Slide transition है क्या है Slide transition है एक सिलाइड इसो में एक सिलाइड को इंट्रोड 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 करने के लिए Special effects का प्रियोग क्या होगा D option सही होगा 94 में ठीक है पर आपका 95 Presentation में एक नई सिलाइड को इंसाइड करने के लिए निम लिखित में से किस प्रेस किसे प्रेस करना होगा 95 में अपका Ctrl प्लस M क्या होगा पंचानवे में B option सही होगा Question है मारा 96 Word का वह फीचर जो Space की मात्रा हो Character की निश्चित Combination के वीच सुता एड़जेश्ट कर देता है जिसके चलते समस्त वर्ड समान रूप से Space दिखाई पड़ते हैं कहा जाता है क्या कहते हैं इन्हें कहते हैं कर निए 96 में आपका B होगा 97 MS Word स्क्रीन के रूलर पर उपलब्द नहीं है Center Intent 97 में आपका A होगा 98 निमलिकित में से किसका उप्य हो Word Applications को किलोज करने के लिए नहीं किया जा सकता है File, किलोज क्या होगा? 99 में B होगा आपका Question है मारा? 99 Excel Workbook अंतरविष्ट करता है बरक सीट और चार्ट 99 में आपका C होगा ठीक है? Question है मारा? 100 Excel सीट में फश्ट रो और फश्ट कॉलम को हमेशा देखते रहने यहां तक कि जब आप सीट के अंत में स्कॉल कर रहे हों क्या करना होगा? Fresh Row, Threes, Column Option का उप्योग Threes, Row और Threes, Column Option का उप्योग 100 में आपका D होगा 101 Worksheet का Default हो Header इन मैंसी कोई नहीं है 101 में आपका E होगा चलते हैं तो 102 Question की तरफ क्या है 102 Document में Picture या पर Text जोड़ने यह रखने के लिए प्रेव होता है Insert 102 में आपका P होगा 103 एक Excel Worksheet का नाम बदलने के लिए Worksheet टेप पर डबल क्लिक करें और यह नया नाम टाइप करें 103 में आपका E होगा 4 Worksheet का Basic Unit किसमें आप Scale में data इंटर करते हैं 105 Word Document में एक paragraph को एक स्थान से दूसरे स्थान में ले जाने के लिए निमली कितमे से किसका प्रियूक किया जाना चाहिए Cut & Paste 105 में आपका B होगा 105 में क्या होगा B 106 Page पर कितने margin होते हैं 4 कौन-कौन से Top, Bottom, Right, Left 106 में आपका B होगा 107 Excel में दो सेलों को एक सेल में मिलाने के परीचालन को कहते हैं Merge Cells 107 में आपका B होगा 108 Document में सब दे को डूणने और सही करने के लिए उपयोग करता कमांडों का प्रियोग कर सकता है File इवं Replace 8 में आपका क्या होगा C 9 MS Outlook क्या है Personal Information Manager Email Communication Software तो इसमें आपका होगा D यानि की B और C Option दोनों से 10 निम्लिकित में से Email Client कौन सा है निम्लिकित में से Email Client कौन सा है Microsoft Outlook 110 में आपका B होगा 111 MS Outlook में की सुविधा उपलपत है Note Making with Journal इसमें होगा आपका B, O, C यानि की D Option सही होगा 111 में D तो यह था आपका 9 वा टेस्ट कौन सा? 9 वा टेस्ट अंगली क्लास में हम लोग बात करेंगे 10 पे टेस्ट वी वारे में ठीक है? नमस्कर दोस्तों तो हम लोग बात कर रहे थे Computer सामान ग्यान के Mock टेस्ट लगा रहे हैं Computer GK तो इसमें अभी तक हम लोग 9 टेस्ट आपके खतम कर चुके हैं यह आपका 10 वा टेस्ट है कौन सा? 10 वा टेस्ट है तो याद रखिए आगर आप लोगोंने Computer सामान ग्यान को Detail के साथ नहीं बढ़ा है तो हम लोगोंने आपका Computer सामान ग्यान को बहुत अच्छे से कवर किया हुए तो आप लोग Complete Computer Classes के नाम से जो आपकी Play List सूची है उसमें आपके 15 चेप्टर के करीब पढ़ाए गए हैं उन चेप्टरों को देख लीजे पिलस इन मॉक टेस्टों को लगा लीजे इतना कवर करने के बाद आपका कोई भी Questions गलत नहीं होगा फिर चाहे वो लेकित रूम में आए फिर चाहे ऑबजेक्ट रूम में और हाँ एक जानकारी होद देदें आप लोगों को कि कई लोग Gmail पर SMS कर रहे हैं Facebook पेज़ पर भी कि जो आपका IES PCS Test Series चल रही थी वो कुछ दिनों से बंद है इसलिए बंद है क्योंकि मुझे लगा कि कई लोग बोल रहे थे कि उनका MP का TAT जो वंडे एकजाम है तो कंप्यूटर और MPJK को कवर करना था तो अंग्ले संडे से मतलब अंग्ले संडे से हम लोग उस Test Series को भी शुरू कर देंगे तो संडे तक का इंतजार करिए तो दसबे Test का हम लोग पहला Questions देखते हैं क्या है पहला Question हमारा Database में Data को Input करने के लिए प्रयोग में आने वाली यूपतिया है Database को Database में Data को Input करने के लिए प्रयोग में आने वाली यूपतिया है Mouse Keyboard Touch Screen Mouse Keyboard Touch Screen Input का अर्थ यहां आप लोग इस तरह से समझ लिए जो हम किसी को देते हैं वही Input हो सकता है जिस तरह से हम Mobile में कुछ सेर्ज करना होता है तो हम Input देते हैं मतलब कुछ लिखते हैं उसमें वही Input हो गया जो हमें काम का चीज उपलब्द होती है वह Output होता है इसलिए बोजदाओं कि वह सामान क्यान की सभी लेक्चर आप लोग देख लें जिसमें आपका Base Clear हो जाएगा और आप कोई भी Questions आता है तो समझने की और Solve करने की इस्तिति में आप लोग होंगे दूसरा Question मरा किसी DBA की क्या जिम्मेदारी होती है किसी DBA की क्या जिम्मेदारी होती है किसी DBA को Develop करना और Maintain करना सही है DBA को Develop करना यह भी सही है तो इसमें आपका D होगा A और C दोनों दूसरे में क्या होगा D तीसरा Question है हमारा database सार्णियों से मिलकर बना होता है तथा सार्णियों पंक्तियों जिन्हें कहते हैं तथा सार्णियों जिन्हें कहते हैं से मिलकर बनी होती है इसमें Record Field क्या होगा आपका तीसरे में B database सार्णियों से मिलकर बना होता है तथा सार्णियों पंक्तियों जिन्हें हम लोग Record कहते हैं तथा इस्थम जन्हें हम लोग फील कहते हैं से मिलकर बनी होती है तीसरे में आपका भी होगा कि चलते हैं कुश्चन नंबर्स चार की तरह कि क्या है चार हमारा चार कुश्चन निमलिकित में से कौन्सा क्रम डेटा एलिमेंट्स को उनके आकार के आरोही क्रम में दर्स आता है कैरेक्टर फिल्ड रेकॉर्ड फाइल डेटाबेस चार में क्या होगा आपका सी पाँच किसी डेटाबेस में पंक्ती का दूसरा नाम क्या है किसी डेटाबेस में पंक्ती का दूसरा नाम क्या है रेकॉर्ड क्या होगा आपका पांच में ए चल दें कुश्चन नमबर चटवे निम्न में कौन एक डेटावेस में एकल एंटिटी जैसे की बेक्ति इस्थान या बस्तु आदी के बारे में सूचना संगीत करता है रेकॉर्ड चटवे में आपका सी होगा साथवा एक एक प्रोग्राम जिसका इंटरफेस उप्रिव करता के लिए डी बी एमेस में जन्दा अन्कूल होता है कहलाता है क्या कहलाता है फॉर्म साथ में आपका डी होगा ठीक है आठ एक डेटाबेस में एक रेकॉर्ड के बारे में सूचना की सबसे छोटी काई को कहा जाता है क्या कहते हैं फील्ड आठ में क्या होगा वी नो किसी एंटिटी रिलेशन्सिप डायग्राम में किसी विद्ध्यार्थी का नाम तथा पता क्या माना जाएगा एट्रिब्यूट नो में आपका सी होगा नो में क्या होगा सी क्यूश्यन है मारा दस का आर्थ है कि डेटावेस में संगेत डेटा बिलकुल सही और विस्तसुनी है डाटा इंटरग्रेटी डाटा इंटरग्रेटी का आर्थ है कि डेटावेस में संगेत डेटा बिलकुल सही और विस्तसुनी है यानि कि 10 में आपका B होगा 11 इन में से कौन सा डेटा भी इसका अब अब नहीं है इन में से डेटा भी इसका अब अब नहीं है साइंडी है आपका क्वेरी है पॉर्मनेल रिपोर्ट है ट्यूपल नहीं है क्या है ट्यूपल नहीं है तो इसमें होगा आपका 11 में यह उप्सन सही होगा चलते हैं कुछिजन नंबर बारे की तरह डेटा रिलेशन्सिप सेमें सेमेंटिक्स और कंटेंट्स का बर्डन करने के लिए फिर्यों किया जाने बाले टूल को कहते हैं कि डेटा मॉड्रूल क्या कहते हैं डेटा मॉडल सी ऑप्सन बारे में आपका सही होगा तेरह कि डॉक्टर ई एप कोड ने नियमों का पिती ने दित किया जिसका पालन एक डेटाबेस द्वारा किया जाना चाहिए अगर यह सही माइने में रिलेशन्स माना जाता है बारे कितने बारे नियमों का तेरह में आपका सी होगा चौदे डेटा की समपूर्टा की समस्याओं के लिए एक कारण है डेटा की उपलब्दिता की कमी चौदे में आपका ए होगा पंद्रे डेटा की दुहराओं को डेटा की आश्थिरता को निर्भरता को डेटा के आनाधी कर्ट उप्यों को कम करने के लिए समाधान पिदान करता है डीबी एम एस पंद्रे में क्या होगा ए ओप्सन बिलकुल सही होगा आपका 16 डेटावेस सूचना को मैं संगीत करती है डेटावेस सूचना को पंक्तियां और स्थम्ब में संगीत करती है 16 में क्या होगा ए ओप्सन बिलकुल सही है 17 निम्न में से कौन सा CD सॉरी निम्न में से कौन सा DVMS सॉप्ट्वियर नहीं है डेटावेस 2000 क्या होगा 17 में E 18 एक रेकॉर्ड का एक बिसेश फील्ड जो पित एक रेकॉर्ड को बिसेश्ट रूप से पहच्चान दिलाता है की फिल्ड 18 में क्या होगा A option 19 सम्मदित फाइल्स का समूग कहलाता है सम्मदित फाइल्स का समूग कहलाता है डेटावेस क्या होगा 19 में होगा आपका C 20 क्या है 20 रिलेशनल मॉडल में को काडि काडिनेलिटी कहते हैं ट्यूपल्स की कुल संख्या 20 में क्या होगा A option बिल्कुल सही होगा 21 ER डाइग्राम को पिदर्शित करने का ग्राफिकल तरीका है entity, clauses और उनका आपस में सम्मद्द 21 में क्या होगा आपका C 22 क्या है 22 question database की सरजना की रूम में देखी जा सकती है database की सरजना तीन स्तरों की रूम में देखी जा सकती है 22 में आपका C होगा Question है आपका 23 एक data item की संख्याण के लिए की आवस्षत्ता होती है database की Question number 23 में आपका क्या होगा? C 24 एक computer उपियोग करने देने से पहले username और password की जाज करता है Database के 24 में आपका D होगा 25 Entity Set जिसमें primary की बनाने के लिए परयाब field नहीं होता है कहलाता है Beak Entity Set 25 में आपका B होगा 25 में क्या होगा? B 26 ER डाइग्राम में attributes के द्वारां पिदसित किये जाते हैं क्या होगा? 26 में आपका C होगा 25 में आपका B था 26 में आपका C है 27 ER डाइग्राम में एक Entity को के द्वारां दर्शाय जाता है तो यह आपका आयताकार box 27 में आपका A होगा 27 में क्या होगा? A option सही होगा अंगला question है हमारा 28 डेटावेस की एक की का एक अवैद पिकार है डेटावेस की का एक अवैद पिकार है Structured Primary Key 28 में क्या होगा आपका? A 29 एक फाइल की प्राइमरी की होती है जो दूसरी फाइल में भी उपस्तित होती है Foreign Key 29 में आपका C 29 में क्या होगा? C option सही होगा 30 Key जिसका प्रियोग दो साइनियों की भी सम्मंद को प्रिदर्सित करने के लिए किया जाता है कहलाती है क्या कहलाती है? Foreign Key 30 में आपका? C 31 ER और डाइग्रम में रिलेशनल से रिलेशन्सिप टाइप को द्वारां प्रिदर्सित किया जाता है Diamond Walks द्वारां 31 में क्या होगा आपका? D 32 DBMS प्राप्द करने में मदद करता है Data Independence और Data का केंदरी करनों इसमें आपका D होगा AB दोनों सही है 32 में क्या होगा? D अंगला कुष्चेन है हमारा? 33 Relational Database में एक Data Structure जो एक बिशय की बारे में सभी सुचनाओ को पंक्तियों तथा इस्थम की रूम में विवस्थित करता है Sardine 33 में क्या है आपका? D 34 समय समय पर किसी फाइल में Data को जोड़ना Data को बदलना या Data को मिटाना फाइल का कहलाता है क्या कहलाता है? Updateion 34 में आपका A होगा 34 में क्या होगा? A Option बिलकुल सही है 35 Database प्रवंदन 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 का लाब है Data की एकी क्रेथ होता है और कई प्रोग्राम द्वारा त्रयोग की आजा सकता है 35 में आपका C होगा चलते हैं question number अंगला 36 वह यह भासा जो database objects की विसेश्था विसेश्थाओं को परिवासित करता है कहलाती है ddl क्या कहलाती है ddl 36 में आपका b होगा 37 dbms का पूरा नाम क्या है dbms का पूरा नाम क्या है इसमें database management system एक पूरा हमने लोगों ने complete आपका lecture नी फुल पॉमों से बनाए हुआ है कि dbms का क्या पूरा नाम है cpu का पूरा नाम क्या है इनी से संबंदित आपका पूरा एक chapter बना हुआ है और याद रखिए इस तरह के questions आपकी बहुत पूचे जाते हैं तो आप वहां जाकर अच्छे से पढ़ लें तो यह हमारा क्या है अड़तीज क्या है अड़तीज वह है database जो common field से जुड़े जुड़ी टेबलों को रखता है कि रिलेशनल डेटावेस अड़तीज में क्या होगा आपका सी 49 सेट कॉंसेप्ट कहां इस्तेमाल किया जाता है सेट कॉंसेप्ट कहां इस्तेमाल किया जाता है रिलेशनल मॉडल में 49 में आपका सी 40, इन में से डेटा का कौन सा चरित है जो डेटाबेस में होता है सुतंत, सुरक्षित, आधान, पिदान, A सभी क्या होगा इसमें? D होगा, 40 में क्या होगा? D, A सभी चलते हैं question number 41 की तरफ किसी सायने में केबल एक ही, एक ही, एक हो सकती है क्या हो सकती है? primary की किसी सायने में केबल एक primary की हो सकती है, 41 में आपका यह है 42, ER data model किसके द्वारा दिया गया था? डॉक्टर एडगार, एगर F code, C option सही है question number 43, DML क्या है? DML क्या है? data, manipulation, language, क्या होगा? B option सही होगा 43 में क्या होगा? B चलते हैं 44 की तरफ डेटावेश के क्या नुक्सान है? यह अधिक खर्चीला है 44 में आपका D है 45, इन में से किस की के जरिये, किसी सायनी में, किसी पंक्ती को खोजा जा सकता है primary की, alternative की, candidate की, A सभी 45 में क्या होगा आपका? D 46, database में attribute क्या होता है? स्थम्ब 46 में क्या होगा आपका? A चलते हैं question number 47 की तरह निम्ण में से कौन सा अबजेक्ट, print out के format में होता है? Report 47 में आपका? D 48, किसी query के उत्तर में, जो सूचना है, या record निकाले जाते हैं, उसे उस query का कहते हैं, क्या कहते हैं? Dynaset 48 में आपका? B 49, database में data को ब्यक्च के रूम में, nodes के, nodes के माद्यम से विवस्थित किया जाता है? Hierarchal database में, data को ब्यक्च के रूम में, nodes के, माद्यम से विवस्थित किया जाता है, 49 में क्या होगा आपका? B option, सही होगा Question है मारा? 50 Database के architecture के, किस इस्तर में, database की पूर्ण सरचना होती है? तो 50 में क्या होगा? B, 24 संबंदी इस्तर 50 में आपका P होगा? तो चलिए यह था आपका दसवा test अंगली क्लास में हम लोग आपका ग्यारवा test तेखेंगी हम लोग हेलो दोस्तों तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे computer सामान ग्यान के objective questions यानि की computer gk का mock test solve कर रहे थे हम लोग तो अभी तक हम लोग 10 test आपके कतम कर चुके हैं यह आपका 11 वा test है तो आप पहले computer सामान ग्यान को अच्छे से पढ़ लीजिए उसके पाद mock test देखिए जिससे आपको अपनी छमता का भी पता चलेगा और पता चलेगा कि किस तरह से questions बनते हैं आपके और हमारी तरब से भी आपका computer सामान ग्यान बहुत ही सर्ल सब्दों में cover किया गया है तो complete computer classes के नाम से आपकी जो playlist सुझी है उसमें आपका 15 chapter खतम किये गया और plus mock test अगर यह दोनों आप लोग cover कर लेते हैं तो आपका computer से संबंदित कोई भी questions नहीं चूटेगा आप सभी questions solve करने की इस्तिती में होंगे फिर चाहे आपका question objective में आए फिर चाहे वह लेकित रूप में हो ठीक है तो देख लिए इसमें हम लोग पहला questions देखते हैं उस device को क्या कहते है उस device को क्या कहते है जो cable के प्रियोग के बिना network से connect कर देती है उस device को क्या कहते है जो cable के प्रियोग के बिना network से connect कर देती है तो इसे कहते है wireless यानि कि इसमें बायर का कोई काम नहीं होता है wireless लेस तो कुष्चिय नम्मर एक में आपका बी है दूसरा है हमारा कुष्चिय है कार्याल है ओफिस लेंड जो भोगलोई की तोर पर बड़े प्रमाने पर बिखरी हुए है उनको कार्पूरेट की प्रयोग से जोड़ा जा सकता है बैन वर्ल्ड एरिया नेटवर्ग तो इसमें क्या होगा डी याद रखिए इस तरह कि जो भी आपके सॉट फॉर्म होती है यह अधिकतर परिक्षा में पूंची जाती है तो उन लेक्चरों में हम लोगों ने एक स्पेसल आपका लेक्चर सॉट फॉर्म उनके फॉल फॉर्म क्या होते हैं उन्हीं की बारे में बताया गया है तो उने जाकर भी देख लें ठीकर तो कुष्चन नमर दूसरे में आपका डी होगा चलते हैं कुष्चन नमर तीन की तरब नेमों का एक सेट है प्रोटोकॉल नेमों का एक सेट है कुश्चन नमर तीन में आपका E-Option बिल्कुछ सही है चार टर्मीनल क्या है? टर्मीनल क्या है? वह बिंदू जिस पर डेटा कम्प्यूटर में फिर्वेश करता है या निकलता है क्या होता है? टर्मीनल होता है तो कुश्चन नमर चार में भी आपका B होगा चार में क्या होगा? B कुश्चन है हमारा पांच क्या है? कम्प्यूटर में दो यादिक कम्प्यूटर और अन्य डिवाइसेज होते हैं जो data और program share करने के लिए connect होते हैं तो 5 में आपका network हुआ computer network में दो यादि computer और un devices होते हैं जो data और program share करने के लिए connected होते हैं तो 5 में क्या होगा आपका ? A Question number 5 में आपका A होगा पर हमारा चटवा question Local area network land में निमन में से किस मत का प्रयोग नहीं किया जाता है तो question number 6 में आपका B modem का क्या होगा ? 6 में आपका B option सही होगा साथ question उस network topology का क्या नाम है ? जिसमें पिते एक संभावी नोड में दूई देशी है कड़ियों है तो यह आपकी मैस साथ में क्या होगा ? D, मैस Question है मारा आठवा क्या है ? लेन का किसका लगू रूप है ? लेन किसका लगू रूप है ? लोकल एरिया ? नेटवर्क का फिर से बता देता हूँ इस तरह की questions आपकी बहुत पूँचे जाते हैं तो अच्छे से कवर कर लेने सॉटपॉन को और ना पूँचे जाते हैं फिर भी आपको इतना दुडमालू होना चाहिए knowledge के लिए कि कहीं land लिखा जाता है कहीं when तो इसका मतलब क्या होता है ? computer का मतलब क्या होता है ? तो इसमें क्या होगा ? d no question personal computer बनाने के लिए साथ connect किये जा सकते हैं network personal computer बनाने के लिए साथ connect किये जा सकते हैं network ठीगा ? d option सही होगा 10 एक central computer जो computer से pc workstation और अन्य computer के लिए data और प्रोग्रामों के संगरे को hold करता है server 10 में क्या होगा ? d 11 क्या है ? किसी typical network में सबसी मत्पूर या सकती चाली computer कौन सा है ? network server 11 में आपका d 12 एक बहुत ही सीमित भोगोलिक चित सामानता एक ही विल्डिंग में personal computer को typically connect करता है LAN local area network 12 में आपका A 13 LAN से जोड़े computer सकते हैं information और या peripheral equipment तो इसमें क्या होगा ? 13 में ? B ठीक है ? question number 13 में आपका B option विल्कुल सही है 14 निम्नमें से किसका संदर छोटे एकल site network से है ? तो इसमें आपका LAN 14 में क्या होगा आपका ? A ठीक है ? question है मारा 15 क्या है question ? computer network में कौन से पिकार का संसाधन सामनता CR किया जाता है ? computer network में कौन से पिकार का संसाधन सामनता CR किया जाता है ? pen penters penters क्या होगा 15 में ? A question है मारा सूले ? उस network का नाम क्या है ? जो केवल ? college परिस्तर तक सीमित होता है ? सूले में आपका local area network होगा land सूले में C 17 network में bridge का क्या रहे ? क्या का है ? दो यादिक network को आपस में जुड़ना सत्रे में आपका B question है 18 पूरता अंतर से योजित network सन इस्तिती के लिए एक अन नाम है ? क्या है ? mass 18 18 18 19 network में computer को जोडने की भोगोलिक विवस्ता कहलाती है ? network में computer को जोडने की भोगोलिक विवस्ता कहलाती है ? यह आपकी 19 में होगा आपका topology 19 में A 20 क्या है 20 ? हाव network से संबंदी थे star network से संबंदी थे हाव star network से संबंदी थे बीच में आपका C 21 OSI की किस परत में packet filtering firewall होता है ? application layer में 21 में आपका A होगा application layer Question है हमारा 20 इस नेमने में से कौन सा एक छोटा single site network है ? तो याद रखना A है आपका land 22 में क्या होगा आपका ? A हंगला है हमारा Question 23 Щूचना share करने के लिए सूचना share करने के लिए एक दूसरे से connected 2 या 2 से अधिक computerों से बनता है Network सूचना share करने के लिए 2 या 2 से अधिक computerों से network बनता है Q23 में आपका A होगा, ठीक है, 24, Servers computer हैं, जो से connected दूसरे computer को resources provide करते हैं, तो इसमें network होगा, 24 में क्या होगा आपका, A option बिल्कुल सही होगा, इसमें, 25, hardware और software का एक combination है, जो computer device के बीच सूचना के, आधान प्यदान की सुविधा प्यदान करता है, network, 25 में क्या होगा, A, ठीक है, 26 है हमारा question, क्या है, typical network, मैं सबसे महत्पूर या सकती साली, computer कौन सा है, तो इसमें आपका network, network, server, 26 में आपका C है, रहा है, आपका 37, sorry 27, क्या है, 26 के बाद 27, टॉपोलोजी में network, component एक ही केबल से connect किये जाते है, बस, बस टॉपोलोजी में network, component एक ही केबल से connect किये जासते हैं, 27 में आपका C, फरे आपका 28, P2P, एक application architecture है, distributed, 28 में क्या होगा आपका, B, 28 में B, फरे आपका 29, समान प्रोटोकॉल वाले network को जोडने के लिए, निम्न में से किसका प्रयोग किया जाता है, समान प्रोटोकॉल वाले network को जोडने के लिए, निम्न में से किसका प्रयोग किया जाता है, कि ब्रिज्ज का कि क्या होगा इसमें बी 29 में आपका बी तीस है आपका कुछ्छन कंप्यूटर और फॉन के बीच की बिर्णता का मिलान करने बाली डिवाइस कौन सी है मॉडम क्या है मॉडम तीस में क्या हुआ इक तीस किसी नेटवर्ट का ब्रेंड विट है किसी नेटवर्ट का ब्रेंड विट है बेंड विट क्या है डेटा ट्रांस्फर रेट 31 में आपका ए होगा 32 ऐसी तक्नीक जिसका प्रेयोग सिंगल लाइन पर एक से अधिक कॉल्स डेटा भेजने के लिए किया जाता है मल्टी प्लेक्सिंग 32 में क्या होगा आपका ए ठीक है कुश्यन हमारा 33 टेलिफॉन ब्रोड कास्ट किस पेकार की ट्रांस मिशन का उधारन है तो यह है आपका हाफ डुपलेक्स 33 में आपका बी होगा 33 में क्या होगा बी 34 कुश्यन है हमारा क्या है 34 बैंक को त्वारा उपलग देकर आई गई ए टी एम की सुगदा किस नेटवर्किंग का उधारन है ब्यापक चेत्रिय नेटवर्किंग 34 में आपका क्या होगा बी 34 में बी 35 निम्नामकित मैंसे कौन समान समूका नहीं है एपल ट्रॉक क्या होगा इसमें बी 35 में आपका बी कुष्यन है हमारा अंगला 36 हॉप डुपलेक्स है संचार की एक बिदी 36 में आपका ए 37 ओ एस आई का प्रियोग किया जाता है ओ एस आई का प्रियोग किया जाता है ओपन सिस्टम इंटर कनेक्शन के लिए 37 में आपका ए कुष्यन है हमारा 38 राउटर को कहते हैं राउटर को कहते हैं नेटवर्क डिवाईस 38 में आपका ए 49 दो आसमाल लेंड नेटवर्क को जोडने के लिए किस पर उपकार्ण का प्रियोग होता है गेटवे 49 में आपका C 40 दो नेटवर्क के बीच संपर्क के लिए एजेंट का कार्य करती है नेटवर्क लेयर 40 में आपका A 40 में A option सही है 41 टेलीफॉन लाइनों में प्रियोक्त होने वाला नेटवर्क है टेलीफॉन लाइनों में प्रियोक्त होने वाला नेटवर्क है बेन वर्ड एरिया नेटवर्ड एक्तालीस में ए तो यह था आपका ग्यारवा टेस्ट मॉक टेस्ट अंगली क्लास में लोग बारवा आपका टेस्ट देखेंगे नमस्कार दोस्तों तो हम लोग बात कर रहे थे कंप्यूटर सामान गयांके कुछ मात्मूर क्वेश्चन और उनके आंसर्स कंप्यूटर जी के मौक टेस्ट सॉल्ल कर रहे हैं तो इस तरह के हम लोग 11 टेस्ट आपके पहली खतम कर चुके हैं या का 12 वर टेस्ट है याद रखिए अगर आप लोगोंने कंप्यूटर सामान गयान को अच्छे से नहीं बढ़ा है डैल के साथ तो हम लोगों ने आपका cover किया हुगा है computer सामान ग्यान पूरा तो complete computer classes के नाम से आपकी playlist सूची है उसमें जाकर देख लें इतना याद रखी है अगर आप लोग उन चैप्टरों को plus जो हम लोग mock test solve कर रहे हैं इन्हें cover कर लेते हैं तो आप सभी एक्जामों में questions solve करने की इस्तितिय में पहुच जाएंगे आपसे कोई भी questions नहीं चूटेगा ठीव तो चलिए पहला हम लोग 12 वी टेक्ष्ट का पहला questions देखते हैं नेटवर्कों के नेटवर्क को कहा जाता है इंटरनेट एक में क्या होगा डी दूसरा question किसी ब्यक्ति को इमेल द्वारा मेल भेजने के लिए प्राप्त करता कि किस जानकारी का होना अती आवसक है इमेल एड्रेस का अगर आपके पास दूसरे की इमेल है सामने वाली की तभी तो आप लोग SMS भेज सकते हैं उसके बाद आपको कुछ और जरूरत नहीं पड़ती है इमेल है आप उ अनेक्चिक यानि की एक्छा की बिरुद्ध प्राप्त किये गए इमेल को कहते हैं जंक इमेल इस तरह की questions आपकी बहुत पूचे जाते हैं वंडे एकजाम में ठीक तो अनेक्चिक एक्छा की बिरुद्ध प्राप्त किये गए इमेल को क्या कहते हैं जंक इमेल तीसरे में आपका क्या होगा e question 4 किसी को email भेजना एक पेकार से है किसी को email भेजना एक पेकार से आपका किसी को पत्त लिखने जैसा है चार में आपका a पांच क्या है पांच वह गोपनिय कोड जो किसी प्रोग्राम को एक्सिस करने की अनुमती पिदान करता है वह पासवर्ड वह गोपनिय कोड जो किसी प्रोग्राम को एक्सिस करने की अनुमती पिदान करता है आपका पासवर्ड होता है टीक है पासवर्ड आपको तभी डालते हैं आपकी सिकॉर्टी रखने के लिए कि आपके जो भी डाटा है उस पर दूसरे का हस्तचेप ना हो छटवा कुश्य है इमेल एड्रेस में दो भाग होते हैं पहला आपका यूजर नेम और दूसरा आपका दूसरे भाग से अड्दारेट के द्वारा अलग रहता है तो इसमें दूसरा भाग होता है क्या होता है डॉमैन emp इमेल एड्रेस में दो भाग होते हैं पहला भाग आपका यूजर नेम होता है जैसे आप ले लिजए computer.gmail.com computer.gmail.com तो computer क्या हो गए आपका username और add the rate की बाद जो है आपका gmail.com यह आपका domain name हो गए तो इसमें D है छटवे में साथवा इंटरनेट पर प्युक्त होने वाला मानक प्रोटोकॉल है TCP या फिर IB साथ में आपका a आठ किसी website के पहले पिदर्सित होने वाले page को कहते हैं जैसे ही आप किसी website पर page को खुलते हैं तो उसी जो सामने में पिदर्सित होता है उसी क्या कहते है home page आठ में आपका c नो नेम लिखित में से कौन सा कम्यूनिकेशन प्रोटोकॉल पिते कम्प्यूटर के लिए मानक सेट करता है जो की बेवादा दे सूचनाओं को एक्सेस करती है तो यह आपकी http नौ में क्या होगा आपका c नौ में c दस नौ में आपका c है दस गूगल याहू msn नेटिस्केप नेविगेटर इत्यादी वेबसाइट है सर्च इंजन है क्या है सर्च इंजन है मतलब इस पर आप जाकर अपनी जो भी इंपुट डालना होता है डाल सकते हैं और इंसे हमें आउटपुट मिल सकता है यानि कि हम अपने क्वेश्चन सर्च कर सकते हैं पर ठीक है जो आपकी जानकर है 11 वेबसाइट एड्रेस का एक यूनिक नाम है जो बेब पर विशिष्ट को पहचानने के काम में आता है लिंक को 11 में आपका ए 12 किसी भी सेक्षडिक संस्थान को सामान रूप से दरसाने के लिए निमलिकित में से कौन सा डॉमेंड नेम यूक्त प्रियूक्त होता है .edu .edu 12 में आपका D 13 इंटरनेट एक्सेस करने के लिए इलेक्टोनिक एनालोग संकेतों को डिजीटल में परिवर्थित करना है तथा डिजीटल संकेतों को एनालोग संकेतों में पुनहा बदलने की विक्रिया को कहते है तेरह में आपका C होगा modulation या फिर demodulation तेरह में क्या होगा C एक बार फिर से सुन लिजे कुश्चन को इंटरनेट एक्सेस करने के लिए इलेक्टोनिक एनालोग संकेतों को डिजीटल में परिवर्थित करने तथा डिजीटल संकेतों को एनालोग संकेतों में पुनहा बदलने की विक्रिया को आपका modulation या पर demodulation कहते हैं ठीक है तेरह में आपका C 14 बेब बिराउजर में अंकित बेब बिराउजर में अंकित होने वाले बेब एड्रेस को आगे IP एड्रेस में अनुवादित कर लिया जाता है यह एक कारी किया जाता है डॉमेन नेम सिस्टम द्वारा चौदय में आपका D होगा पंद्रए मोडियूलेशन वर दी मोडियूलेशन के लिए प्रयोग होने बाला उपकरण है मोडम पंद्रह में आपका D होगा सोले वाइफाई का पूरा नाम है वाइफाई का पूरा नाम है वाइलेश फैडिलिटी सोले में आपका B याद रखिये जो भी इस तरह की सौट पॉर्म है उनके पूरे नाम है उनके लिए हम लोगों ने एक अलग से आपका चैप्टर पूरा इसी पराधारी कवर किया हुए तो यह भी आपका कंप्लीट कंप्यूटर किलासेस के नाम से जो आपकी सूची है फिलिष्ट उसी में डला हुआ है तो सोले में भी आपका B होगा सत्रे यूजर नेम बाउस के बाद डॉमेन नेम निमने में से क्या दर्साता है इमेल एड्रेस सत्रे में आपका D किसी भी बेवसाइड या बेव पेज को इंटरनेट पर पबलिष या उपलब्द कराने को कहते हैं बेव होस्टिंग 18 में आपका D होगा 19 इसके माध्यम से आप इमेल कहीं से भी एफसेस कर सकते हैं यह है क्या है बेव मेल इंटरनेट 19 में आपका B है अंगला है हमारा कुश्चन 20 URL क्या है किसी भी डॉकुमेंट या पेज का www पर एड्रेस वर्लड वब वर्लड बेब पेज वर्लड बाइड बेब ठीका www 20 में आपका D है एक्कीस क्वेश्चन क्या एक्कीस 21 क्वेश्चन है हमारा को एक्सिल केवल के माद्यम से इंट्रेनेट की सुविधा को उपलब्द कराने की पिक्रिया के लिए प्रेयो होता है केवल मॉडम 21 में आपका D 22 इस तक्नीक के माद्यम से विद्धूती है संकेतों के रोप से डेटा को पिकासी है रोप में परिवर्तित कर सूचना को संचारित किया जाता है यह है क्या है फाइवर ओप्टिक 22 में क्या होगा आपका D 22 में आपका D 23 23 क्या है सर्च इंजन पर सर्च किये गए तत्तों के आधार पर जो बेपेच खुलकर आता है इसे जिप जिस पत से संबोधित किया जाता है वह है हिट 23 में क्या होगा आपका B 24 24 होट मेल मेल से इवा किस कंपनी द्वारा वह एत्मार में संचालित किया जा रहा है तो यह आपकी Microsoft द्वारा 24 में आपका C है 25 निम्न मैं से ये internet पर विवस्तिस संचार का माध्यम नहीं है चैट आपका है, intent, instant messaging भी है, इसमें होगा 25 में आपका, C, inista sols, electronic mail भी इसका, internet पर व्यक्ति के संचार का माद्य में, लेकिन C होगा इसमें, 25 में आपका, C, 26, यह protocol IP आधारित networks पर दोनी को वितरित कर संचारितु प्रेयोग में लाया जाता है, 26, BOIP, क्या है, 26 में, BOIP, 27, यदि पेशक भेजे जाने बाले, इमेल को, bold, italic, इत्यादी टेक्स्ट में परिवर्थित करना, चाहे तो आए, निम्न में से, क्या आप, निम्न में से परियोग करेगा, रिच, टेक्स्ट, 27 में आपका, A, चलिए, कुश्चन है, हमारा 28, यह बेब ब्राउजर टेक्स्ट, तथा ग्राफिक्स दोनों को सपोर्ट करता है, ग्राफिकल बेब ब्राउजर, ग्राफिकल बेब ब्राउजर, बेब ब्राउजर टेक्स्ट और ग्राफिक्स दोनों को सपोर्ट करता है, 28 में आपका B 29 App TP का पूर्ण रूप है App TP का पूर्ण रूप है File Transfer Protocol 29 में आपका D होगा 30 Internet पर समान या बस्तूँ के Lenden की पिक्रिया को कहते है E-commerce क्या कहते है E-commerce E-option सही होगा Internet पर समान या बस्तूँ की Lenden की पिक्रिया को E-commerce कहते है 31 इस प्रोटोकॉल का प्रियो Handheld डिवाईसों पर Internet को एक्सेस करने में होता है W-A-P क्या होगा D आपका सही होगा 31 32 ने मिल कितमे से URL में किस पेरामीटर का होना आवस्तक है इसमें आपका प्रोटोकॉल आइडेंटिफायर www वाइल्ड वाइड बेव और अदुतिये डॉमेंड नेब E-Option इसमें सही है Question है हमारा 33 Internet द्वारा किसी भी सर्विस के लिए आरक्षन करना है E-Reservation 33 में क्या होगा आपका D 34 एक कूकी एक कूकी उपयो करता की बेब गतिविदियों के बारे में सभी जानकारी संगेत करता है तो 34 में आपका A होगा एक कूकी उपयो करता की बेब गतिविदियों के बारे में सभी जानकारिया संगेत करता है 34 में आपका A फिर आपका 35 क्या है Telnet आधारीत computer protocol है Text 35 में आपका B होगा 36 इंटरनेट को बनाए गया इंटरनेट को बनाए गया 1950 की दसक में 36 में आपका A 37 अधिकतर बेप पेज इस भासा को आधार बना करी निर्मित किये जाते हैं अधिकतर बेप पेज इस भासा को आधार बना करी निर्मित किये जाते हैं HTML को हाइपर टेक्स्ट मारे कब लेंगे लेंगे लेंगवेज दी आप्शन 37 में आपका सही है 38 एक बार आप लोग उस फॉल फॉर्म वाले जो भी आपकी सॉर्ट कट हैं सॉर्ट कर फॉर्म फॉल फॉर्म उसे जाकर देख लें क्योंकि वो हमारे देने चर्या में भी देने कुफियों में कई ऐसे सब्दा आ जाते हैं जिनका फॉल फॉल में पता नहीं होता है हम हड़वर आ जाते हैं तो यह जाकर एक बार देख लें ठीक अर्टीस निम्र में ऐसे कौन सा डॉमेंड लावान भी व्यापार में प्रियोग किया जाता है अर्टीस इसमें होगा डॉट कॉम अर्टीस में क्या होगा आपका ए उन्तालीस बर्तमान में भारत में नंबर एक सोसल नेटवरेकिंग वेपसाइट फेस्बुक की फेस्बुक जुआ है इसके खोज करता थे फेस्बुक की खोज करता कौन थे मार्क जुकरवर्ग उन्तालीस में आपका ए उन्तालीस में क्या है ए चालीस उपलब्द संसादनों को मल्टी मीडिया इंटरफेस पिदान करने वाली इंटरनेट सेबा है इंटरनेट सेबा है वर्ड वाइड बेब चालीस में आपका ए होगा चालीस में क्या होगा ए सही फरे आपका एकतालीस क्या है होट मेल इमेल सेबा को ने बनाया जिसे बाद में माइक्रोसॉप्ट कंप्रीनी ने खड़ीद लिया है तो 41 में आपका सवीर भाठिया ने बनाया था किसने सवीर भाठिया और इसे बाद में माइक्रोसॉप्ट ने खरीद लिया तो 41 में आपका ए है 42 यदि ए कॉमर्श के दिए प्रेयोक्त होता है तो एम कॉमर्श है कि मोबाइल कॉमर्स 42 में आपका सी तैंतालीस है एच्टी एमल में टेक्स जिसमें कीवर्ड होते हैं से ग्रे होते हैं एंगूलर बैकेट से इस तरह से तैंतालीस में आपका भी है इस प्रोटोकॉल के अंतरगत कम्पीटर को इंटरनेट से सीधे जोड़ा जाता है 22 में एक डाइल अकाउंट बामोडेम की आवसकता पड़ती है .2. प्रोटोकॉल में, P2P प्रोटोकॉल में, 64 में आपका C पैंतालीस इंटरनेट पर बिना किसी सेंटर्ल सर्वर के किसी विसेय पर विचारों के आदानपिदान करने के लिए परयोक्त प्रोटोकॉल को कहते हैं यू एन सोरी यू एस इनेट यूजनेट 45 में आपका E सही है 46 Mobile Commerce का अच्छा विवरण है Mobile Commerce का अच्छा विवरण है Wireless Handheld Devices में द्वारा शामान रिवाओं की खरीद्धारी या विक्री करना 46 में आपका C होगा फिर आपका Question 7 यानि कि 47 पिते एक IP पैकेट में होता है सुरोत और गंतब Address दोनो 47 में आपका D 48 किसी भी Domain Name के अंतरगत अंतिम तीन अक्छर दरसाते हैं किसी भी Domain Name के अंतिम तीन अक्छर दरसाते हैं Organization 48 में आपका A होगा तो चलिए ए था आपका 12 वार टेस्ट अंगली क्लास में हम लोग 13 वे टेस्ट के बारे में जानेगे तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे कंपीटर सामानियान के बारे में इससे संबंदीत आपके कुछ मत्पून कुश्चंस और उनके आंसर्स हम लोग देख रहे हैं तो अभी तक हम लोग इस तरह के आपके 12 टेस्ट सौल कर चुके हैं यह आपका 13 वार टेस्ट है याद रखिए अगर आपने अभी तर कंप्यूटर सामानियान को डिटेल से नहीं पढ़ा है तो उससे पढ़ लें उसके बाद ही मौक टेस्ट लगाए तो बहतर होगा आपक तो आप लोग जाकर देख सकते हैं कम्प्लीट कंप्यूटर क्लासिस के नाम से जो आपकी फिले लिष्ट सूचिए उसमें आपका पूरा कंप्यूटर पढ़ाए गया है अगर उन लेक्चरों को पिला से मौक टेस्ट यह हम लगा रहे हैं अगर इन्हें कंप्लीट कर लेत होते हैं पहला कुष्चिन है हमारा यदी कंप्यूटर अपने हाथ रीबूट हो रहा हो तो यह प्रयाभ हो सकता है कि वायरस के कारण क्या होगा इसमें एक में आपका ए होगा ठीक है कुष्चिन है मारा दूसरा जंक इमेल को इस नाम से भी जाना जाता है जंक इमेल को इस नाम से भी जाना जाता है इसे स्पैम के नाम से भी जाना जाता है कुष्चिन नमबर दूसरे में आपका ए कुश्यन है मारा तीसरा बेंडर द्वारा पनाएगे प्रोग्राम मोडिफिकेशन्स बदलाओ को कहा जाता है यहते पेचस कहते हैं क्या कहते हैं पेचस तीसरे में आपका कुश्यन्स तीसरे में क्या होगा ए अंगला है मारा कुश्यन चार कंप्यूटर नेटवर्क को बाहे आकमट से बचाने की कारिविदी है फायर वाल कुश्यन्स चार में क्या होगा ए सही होगा पांच कुश्यन्स किसी फायल को इन्क्रेप्शन करने का मुख कारण है क्या है इसके संचन को सुरक्षित रखना पांच में आपका B option, बिल्कुल सही होगा, छटवा, डिजीटल हस्ताक्चर एक पिकार से है, सूचना को incorrect करना, चटवे में आपका C, अनला कुष्टन हमारा साथ, जब हैकर आपके phone या फिर email पर संपर्क करके आपका password अधी गिर्ट करने की कौसिश करता है, तो इस पिक्रिया को कहते हैं, क्या कहते हैं, इसे कहते हैं phishing, साथ में क्या होगा आपका B option, बिल्कुल सही है, फिर है आपका आठवा question, यह है एक पिकार का program है, जो की GIF image की अंदर पड़ा होता है, यह है आपका spy भी है application, आठ में आपका C option सही होगा, आठ में क्या होगा, C, 9, question है आपका, 9, इस से threat के सक्षम, दुस पिरभावों को मापा जाता है, यह है, क्या है, नुकसान की degree, नुकसान की degree, 9 में आपका D होगा, 9 में क्या होगा, D option सही होगा, 10, यह कुछ भी हो सकता है, जो की computer system को नुकसान पहुंचा सकता है, यह सामान रूप से है, क्या है, Threat, 10 में क्या होगा, C, 10 में आपका C, 11, 11 question है, हैकर सामान तब बैद उप्यूप करता होने का, आभीने करके किसी network में प्रवेश अरजित करते हुए, इस पिक्रिया को कहते है, छदम भीद, इसे क्या कहते है, छदम बेश, 11 में क्या होगा, D, 12, एक बैक्ति जो अपने ज्ञान का प्रेयों, दूसरे बैक्तियों के, कंप्यूटरों से अवैद तरीके से जानकारी को प्राप्त खनने या उसे नश्ट करने के लिए करता है, कहलाता है, क्या कहलाता है, हैकर, बारे में आपका, B, बारे में क्या होगा, बी ओप्सन, बिल्कुल सही होगा, 13, अंगला कुशिन है मारा, 13, क्या है, यह सब्द वायरसों, बॉर्मर्स, ट्राजन, होस अटेक, एप प्लीट, तथा अटेक, अटेक स्क्रेप्ट को बढ़ित करता है, यह है, कौन सा सब्द है, माल बियर, 13 में आपका, डी होगा, 14, निम लिखित में से HTTP, कनेक्शन को सुरप्चित रखने के लिए, कौन सा कूट लिखित प्रोटोकॉल है, ट्रांसपोर्ट लेयर शेकोर्टी, TLS, 14 में आपका, बी होगा, बिल्कुल सही, 15, निम लिखित में से इसके अलाबा, सभी रियल शेकोर्टी, तथा प्राइवेसी खत्रों से सम्बंदित है, वाइरस, 15 में आपका, C ओप्शन सही होगा, 16, पहला PC वाइरस बनाए गया था, पहला PC वाइरस बनाए गया था, कब 1986 में, 16 में आपका, C बिल्कुल सही उप्शन है, 17, कम्प्वीटर वाइरस है, एक कम्प्वीटर प्रोग्राम, 17 में आपका, C, 18 वाइरस, ट्रोजन होर्सेज तथा वह बॉर्मर्स, computer system को नुकसान पहुंचाने में सक्षम होते हैं यह सभी ठीक है तो 18 में आपका ए होगा 18 में क्या होगा ए 19 पहला computer वाइरस है पहला computer वाइरस है कौन सा की क्रीपर क्या होगा इसमें ए ओप्सन सही होगा 19 में 19 में आपका ए ओप्सन बिल्कुल सही होगा कि चलते हैं कुश्चन नंबर 20 की तरफ क्या है कुश्चन 20 20 है आपका निम्ली कित्म से कौन सा computer memory में दाखिल होता है परन्तु यह ना तो वाइरस है और ना ही अपने को memory में नकल करता है तो इसमें क्या होगा आपका बी लॉजिक बंप क्या है लॉजिक बंप कुछ भी कहिए यह अच्छा इस मुसीबत की घड़ी में साथ दे रहे हैं सबजी वाले ठेले वाले कम से कम घर तो पहुंचा दे रहे हैं सबजी इनका भी बहुत देगदान है इस लड़ाई में याद रखिए ठीक है 21 वा कुछियन है मारा एक फायर वॉल संचालित होती है एक फायर वॉल संचालित होती है सी पैक्टों का नेटवर्क से में जाचना तथा नेटवर्क टैफिक को नियंतित फिल्टरिंग करवाना 21 में आपका सी होगा 21 में क्या होगा सी 22 एक टाइम बंबिस बिसिष्था प्राप्त होता है केवल एक बिसिष्थ समय का है 22 में आपका C 23 निमलिखित में से यह फायर वाल कप्रमुक्र कारे निगरानी करना 23 में आपका A होगा 24 पहला बूट सेक्टर वायरस है ब्रेंड 24 में क्या होगा C 25 निमलिखित में से कौन सा वायरस एप्लिकेशन सॉप्ट्वियर में फैलता है मैक्रो वायरस 25 में आपका A है 25 में क्या है? 26 अपनी पहचान को गलत बता कर आपसे गोपनी यह जानकारियों उप्राप करने की परियास कहलाती है 26 में आपका A होगा 26 में क्या होगा? A 27 ग्रेनित मैसेजिंग सिस्टम से अनेच्चिक मैसेज बेजने को क्या कहते हैं? 27 में आपका P होगा 27 में B ओप्शन सही है 27 में आपका 28 में क्या है 28 में आपका B होगा बिल्कुल सही 29 में एक एक एंटिवायरस है एक एंटी वायरस है एक एप्लीकेशन सॉफ्ट्वियर है एक जो भी आपके एंटी वायरस हो गया है ट्रेंड माइक्रो इस अभी आपको वहां बहुत अच्छे टेटल से पढ़ाये गया था ठीक आपके चप्टरों में तो उसे जाकर देख लें करें तीस यह भी एक वायरस का प्रिकार है इसे बाहर रोप से एंटी वायरस सॉफ्ट्वियर की पकड़ से चेपनेक लिए डिजाइन किया गया है पैरासाइटिक वायरस तीस में आपका सी विलकुल सही है एक प्तीस निम्नमे से कौन सी एक अपराधिक गतिविदी है जिसमें संबिदन सी जानकारियों जिसे पासवर्ड्स, केर्डिट कार्ड्स, बाडेविड कार्ड्स, इत्यादी चरम बेश के द्वारा एक विश्वसनिय व्यक्ति या ब्याबारिक बनकर electronic communications पर अधी गहन करने की कौसिस की जाती है pressing, 31 में आपका B, 32 इसे सामान तब PC में email attachment द्वारा हस्तानानतित करके करते हैं ताकि उसे हानी पहुचाई जा सके SPAM 35 में आपका B होगा अंगला कुश्चिन है मारा 33 कुछ वायरसों में बिलंबित पेल लोड होता है ऐसे कहते हैं BUM 33 में आपका C 34 यह एक सुता नकली ए प्रोग्राम है जो कंप्यूटर को संक्यमित करता है वा अन डॉकुमेंटरों डॉकुमेंटरों या एक्जी क्यूटर क्यूटेवल कोड में अपनी पितियों को डाल कर फैलाता है BORN BORN क्या होगा B ओप्शन सही होगा 35 Virus Signature का प्रियोग किया जाता है Virus Signature का प्रियोग किया जाता है Virus पहचानने के लिए 35 में आपका A ओप्शन बिल्कुल सही है 36 जहां Virus Suspected फैलों को रखा जाता है उस पोल्डर को कहते है क्या कहते है इससे आपका Spam Mail या जंक Mail कहते है यानि कि यह भी दोनों सही होगा C Option आपका सही होगा प्र आपका 37 क्या है अरपा Net ने किस वाइरस का पता लगाया था अरपा Net ने किस वाइरस का पता लगाया था तो यह virus था आपका creeper, क्या था creeper, B option सही है, 38, Friday 13 तथा 648 उधारण है, तो यह आपके virus के था, तो चलिए यह था आपका 13 वा टेस्ट, अंगली क्लास में आपका 14 वा टेस्ट सौल्ड करेंगे, टेक? हेलो दोस्तों, तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे, computer सामान ग्यान के कुछ मत्पून कुश्चेंज और उनके answer, यानि की computer GK mock test, तो इसमें अभी तक हम लोग 13 टेस्ट आपके खितम कर चुके हैं, यह आपका 14 वा टेस्ट है, याद रखिए, टेस्ट देने से पहले, आप लोग computer सामान ग्यान को बहुत अच्छे से पढ़ लें, उसके बाद अगर आप लोग mock test लगाते हैं, तो आपको बहुत फायदा होगा, और हमारी तरफ से आपको पूरा computer सामान ग्यान आपका कवर किया गया है, अगर आप लोग 15 चेप्टर हैं करीब, पिलस्ट ए मौक टेस्ट सॉल्व कर लेते हैं, या इने कवर कर लेते हैं, तो आपका कोई भी questions नहीं छूटेगा, फिर चाहे वो लिकित रूम में हो, फिर अब्जिक्टिव रूम में आए, तो complete computer glasses के नाम से जो आपकी playlist सूचिए, उसी में पूरा material आपको मिल जाएगा, computer सामान ग्यान कर, ठीक है, तो चली हम लोग 14 वी टेस्ट का अपना पहला questions देखते हैं, पहला question है, हमारा cut, copy और paste करने के लिए, कौन सा menu select किया जाता है, कट, copy और paste करने के लिए, कौन सा menu select किया जाता है, तो इसमें होगा edit, क्या होगा, d, question, number 1 में क्या होगा, d option, आपका सही होगा, तरह हमारा दूसरा, wizard एक program है, unactive, क्या होगा, दूसरे में, question number 2 में आपका, b, unactive, तीसरा, तीसरा question क्या है, हमारा, कंप्यूटर में password के उद्देश से किया जाता है, कंप्यूटर में password के उद्देश से किया जाता है, security, तीन में आपका, d, 4, joystick का प्रात्मिक तौर प्रपेव के लिए होता है, computer, computer, gaming के लिए, किसके लिए, computer, gaming के लिए होता है, इसका उप्रात्मिक, पाच, question है, पाच, notebook से desktop model, model का काम लेने के लिए, notebook को से connect कर उसे monitor, और दूसरे उपकरणों से connect किया जा सकता है, पाच में होगा network, क्या होगा, d, question नमर पाच में क्या होगा, d option, आपका सही होगा, छटवा, bcc की full form, बताईए, blind carbon copy, इस तरह की जो भी full form है, आपकी बहुती साधार्ण सब्दों में आपको समझाई गई है, एक पूरा आपका chapter, यानि की एक पूरी class आपकी इनी से सम्मदित है, क्योंकि ये आपके अधिकतर questions से इस तरह की पूचे जाते हैं, computer, सामानिगार में, ठीक है, तो वहां जाकर देखिए, आप लोगों को पूरा complete syllabus कवर हो जाएगा, उससे, ठीक है, सात्वा question, क्या है सात्वा question, related फाइलों के collection को कहा जाता है, database, सात में क्या होगा, C, आठ, बिजली बंद कर दिये जाने के बाद, जो storage अपना data रखती है, उससे कहते हैं, क्या कहते हैं उससे, non-volatile storage, आठ में आपका B, आठ में क्या होगा, B, नौ, निमलिकित में से connectivity का उधारन कौन सा है, निमलिकित में से connectivity का उधारन कौन सा है, तो यह आपका internet, नौ में आपका A होगा, A option, सही होगा, नौ में, ठीक, फिर है आपका 10, software code में तुटियां ढूणने की एक पिक्रिया है, क्या है, compiling, compiling, 10 में आपका A, 10 में क्या होगा, A option, सही होगा, 11, question है आपका 11, मैं बिशिष्ट नियम और सब्द होते हैं, जो एक algorithm की logical steps में कुब्यक्त करते हैं, C, programming language, 11 में आपका C, 11 में क्यों होगा, C, 12, बारे, विद्दमान डोक्यूमेंट को परिवर्तित करना, डोक्यूमेंट की कहलाता है, क्या कहलाता है, editing कहलाता है, 12 में आपका B होगा, 13, virtual memory क्या है, virtual memory क्या होती है, hard disk की memory, जिससे CPU extended RAM की तरह प्रियोग करता है, 13 में आपका A होगा, 13 में क्या होगा, A option सही होगा, 14, computer में data store करने और गणनाए करने के लिए, number system का प्रियोग कलते हैं, 14 में आपका winery होगा, क्या होगा, D option सही होगा, 15, क्या है question हमारा 15 रहे, storage device कौन सी नहीं है, storage device कौन सी नहीं है, पूंच रहा है, हो, इसमें क्या होगा, CD है, DVD है, floppy disk है, hard disk की भी है, printer नहीं है, इसमें आपका, तो 15 में आपका, D, option सही है, 15 में के option सही है, D, question है हमारा 16, text की पंती के आरंब में, जाने के लिए, कुझी दवाए, कौन सी दवाए जाती है, home, 16 में आपका, A, 17, email बेजते समय, की लाइन संदेश की, विस्यवस्तू के बारे में बता देती है, subject, 17 में आपका, B होगा, ठीक है, question है हमारा 18, word में, test की formatting करते समय, किस grouping में, काम किया जाता है, word में, test की formatting करते समय, किस grouping, में काम किया जाता है, characters, sections, और paragraphs, 18 में आपका, C होगा, 19, m as dos को, start के run, features द्वारा, start करने के लिए, नेमलिकित में से, क्या लिखना पड़ता है, 19 में आपका, B होगा, command, come, 19 में आपका, B होगा, command, दॉट कॉम, चल दें, कुश्चन नमर 20 की तरफ, क्या है, कुश्चन हमारा 20, computer को बताता है, कि इसमें components का, प्रियोग कैसी किया जाता है, computer को बताता है, operating system, बताता है कि, इसके components का, प्रियोग किस पिकार किया जाता है, यानि कि कुश्चन नमर 20 में आपका, क्या होगा, C, कुश्चन नमर 20 में आपका, C होगा, 21, टैली, निमलिकित में से, किस पिकार किया जाता है, टैली, निमलिकित में से, किस पिकार किया जाता है, accounts में, 21 में आपका, A होगा, 21 में क्या होगा एए सही 22 Computer के मुख्य कार है Computer के मुख्य कार है Data का संकलन करना Data का संचैन करना Data का संसाधन करना तो इसमें होगा है उपयोक्त सभी क्या होगा है 3A, B, C तीनों कार है आपके Computer के है 23 अंगला Question क्या है हमारा 23 वर्तमान में Application Software त्यार किये जाते है वर्तमान समय में Application Software त्यार किये जाते है उचिस्तर ही ये भासा में 23 में आपका B होगा 24 निमली कितमें से कौन सा Application Software नहीं है 24 में क्या होगा आपका Utility Program नहीं है Caller ले रहा है, MSPAD भी है, PageMaker इसमें क्या नहीं है A Option सही होगा Utility Program Application Software नहीं है आपका 24 में आपका A 25 Computer तंत में बस से क्या अभी प्राह है Computer तंत में बस से क्या अभी प्राह है समाना अंतर धारापत Question नमर 25 में आपका A होगा 25 में क्या होगा? A 26 26 में क्या है? File को में Store करके Organize किया जाता है Folders File को Folders में Store करके Organize किया जाता है 26 में आपका B 27 X.25 पराधारित है Packet Switching Band 27 में आपका B 27 में क्या होगा? B 28 क्या है Question हमारा? 28 28 Question है जब Computer परियोकता किसी Document को करते हैं तो बे इसमें Appearance को बदल देते हैं Edit Edit करते हैं क्या होगा 28 में आपका A 28 में A Option सही होगा 29 Optically पड़ी जाने वाली Flat, Metallic Disk जिसमें इस्थाई रोप से बहुत सी Information है Store की होती है उसे कहते हैं उसे कहते हैं CD-ROM 29 में आपका C होगा 29 में क्या होगा? C Option सही होगा पर आपका 30 Question Text के उपर Mouse Arrow को Drag करते हुए Setting तो आपका Select करने को कहते हैं इसे कहते हैं High Light 30 में आपका B होगा 30 में कोई होगा? B Option सही होगा 31 Processing के दवरान Data, Program और Proced Information आइस्थाई रूप से में रखा जाता है किस में रखा जाता है? RAM में C Option सही होगा 31 में आपका C 32 आओधिक रूप से File Record जोडना बदलना या मेटाना कहलाता है Updating क्या कहलाता है? Updating 32 में आपका A होगा 32 में क्या होगा? A Option सही होगा 33 33 क्या है? ना हो तो Computer Boot नहीं कर सकता है Operating System ना हो तो Computer Boot नहीं कर सकता है 33 में आपका C होगा 33 में C Option सही होगा 34 पहले से On Computer को Restart करने को क्या कहते हैं? इसे कहते हैं Warm Booting 34 में आपका B होगा 34 में क्या होगा? B Option बिलकुल सही होगा 35 E-mail संधेसों के Storage Area को क्या कहते हैं? इसे कहते हैं Mailbox 35 में आपका C होगा 35 में क्या होगा? C option सही होगा फिर आपका 36 36 question है computer में नेमले कित्में से किस में एक winery bit होती है flip flop 36 में आपका B होगा 36 में क्या होगा B option बिलकुल सही होगा 37 एक byte से कितने मूल निरूपित किये जा सकते है एक byte से कितने मूल निरूपित किये जा सकते है तो 37 में आपका 256 होगा D क्या होगा 256 ठीक है question हमारा 38 क्या है बेप पेच पर दिखने बाले कुक किया जाए तो उससे दूसरा document खुलता है hyperlink 38 में क्या होगा C question है हमारा 49 text आधारी document तियार करने बाले software को क्या कहते हैं इसे कहते हैं word processor 49 में आपका E होगा 49 में क्या होगा E option सही होगा फ़र आपका 40 अगर आप लोग अपनी फैलों को डिलीट करते हैं तो recycle bin में चली जाते हैं उन्हें आप लोग दुबारा पराप्त कर सकते हैं लेकिन अगर आप recycle bin सेया खटा देते आ तो आप इसे फिर फैलों को पराप्त नहीं कर सकते हैं ठीक है 41 एक्तारीश इंट्रेक्शन का सेट जो कंप्यूटर को क्या करना है बताता है उसे क्या कहते हैं उसे कहते हैं हम लोग प्रोग्राम एक्तारीश में आपका डी होगा एक्तारीश में क्या होगा डी हमारा है कुश्चन 42 क्या है कुश्चन है 42 सभी वर्ड डोकुमेंट्स के लिए डिफाल्ट फाइल एक्स्टेंशन क्या है यह है आपका डॉट डी वोसी 42 में आपका स्थी 42 में क्या उप्सन है स्थी 43 क्यूश्चन है जिस तरह लोग मैथे मैटिकली सोचते हैं उसे लेंगविज रिफ्लेक्ट करती है कि फंक्सनल में जाओगा डी ऑफ्सन आपका सही होगा 43 में चवाली समारा अंगला क्विश्चन क्या होगा चवाली सब्सक्राइब किसी खास डिजैन की विसेश्चता का विसेश्चताओं का सेट निम्ण में से कौन सा है केली ग्राफ चवालीस में आपका होगा स्थी 45 किसी डोकुमेंट की का अरत है कि फाइल किसी दूसरी कंप्यूटर से आपके कंप्यूटर में ट्रांसपर हो जाती है रीली सिम्पल सेंडी के संथ आर एसस पैंतालीस में आपका भी होगा च्छालीस एन मैसे कौन सा इंटरनेट पर व्यक्ती संपेशन्ड का साधन नहीं है चैट है इन एस्टेंट मैसेजिंग है इन इस्ट्रा नोट्स नहीं है एलेक्ट्रोनिक मेल भी है तो इसमें क्या होगा आपका सी 46 में आपका सी होगा 47 क्या है कनेक्टर का भीनने कन फिकरेशन में कनेक्शन को बदलने का वाली डिवाईस है यह आपकी अडेप्टर क्या है डी ओप्शन सही है 47 में 48 बेप साइट का मुक पेज इसका कहलाता है क्या कहलाता है हॉम पेज 48 में आपका ए होगा यह कोश्चन साब का कई बार कई परिक्षाओं में पूंच आ जा चुका है तो इसे याद रखना है 49 पार्ट नंबर पार्ट डिस्क्रेप्शन और और किये गए पार्ट के उधारन है इनपूट 49 में आपका ए होगा उननचास में क्या होगा ए पचास बेप पेज को रिलोड करने के लिए बटन दबाए जी लोड पचास में आपका होगा भी पचास में भी तो चली यह था आपका 14 बार टेस्ट अंगली के लास में हम लोग 15 बार टेस्ट देखेंगे नमस्का दोस्तों तो चलीए हम लोग बात कर रहे थे कंप्पीटर सामानियान के बारे में कंप्पीटर सामानियान से संभानदीत आपके Q.39 मत्कुन Q como ваш और उनके आंसर देख रहे हैं यानि कि computer gk से सम्मदित आपके mock test solve कर रहे हैं हम लोग तो अभी तक हम लोग आपके 14 test खतम कर चुके हैं कितने 14 आज की इस class में हम लोग बात करेंगे 15 वे test के बारे में तो आप लोगों को बता दें कि अगर आप पहले computer science सामान गयान को detail के साथ chapter by chapter पढ़ लें उसके बाद अगर आप लोग मोग टेस्ट देते हैं या कोई भी परीक्षा देते हैं तो आप बहुत सब्दों में बात की हम लोग बहुत ही सब्दों में पढ़ाया है तो आप जाकर देख सकते हैं complete computer classes के नाम से आपकी playlist सूचिए उसमें आपके सभी chapter पढ़े हुए हैं ठीक है नहीं छूटेगा फिर चाहिए वो लिखीतर रूम में आये चाहिए पर objective रूम में आये क्यूंकि बहुत अच्छे से हम लोगोंने cover किया हुआ है तो चलिए question हम देखते हैं एक micro computer की शुरुआत हुई है micro computer की शुरुआत हुई है चत्वर्थ PD में कब चत्वर्थ PD question एक में आपका क्या हुगा D D option बिल्कुल सही हुगा दूसरा question है हमारा Intel 4004 micro processor का विस्कार हुआ था Intel 4004 micro processor का अविस्कार हुआ था सन 1970 में कब हुआ था सन 1970 में question है हमारा तीसरा IBM PC विक्सित हुआ था IBM PC विक्सित हुआ था ते हुआ था आपका 1981 में तीसरे question में आपका B होगा तीसरे question में आपका सही answer क्या हुआ था B option बात करते हैं question नमर चार की सबसे पहला micro computer था सबसे पहला micro computer था अल्टेयर 8800 यानि की 8800 इसमें क्या होगा A option बिल्कुल सही होगा आपका चार में A question है हमारा 5 बे लोग जो computer के data तयार करते हैं कहलाते हैं बे लोग जो computer के data तयार करते हैं कहलाते हैं यूजर और computer personal इसमें आपका A भी दोनों होंगे पांच में आपका D होगा यानि की पांच में क्या होगा D option question है हमारा चटवा आधुनिक बेवसाय जो computer और internet के सही होग सी किया जाता है किया जाता है क्या है E business e-mail, e-media, ये सभी क्या होगा इसमें 6 में आपका छटवी question में D होगा क्या होगा D option बिलकुल सही होगा question है हमारा साथ बे computer जो भौतिक मात्राओं को माब कर उनके पईडाम अंकों में व्यक्त करते हैं analog computer साथ में आपका C होगा बे computer जो भौतिक मात्राओं को माब कर उनके पईडाम अंकों में व्यक्त करते हैं analog computer साथ में C C option सही होगा question है question है no no table के एक column को कहते है table के एक column को कहते है attributes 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 no में आपका B होगा क्या होगा B option सही होगा 10 निम्न में से कौन output device है निम्न में से कौन output device है printer printer mouse scanner keyboard यह सभी आपके input device है printer आपका output device है 10 में क्या होगा B याद रखे mouse क्या होता है keyboard क्या होता है scanner यह क्या होते है इन सभी कौन लोगों ने उनमें cover किया हुए उनने देख लोगे तो आपका कोई भी questions आता है तो आप बहतर रिष्टिती में होगे क्योंकि आपको पता रहेगा कि output device कौन कौन से है input device क्या होता है mouse क्या होता है keyboard क्या होता है scanner क्या होता है printer क्या होता है तो आप बहतर answer दे पाएंगे ठीक तो जाकर देख लें उन्हें अच्छे से दस में क्या होगा question है मारा बार है computer किसी भी data को store करता है कम्प्यूटर किसी भी डेटा को इस्टोर करता है चीरो एवं बन की रूम है 12 में आपका भी होगा 13 मेमोरी की चमता मापी जाती है मेमोरी की चमता मापी जाती है मेगा बाइट में 13 में आपका C होगा कुष्चन हमारा 14 CD का साब्दी करत है CD का साब्दी करत है Compact Disc याद रखिए जो भी इस तरह के फुल्पॉम है, shortcut है इन सभी के लिए भी हम लोगों ने एक अलग से आपका लेक्टर बनाया है ये भी उनी उसी PTA प्लेलिस्ट सूची यानि complete computer classes के नाम से जो प्लेलिस्ट सूची है उसी में एक पूरी किलास है आपकी sort form, fall form लिका क्या है ये होते क्या है उसी के बारे में समझाए गया है तो 14 में आपका C होगा चलते हैं क्वेश्चन नमर 15 की तरह relational model के मुख आधार भूत कारे है project 15 में आपका C 16 ROM read only memory में data सिर्फ बढ़ा जाता है 16 में क्या होगा आपका A option बिल्कुल सही होगा 16 में A question है हमारा सत्र क्या है question किसी सरचना की बिस्वसी नीता जानदा है किस सरचना की बिस्वसी नीता जानदा है bus की 17 में आपका A 18 निम्न में सिक output device है प्रेंटर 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 मॉनीटर इस्वीकर ये सभी होगा 18 में आपका E होगा 18 में क्या होगा E ये सभी कुश्चन है मारा 19 निम्न में सिक input device है निम्न में सिक input device है कीवोड माउस प्रेंटर प्रेंटर नहीं है क्या है कीवोड है माउस है ये दोनों आपकी input device है और जो प्रेंटर है आपका ये output device है तो इसमें होगा A, B यानि की D option सही हो प्रेंटर निम्न में क्या होगा D कुश्चन है हमारा 20 डेटा और प्रोग्राम जहां जाते हैं उसे कहते हैं डेटा और प्रोग्राम जहां जाते हैं उसे कहते हैं CPU क्या आप कहते हैं CPU कहते हैं 20 में क्या होगा आपका D कुशन है 21 डॉट मेटिक्स प्रेंटर द्वारा छपाई किसके माद्यम से की जाती है बिन्दों 21 में आपकर A होगा 21 में क्या होगा A कुशन है मारा 22 O A S का साब्दी करते क्विश्चन नमबर 22 में आपका C होगा क्या होगा? C ओप्शन सही होगा क्विश्चन हमारा 23 मिनी कम्प्यूटर की डिस्क इस्टोरेज चमता होती है कितनी होती है? 20 GB कुश्चन नमर 23 में आपका B होगा क्विश्चन हमारा 24 कम्प्यूटर को इंटरनेट से जोडता है मौड़र 24 में आपका D 24 में क्या होगा? D 25 MIS का मुख्यकार है MIS का मुख्यकार है data संगेत करना, process data को जमा करना, management के लिए सूचना फिराप्त करना उप्यूटर सभी होगा इसमें 25 में आपका E होगा क्या होगा 25 में? E चलते हैं question number 26 की तरफ क्या 26 question? ग्राफिक्स से बाले आउटपूट को ग्राफिक्स से बाले आउटपूट को कागज पर उतारने के लिए किसका उप्योग किया जाता है? ग्राफिक्स से बाले आउटपूट का 26 में आपका C होगा 27 एक्सिस टाइम क्या है? एक्सिस टाइम क्या है आपका? निर्देशन देने के बाद से लेकर निर्देश के पूरा होने की भी कह समय 27 में आपका E 27 में D होगा कुष्चन नमर 27 में क्या होगा? D कुष्चन है मारा 28 हाई स्पीड मेमोरी को क्या कहते है? हाई स्पीड मेमोरी को क्या कहते है? कैस मेमोरी 28 में क्या होगा आपका? B कुष्चन है मारा 29 डॉक्यूमेंट की हाई डॉक्यूमेंट की हाइड कॉपी प्रेंट और प्रेंट की जाती है 29 में आपका ए है 29 में ये ओप्शन सही है कुश्चिन है मारा 30 यूजर डॉक्यूमेंट को जो नाम देता है उसे कहते है फाइल नेम क्या कहते है फाइल नेम कुश्चिन है मारा 31 क्या है कंप्यूटर से पढ़े जाने वाले अलग अलग लंबाई चोड़ाई की लाइनों वाले कोड को क्या कहते है कंप्यूटर से पढ़े जाने वाले अलाग अलाग लंबाई चोड़ाई की लाइन वाले कोड को क्या कहते हैं तो इसे कहते हैं बार कोड 31 में आपका D 31 में क्या होगा D Question है हमारा 32 क्या है Email Electronic Mail क्या होते हैं Email यानि कि Electronic Mail क्या होता है Computer Network की माध्यम से संदेशों और फाइलों का Transmission आपका Email होता है Question नमर 32 में आपका D होगा चल दे हैं Question नमर 33 की ग्रव 33 क्या हमारा Computer प्रोग्रामों को लिखने बाले और उन्हें का परिच्छन करने वाले व्यक्ति को क्या कहते हैं तो उसे कहते हैं हम लोग Software Engineer 33 में आपका C होगा Question है मारा 34 Computer में आप जो Information डालते हैं उसे क्या कहते हैं Computer में आप जो Information डालते हैं उसे क्या कहते हैं डेटा क्या कहते हैं डेटा कहते हैं 34 में आपका B है Question हमारा 35 Computer में Magnetic Dem Memory में अभी गम्रता होती है आंसिक या देख चिक आंसिक अनुकिरमिक यानि कि 35 में आपका D होगा 35 में क्या होगा D Question है हमारा 36 HTML द्वारा Coding करके बनाए जाने वाले बेप प्रेश्टों की संख्या प्रेश्टों की क्या extension होती है .html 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 36 में आपका A भी दोनों होगे यानि कि 36 में आपका C option होगा ठीक है A भी दोनों कुश्चन है हमारा 37 कंप्यूटर बंद होने पर के contents निकल जाते हैं अधियो अधियो प्रोशेसरों में और होते हैं जो इमेजेज कुश्टों बहाँ प्रोशेस करते हैं बीजिये वर मेमोरी 38 वीडियो प्रोसेसर में बीजिये और मेमोरी होते हैं जो इमेजेज को इस्टोर वर प्रोसेस करते हैं 38 में क्या होगा आपका C 38 में आपका C ओप्शन विल्कुछ सही होगा कुश्यन है मारा 49 बिसेश पिकार के संगीत ओपकरणों को साउंड कायडों से कौन सपोर्ट जोडता है M-I-D-I 49 में क्या होगा D M-I-D-I कुश्यन है मारा अंगला 40 2 वर्ड्स हैं जिसे प्रोग्रामिंग लेंग्विज में अपने स्वैम के उपिये गुई तू अलग रखा है रिजेवड वर्ड्स 40 में आपका स्थी होगा कुश्यन है मारा 41 एक्सेल में यूजरों को उन बर्क बॉक्स की कॉपी साथ लाने देता है जिन पर अन्य यूजरों ने सुतंत रूप से कारी किया है मर्जिम 41 में आपका B होगा कुश्यन है मारा 42 सेकंडरी स्टोरेज मेडिया से हार्ड डिस्क में सॉप्ट्वेयर कॉपी करने की फिक्रिया क्या कहलाती है तो इसे कहते हैं इन इस्टोलेशन इप्सेल सही है 42 में आपका इप्सेल सही है कुश्यन हमारा 43 एक नए बेपेश पर नौमी मेशन ही तो जिसका यूर Us 구독er के में इयूर्यल टाइप کरके औहिय और इंटर दवाएं एड्रेस बार इक नए बेपेश पर नौबी मेशन ही तो जिसका Year आपको पता है एड्रेस बार में ईड्रेस बार में ईड्राइप करें और इंटर दवायें 43 में आपका A है Question है मारा 44 Computer Program उच्छे स्थरी ये Programming भासा में लिखे जाते हैं तदापी Program के मानवी है वाचा कुरूपांतर को कहा जाता है Source Code क्या कहते हैं? Source Code 44 में आपका C होगा 45 Page, Paste पर सब्द कैसे आएंगे? इसके लिए सब्द है Text Formating 45 आपका A है 45 में क्या है? A Option 46 Disk की बस्तू जिसे बी निर्माड करते समय Record किया जाता है और जिसे परियोकता द्वारा बदला या मिटा या नहीं जा सकता है वा है Cable Read 46 में आपका C है Question है हमारा 47 क्या है Question? Computer में बस से अभी प्राए है केवल कुछ लाएन है 47 में आपका B होगा Question है 48 Drum Penter प्रिकार के Penter का एक उधारन है Line लाएन प्रेंटर के 48 में आपका A Question है 49 एक एक एल्गो रिथ्म के लॉजीकल स्टेप को ब्यक्त करने के लिए विशिष्ठ निर्दिस तथा सब्द रखती है या रखते हैं प्रोग्रामिंग लेंग्वेज में 49 में क्या होगा आपका A Last Question है हमारा 50 Command के कर्यार्मेंड की पिक्रिया है Aggecuting Command के कर्यार्मेंड की पिक्रिया है 50 में आपका C होगा तो चलिए यह था आपका 15 वाट टेश्ट अंगली क्लास में हम लोग 16 वे टेश्ट की बारे में बात करेंगे नमस्कार दोस्तों तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे Computer सामानियान से सम्मदीथ आपके कुछ महत्पून Questions और उनके Answers तो इसमें अभी तक हम लोग इस तरह के आपके 15 टेश्ट खतम कर चुके हैं यह आपका 100 लाइवा टेश्ट है कौन सा 100 लाइवा देखिए फिर से बता देता हूं कि टेश्ट कब देते हैं आप लोग परिछाएं कब देते हैं जब आपकी तैयारी एक अच्छे लेवल पर पहुच जाती है और आपको लगने लगता है कि हम पेपर देने के लिए तैयार हैं तो आप पहले एक कम्प्यूटर सामान ग्यान को अच्छे से पढ़ लीजे चेप्टर वाई चेप्टर उसके बाद मौक टेस्ट लगाईए तब आपको बहुत बहतर तरीके से आपकी अपने जो तैयारी है उसके बारे में बता चलेगा और पेपर भी अच्छा जा सकेगा तो कहीं से भी पढ़िए और हमारी तरफ से भी आपका मद्धविदेश पूरा सामान गयान कवर किया गया है उत्तर पिदेश और जो आपकी लूसेंट टाइप की वुक्स आती है इस टाइप की आपकी एक किरन की वुक्स आती है जो थोड़ी लूसेंट से बहतर होती है उसे भी पूरा कवर किया गया है और कंप्यूटर सामान गयान को कवर किया तो computer सामान ग्यान की जो भी सभी लेक्चर हैं आपके chapter by chapter वो सभी complete computer classes के नाम से जो आपकी playlist सूची है उसी में डले हुए हैं इतना वादा करता हूं कि अगर आप लो computer सामान ग्यान जो complete computer classes के नाम से playlist सूची है उसमें डला हुए है 15 चेप्टर के करीब हैं और पिलस ये mock test हम लोग जो solve कर रहे हैं अगर इन्हें आप लोग solve कर लेते हैं तो आपका questions कोई भी गलत नहीं होगा फिर चाहे वो लिखीत रूब में हो फिर चाहे object रूब में हो क्योंकि बहुत बहुत सुलेवी टेस्ट का पहला questions देखते हैं अनेक प्रोसेसरों द्वारा की जाने वाली दो या अधिक प्रोग्रामों की लगातार प्रोसेसिंग कहलाती है मल्टी प्रोसेसिंग अनेक प्रोसेसरों द्वारा की जाने वाली दो या अधिक प्रोग्रामों की लगातार प्रोसेसिंग क्या कहलाती है मल्टी प्रोसेसिंग तो question number एक में आपका B होगा दूसरा question आपके computer में everything component में होता है hardware होता है या फिर software तो question number दूसरे में आपका क्या होगा question है मारा तीसरा computer program में एक error computer program में एक error bug है तीसरे में क्या होगा C question number 3 में क्या होगा C question है मारा चार tab drive data को access offer करता है tab drive data को access offer करता है sequence here क्या होगा 4 में D होगा question number 4 में D question है मारा 5 बारस virus कभिस्तारित रूप है जो आपने सुना होगा virus आ गया laptop में phone में तो इसका पूरा नाम क्या है full phone तो इसका नाम है बिटल इन्खोर्मेशन रिसोर्स अंडर साइस सीज क्या होगा इसमें B option सही हो इस तरह के जो भी आपके संचिप्त रूप है फुलपाउम है उनके इनके बारे में एक अलग से आपकी पूरी क्लास ली गई है उनमें आपका बताये गया है किस बेहन का क्या फुलपाउम होता है computer से संबंधी जितनी भी आपके सब दोते हैं उन सभी आपका इसमें फुलपाउम बताये हैं तो आँ जाकर देख लें अच्छे से पूरा कपर किया गया है और आपका बच्चता है math, reasoning, English अगर तीन सब्चेक्ट कवर हो जाते हैं तो फिर आपको किसी भी प्लेटपाउम पर भटकने की जरूरत नहीं पड़ेगी तो इसके लिए भी हम कॉसेस ही कर रहे हैं कोई मिल जा एक चटर टीचर तो बात तो चल रही है करी जगे तो आप ल फिर ही में सब आपको मिल जाएगा बहुत जल्दी मैं करवा दूँगा ठीचर चटबा कुश्चन प्रेडी फाइन्ड मीनिंग वाले करेक्टर करेक्टरों का एक समूव है फाइल कुश्चन नमबर चटबे में आपका ए ओप्शन बिलकुल सही है साथ पत लिखने जैसे कार करने के लिए प्योग तो सॉफ्ट्वियर के तो रिकार को कहते हैं क्या कहते हैं एपलीकिसन सॉफ्ट्वियर कुश्चन नमबर साथ में आपका सी कुश्चन है आट .vs.doc.htm किसके उधारन है एक्स्टेंशन के आट में आपका सी होगा नौ एक यूनिक नाम होता है जो आप सूचना की किसी फाइल को देते हैं एक यूनिक नाम होता है जो आप सूचना की किसी फाइल को देखते हैं नौ में क्या होगा देखते हैं कमपाइल कोड़ कम निर्मित हुआ था 1946 में हुआ था कब हुआ 1946 में 12 में आपका C Q13 Transistor क्या है Semiconductor 80 चालब 13 में आपका A 13 में क्या होगा A option सही होगा Q14 4 3 PD के computer का मुख पूरजा क्या है 4 3 PD के computer का मुख पूरजा क्या है Micro Processor 14 में आपका A होगा Q14 में A option सही होगा 15 है डिजीटल कम्प्यूटरों को कितने बर्भों में बाढ़ सकते हैं तो इनों चार प्रभों में बाढ़ सकते हैं को स्थेमारा सूल्य क् Scotts समय कि माइक्रो कम्प्यूटर की इंटरनल मेमूरी कितनी होती है माइक्रो कम्प्यूटर की इंटरनल मेमोरी कितनी होती है 256 के भी 16 में आपका D होगा 17 आजकल इस्तेमाल हो रहे कम्प्यूटर किस सैड़ी के है आजकल इस्तेमाल हो रहे कम्प्यूटर किस सैड़ी के है डिजीटल 17 में आपका A होगा कुशन है 18 Intrigated Circuit किसे कहते है Intrigated Circuit किसे कहते है Silicon के एक सामान सेमी कंड़ेक्टर चिप पर बने सूक चंट परिपत को 18 में आपका P होगा 18 में क्या होगा B 19 कुशन है आपका 19 0 और 1 को या bit कहते है 0 और 1 को 0 और 1 को क्या कहते है Wineri, Unc या फिर bit कहते है 19 में आपका A होगा Question है 20 कितने bit मिलाकर एक byte बनती है कितने bit मिलाकर एक byte बनती है 8 bit 20 में क्या होगा B option बिल्कुश सही होगा 21 data के 1 और 0 के bits को bit दर bit क्रमा नुसार नेमने में से किस डिप जिस डिवाइस के द्वारां बेजा जाता है वह है Serial Keyboard 21 में क्या होगा आपका C 21 में C Question है हमारा 22 कंप्यूटर में त्यार किये गए प्रोग्रामों की समूग को कहते हैं Software 22 में क्या होगा आपका C Question है 23 23 ऐसे अनेक प्रोग्रामों की समूग जो एक निश्चित कार करते हैं कहलाते हैं क्या कहलाते हैं Utility Software Question नमर 23 में आपका क्या होगा A option बिलकुल सही होगा 24 24 IERM कार्ट क्या है Information Resource Management 24 में आपका C होगा 24 में क्या होगा C option सही होगा 25 आगरन्वा सुचना तंत में तंत में सामान तौर पर कितने उप्तंत होते हैं 3 25 में आपका B होगा 25 में क्या होगा B 26 कम्पीटर की प्रोसेसिंग स्पीड को किसकी मदश से घटा या फिर बढ़ा सकते हैं तो आपका टर्वो स्वीच 26 में आपका A है A option 26 में सही है 27 टैप किस चीज का बना होता है टैप किस चीज का बना होता है पोटल 28 में आपका C होगा 28 में क्या होगा C option 29 कोई चीज जिसमें जिसने आसानी से intersection समझ की लिए हैं उसे कहते हैं उसे कहते हैं Information Question 29 में आपका B होगा 29 में क्या होगा B 30 Print करने के लिए कौन सा menu Select किया जाता है File 30 में आपका C होगा 31 MS Access में एक टेबल में primary कीज होती है 1 31 में आपका A Question 32 इन में से कौन सा toggle button नहीं है इन में इन में से कोई नहीं है इसमें क्या होगा 32 में E 33 कॉलम का टेक्स्ट समानता aligned होता है Justified Question Question 33 में आपका A होगा 34 आपके computer में बनी permanent memory को क्या कहते हैं आपके computer में बनी permanent memory को क्या कहते हैं ROM 34 में आपका B होगा 34 में क्या होगा B 35 यदि computer में printer या फिर scanner जैसी नई device attach की जाती है तो device का प्रयोग किया जाने से पहले इसका install किया जाना चाहिए Driver 35 में आपका क्या होगा B 35 में B option सही होगा 36 जिस software से उप्यूब करता internet सर्फ कर लेते हैं उसी कहते हैं browser 36 में आपका D 36 में आपका 36 में D option सही है 37 कंपाइलिंग से create होता है या होती है एक्जी क्योटेवल प्रोग्राम 37 में आपका C 38 किसी एप्लीकेशन से कॉपी किया गया डेटा में श्टोरी किया जाता है clipboard 38 में आपका B हुआ 49 firewall का प्रमोख function निम लिखित में से कौन से है monitoring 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 29 में क्या होगा आपका A question है मारा 40 anti-virus software का उधारन है business software का 40 में क्या होगा A 41 computer सीधे संपर्व करता है computer सीधे संपर्व करता है hard hard drive से hard drive से 41 में A होगा by 42 file extension को file के मुख नाम से नाम से पितक किया गया है पर कोई space नहीं दिया जाता है period period 42 में आपका D होगा 42 में क्या होगा D option सही होगा 43 babe मैं एक से जाना बेप पेज होते हैं जो babe server परिश्तित होते हैं site 43 में आपका B होगा 44 डेस्क टॉप पर छोटे छोटे ग्राफिक होते हैं जिनें कहते हैं icon 44 में क्या होगा C option सही होगा 45 सारुजने कि स्थानों पर सूचना display करने के लिए सामान तर किसका परियोग किया जाता है monitor एवं overhead project 45 में आपका C है 46 नेमलिकित में से कौन सी computer की programming बासा नहीं है जो नीचे option दिये गए इनमें से computer की programming भासा नहीं है basic है photon है laser नहीं है आपकी पासकल भी है तो इसमें क्या होगा C question number 46 में आपका C होगा 47 सेंतालीस सेंतालीस question आपका control, shift और alt की क्या कहलाती है इन्हें कहते है modifier 47 में आपका A 48 CPU का क्या कारे CPU का क्या कारे processing करना 48 में B 49 किसी मेमोरी डिवाइस में कौन सा सर्कीट इस्तिमाल किया जाता है फिलप फिलोप 49 में आपका C 50 dot matix printing के लिए क्या इस्तिमाल करता है print head 50 में आपका C तो यह थे आपके 15 16 टेस्ट कौन सा 16 टेस्ट था इसमें 50 questions से देखें अंगला हम लोग 17 टेस्ट में आपके और 50 questions से देखेंगे पहले आप लोग computer सामान गयान को अच्छे से पढ़ लिए क्या है कि आपको अगर अभी 5% फायदा हो रहा हुआ तो उससे आपका 50% फायदा बढ़ जाएगा मतलब इतना जरूरी है इसलिए तो आपको सलाय दी जाती है कि मौक टेस्ट जितने लगा सकते हैं उतने लगाईए क्योंकि मैं उसी से फायदा होता है तो बने रही है और पढ़ते रही है नमस्का दोस्तो तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे कंप्यूटर सामान गयान से संबन दी थे आपकी कुछ मत्पून कुश्चन्स और उनके आंसर्स तो अभी तक इस तरह कि हम लोग 16 टेस्ट आपके देख चुके हैं कितने 16 और यह आपका 17 टेस्ट है तो इससे पहले अगर आप लोगोंने कंप्यूटर सामान गयान को अच्छे से नहीं पढ़ा है डेटेल के साथ विस्तार के साथ तो उससे जाकर पढ़ लें उसके बाद आप लोग मौक टेस्ट लगाए तो बहतर होगा और आपको फायदा भी रहेगा ठीक है तो इसमें हम लोग हमारी तरब से भी आपको कंप्यूटर सामान गयान का पूरे लेक्चर तेरे चोदर लेक्चर हैं चेप्टर वाई चेप्टर बताएगए और कंप्यूटर क्लासिस के नाम से जो फिलेलेष्ट सूची है उसी में आपकी सभी लेक्चर डले गए हैं इतना याद रखी अगर आप लोग उन सभी लेक्चरों को पिलस जो हम लोग मौक टेस्ट लगा रहे हैं इन्हें आप लोग कवर कर लेते हैं तो कंप्यूटर सामान गयान से आपका कोई भी कुश्चन साथ आए आप सॉल्व करने की इस्तिती में होंगे फिर चाहे वो लिकित रूम में हो फिर चाहे अबजेक्ट रूम में क्योंकि साधान सब्दों में और बहुत ही डिटेल में पढ़ाए गया है अब जैसे आप CPU का सॉट फॉर्म है इसका फ्ल फॉर्म इसके लिए हम लोगोंने Class पूरी एक पूरा lecture ही इसी पर बनाया है शॉट फॉर्म फॉल्पॉर्म क्या हुता है जो भी आपकी Computer class Computer की सॉट फॉर्म है उनके विस्तार बताय गया है और तो वहां जाक вас देख ले देख लें तो चली कुश्चन नमबर पहला देखते हैं सत्रे भी टेस्ट का पहला है मारा मॉनीटर और हार्ड ड्राइब जैसे अधिक पावर हंग्री कम्पोनेंटों को फाय आइडल आइडल लखने पर होता है हाईवर नेशन कुश्चन नमबर एक में क्या होगा आपका ए क्या होगा ए ओप्शन सही होगा दूसरा कुश्चन है हमारा हार्ड डिस्क ड्राइब को स्टोरेज माना जाता है नॉन बॉलिटाइल नॉन बॉलिटाइल कुश्चन नमब दूसरे में क्या होगा भी तीसरा है हमारा सौर्ट कट्स और अनविशेश कारेओं के लिए की और की अनकीज के साथ कॉम्बिनेशन में प्रयोग किया जाता है सौर्ट कट्स और अनक विशेश कारेओं के लिए कंट्रोल की और सौर्ट अल्ट की अनकीज के साथ कॉम्बिनेशन में प्रयोग किया जाता है कुश्चन नमब तीन में आपका ए ओप्सन बिल्कु सही है कुश्चन है हमारा चार और सरवादिक सामान इन्पुट डिवाईस है कीबोड कीबोड और माउस सामान सरवादिक सामान इन्पुट डिवाईस है कुश्चन नमब चार में क्या होग आपका डी चल दें कुश्चन नमब पांच की तरह नए नाम सहित या नए लोकेशन पर किसी विद्धमान फाइल को सेब करने के लिए आपको कमांड का प्रयोग करना चाहिए Save as 5 में आपका A होगा Sorry, 5 में C होगा क्या होगा 5 में C ओप्सन Question है मारा चटवा User Application Software को Connect करते हुए Interface के रूम में Function करते हुए किस पिकार का Software Computer प्रोसोसों को मैनेज करता है Operating System Question No.6 में आपका D हो Question है मारा साथ CPU का वय भाग CPU का वय भाग जो अन सभी Computer Components की गतिविदियों को Coordinate करता है वय निमले खित है Control Unit क्या है Control Unit साथ में आपका C साथ में क्या होगा C Question है मारा आठ Access देने से पहले Computer User नामों और पासवर्डों को मैच करने के लिए चेक करता है Database क्या करता है Database चेक करता है आठ में आपका D है Question है मारा 9 क्या है Database में Fields Calculation करने के लिए प्रियोगत नंबर इस्टोर करते है Alpha Numeric 9 में क्या होगा आपका C 9 में आपका C option सही है Question है मारा 10 Hardware और Software का एक combination है जो Computing डिवाइसों की बीच सूचना के आधन पेदान की सुविधा पेदान करता है Network 10 में क्या होगा आपका A option बिलकुल सही होगा Question है मारा क्या है Name लिखित में से कौन सा कथन सत्थ है निमलिकित में से कौन सा कथन सत्थ है Virtual Memory Heart Drive पर Space है जहां Operating System Memory Wound होने पर Data Store करना आरम करती है 11 में आपका A होगा Question नमर 11 में क्या होगा A option चलते हैं Question नमर 11 की तरह क्या Question नमरा है का परियोग करते हुए बेपेच का कोड लिखा जाता है Pearl का परियोग करते हुए बेपेच का कोड लिखा जाता है 13 नीचे दिये गए सभी पद Speed Seat Software से सम्मद है सिवाय के किसके Virus Detection 13 में आपका D होगा 13 में क्या होगा D सही Question है मार 14 ऐसे डिवाईस हैं जिनका परियोग Telecommunication Line Over Data Transmit करने के लिए किया जाता है क्या है इनमें Modem 14 में क्या है C Modem ऐसे डिवाईस हैं जिनका परियोग Telecommunication Line Over Data Transmit करने के लिए किया जाता है 14 में आपका C Question है मार 15 C भासा में लिखे गए प्रोगरामों को किसके दोरा मसीनी भासा में अनुबादित किया जाता है Operating System 15 में आपका C 15 में क्या होगा C Question है मारा 16 Hyperlink को Keyboard द्वारा Insert करने के लिए कौन सी shortcut की उपलब्द है Ctrl प्लस G 16 में आपका A होगा 16 में क्या होगा A Question है मारा 17 Computer Data gather करते हैं इसका अर्थ है कि भे उप्रियोग करताओं को Data करते हैं Input 17 में आपका B होगा 17 में क्या होगा B यह Option बिल्कुल सही है Question है मारा 18 Ctrl प्लस Home की के प्रियोग से करसर डोकुमेंट के में पहुँच जाता है कहां पहुच जाता है यह पहुच जाता है आर्व में 18 में आपका C होगा 18 में क्या होगा C Question है मारा 19 एक प्रिकार की स्थाई में मोरी है जो इस्टार्ट अप के लिए कम्प्यूटर को जिनकी जरूरत होती है उन सभी इन एक्सेंस को होल करती है और पावर बंद करने पर यह एरेज नहीं होती है 19 में आपका रॉम क्या होगा? D होगा 19 में आपका D होगा Question है मारा 20 किस ब्यूट में आप किसी पिश्टूती करन की स्लाइडों कुक्रम में लगा सकते हैं? Slide Sorter View 20 में क्या होगा आपका? B Question है हमारा 21 इसमें कम्प्यूटर का कौन अनिवार भाग नहीं है? Monitor है, RAM है, माउस है, लेकिन इसके नहीं है 21 में क्या है? B Question है हमारा 22 Hard Disk की चमता मापी जाती है Gigabyte से, यानि की GB से किस में? GB में 22 में आपका C होगा, ठीक है? Question है हमारा 23 CPU से, CPU से, कम्प्यूटर के सभी अंग operate होते हैं तथा जिस परणाली से ही है, काम होता है, वह कहलाती है Operating System Question नमर 23 में आपका क्या होगा? C Question है हमारा 24 RAM को कहा जाता है RAM को कहा जाता है क्या कहते हैं RAM को? RAM को कहते हैं, बॉलेट टाइल भी कहते हैं, आइस्थाई मेमोरी कहते हैं यानि कि 24 में आपका E होगा A, B, दोनो 24 में E option सही है Question है हमारा 25 Computer की Man Memory के भाग है Computer की Man Memory के भाग है RAM है और ROM भी है यानि B और C दोनों सही है E option आपका सही होगा 25 में क्या होगा? E option सही B और C दोनों Question है हमारा 26 क्या है? सूचना सेयर करने के लिए एक दूसरे से connected दो या दो से अधिक computer से बनता है Network 26 में क्या होगा? 26 में होगा आपका A Question है हमारा 27 Unsolested email को क्या कहते है इसे कहते है Spam क्या कहते है Spam 27 Question है 28 का प्रेयो करते हुए पहले computer program किये गए थे Machine language 28 में क्या होगा? B होगा 28 में क्या होगा? B Question है हमारा 29 कौन सा program Computer के बेविन भागों का नियंतन करता है और उप्यो करता को Computer के साथ Interact करने देता है Operating System 29 में आपका B होगा 29 में क्या होगा? B Question है हमारा 30 Philoppy disk में डेटा नामक रिंग्स पर record किया जाता है Text, Tracks 30 में क्या होगा? C 30 में आपका C होगा Question है अब आपका 31 Microsoft Office Excel Document में मैं से पिते एक सेल अपने एड्रेस से रिफर किया जाता है जो है क्या है? Cell का row और column लेवल 31 में आपका D होगा 31 में क्या होगा? D Question है मारा 32 3.5 आकार वाली फिलोपी की भंडार चमता है 1.44 MB कितनी? 1.44 MB एए option 32 में आपका सही है Question है मारा 33 Bar Coding में कितने एक्छर होते हैं? Bar Coding में आपके 33 अप्छर 33 में क्या होगा? 10 अप्छर होते हैं Bar Coding में कितने अप्छर होते हैं? 10 ठीक है? एए option बिल्कुछ सही है Question हमारा क्या है Question? 34 Computer screen पर Blank करने वाले पिती को कहते हैं क्या कहते हैं? Cursor 34 में आपका E होगा 34 में क्या होगा? E 35 Data को logical sequence में arrange करने को कहा जाता है क्या कहा जाता है? Sorting 35 में आपका C होगा 35 में क्या होगा? C चलते हैं Question No. 36 की तरह OSI Model की Layers होती है 7 कितने A option सही है? 36 में आपका A है Question है मारा 37 Number Paid की Directional Arrow की रूम में Act कराने के लिए आपकी दबाते हैं क्या दबाते हैं? Num Lock 37 में आपका A होगा 37 में क्या होगा? A option Question है मारा 38 CPU के लिए सामान गड़ित परभाउम करता है ALO क्या करता है? ALO 38 में आपका A है 38 में क्या है? A Question है आपका 49 Software के Software के मैं कमान्डों और options सों की सूचिया होती है Menu बार में किसमे? Menu बार में 49 में आपका B होगा 49 में क्या होगा? B Question है आपका 40 क्या है? से बे सारी वेबसाइट हैं और पेज दिख जाते हैं जो आपने एक समयाओदी में देखे होते हैं History List 40 में आपका C होगा 40 में क्या होगा? C Question है मारा 41 Map पिस्तुती करन्ट की बेभिनने स्लाइडों को की बाहरी रोपने का होती है Outline भाग 41 में क्या होगा? C 41 में आपका C होगा Question है मारा 42 यदि आप सिंग्रिनल को D-grade किये बेना Network की लंबाई बढ़ाना चाहते हैं तो आपका प्रयोग करेंगे Switch का किसका? Switch का 42 में आपका D होगा 42 में क्या होगा? D फर आपका Question 43 निम्न में से क्या Excel का Build in Function नहीं है Total 43 में क्या है? A 43 में आपका A Option बिलकुश सही है 46 एक Private Corporate Network होता है जिसे केबल कंपेनी के कर्मचारी इस्तेमाल करते हैं Intranet क्या होता है? Intranet होता है 44 में आपका D 44 में क्या है? D 45 यदि आप एक सब्द टाइप करते हैं जो Word Dictionary में नहीं है तो उस सब्द के नीचे एक Baby Underline दिखती है लाल क्या दिखती है? लाल लाइन दिखती है 45 में आपका A होगा Question है हमारा 46 Work Seat पर Horizontal और Vertical Line होती है उन्हें कहते हैं क्या कहते हैं? Grid Lines 46 में आपका D होगा Question है हमारा 47 Slide से आउट Layout चुनने के लिए कप्रियों करते है Layout गैलरी का 47 में आपका C होगा 47 में क्या होगा? C 48 MS Word की बिंडो को 2 या 2 से अधिक भागों में बाटने की भी दी को कहते हैं क्या कहते हैं? इससे कहते हैं Page Break 48 में आपका B होगा 48 में क्या होगा? B 49 एक test जिसे आप Page के Bottom में Print करना चाहते हैं Photo 49 में क्या होगा? D Question है हमारा Last 50 क्या है? यदि bit X dot 25 इस्टेंडर्ड में एक सेट किया जाता है तो इसका अरत हुआ X यदिक Packet M 50 में क्या होगा? C तो चलिए ये था आपका 17 वा टेस्ट अंगली क्लास में हम लोग 18 टेस्ट की बारे में बात करेंगे आपके नमस्कार दोस्तों तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे कंप्यूटर सामानग्यान से संबन दीथ आपके कुछ मात्पून क्वेश्चन्स और उनके आंसर्स ये सभी क्वेश्चन्स आपके वन डेव जान को ध्यान में रखते हुए सॉल्व किये जा रहे हैं तो इस तरह के अब लोग अभी तक 17 टेस्ट आपके खतम कर चुके हैं यह आपका 18 रहवा टेस्ट है कौनसा? 18 रहवा याद रखिए पहले आप लोग कंप्यूटर सामान ग्यान को चेप्टर वाई चेप्टर पढ़ लें उसके बाद मौक टेस्ट लगाएंगे तो बहतर रहेगा आपके लिए और हमारी तरब से भी आपको कंप्यूटर सामान ग्यान पढ़ाए गया है वो आपके कंप्यूटर क्लासिस के नाम से जो फिलेलेस्ट सूचे है उसमें चेप्टर वाई चेप्टर सब कुछ आपको बताया गया अच्छे से पढ़ लिए इतना कह सकता हूं कि अगर आप लोग उन चेप्टरों को फिलेस्ट जो आम लोग मौक टेस्ट सौल करना है इन्हें कंप्लीट कर लेते हैं इन्हें कबर कर लेते हैं तो आपका कोई भी गलत नहीं होगा तो चलिए अठारवी कुश्चन का लोग अठारवी टेस्ट का पहला कुश्चन देखते हैं पहला कुश्चन है हमारा इसेल्स दो यादिक चुने हुए सेल्स को कमाइन कर एक सिंगल सेल क्रियेट करता है यानि कि कुश्चन नमबर एक में आपका बी ओप्सन बिलकुछ सही होगा दूसरा कुश्चन है आपका कंप्यूटर का मुख भाग है क्या है कंप्यूटर का मुख भाग है इसका सिस्टम यूनिट कंप्यूटर का मुख भाग है सिस्टम यूनिट ए ओप्सन बिलकुल सही है कुश्चन आता है आपका तीसरा भारत के पास एक सुपरकंप्यूटर है जिसका नाम है भारत के पास एक सुपरकंप्यूटर है जिसका नाम है परम परम आपका भारत का सुपर कंप्यूटर है याद रखिए बदलते रहते हैं आखरे कि और भी आप सुपर कंप्यूटर आ चुके हैं तो यह समत लेजिए लेकिन हाँ भारत का पहला कंप्यूटर सुपर कंप्यूटर परम था चलते हैं कुछन नमर चार की तरह सबसे पहला मिनी कंप्यूटर है सबसे पहला मिनी कंप्यूटर है आपका PDP-8 कौन सा PDP-8 है पांच बे कंप्यूटर जो आकार में बहुत बड़े होते हैं तथा जिनकी संगरह चमता भी अधिक होती है कहलाते हैं क्या कहलाते हैं मैंप्यूटर कंप्यूटर को कुश्यन है हमारा पांच में D होगा क्या अंसर होगा मैंप्यूटर कंप्यूटर के पिकार है पुद्देश के आधार कर कंप्यूटर के पिकार है कि दो कि दी ऑप्सन सही है चटवे कुश्यन में कि कुश्यन है मारा साथ क्या है साथ रॉम में उपस्थित इस्थाई प्रोग्राम प्रोग्रामों को क्या कहते हैं एसी कहते हैं B-O-B-I-O-S दी ऑप्सन विलकुछ सही है कुश्यन है आठ अपरेटिंग सेस्टम सरवादिक पिछली सॉप्ट्वेयर है अपरेटिंग सेस्टम सरवादिक पिछली सॉप्ट्वेयर है सेस्टम आठ में आपका C होगा आठ में क्या होगा? C नौ डेटा पर अंक गड़ीती है और तारीक की क्रियाएं करता है A-L-U नौ में आपका C होगा नौ में क्या होगा? C पुशन है दस हार्ड डिस्क हार्ड डिस्क की गती कितनी होती है? 3600 यानि 3600 चक गती मिनिट D option सही है दसमें कुशन है हमारा 11 क्या कुशन? इंटेल 80286 की चमता कितने ट्रांजिस्टरों के बराबर होती है? 13000 11 में क्या होगा? C कुशन है बारे manframe गंप्यूटर का उधारन है manframe कंप्यूटर का उधारन है इन में से कोई नहीं है बारे में आपका E होगा बारे में क्या होगा? E option क्विश्यन हमारा तेरे बे कंप्यूटर जो सबसे अधिक संगर है छमता वाले तुथा सबसे अधिक गतीव आले होते हैं कहला इसमें क्या होगा सुपरकम्प्यूटर तेरे में आपका सी होगा क्विश्यन हमें आपका चौदर अपने डॉक्यूमेंट के सभी मार्जिन्स को सैट करने की विदी को कहा जाता है क्या कहते हैं पेज सैट अप क्विश्यन नमर्च चौदर में आपका ए होगा पंद्रे बेसिक कंप्यूटर भासा है बेसिक कंप्यूटर भासा है चत्वर्थ पीडी की पंद्रे में आपका डी होगा पंद्रे म क्या होगा डी चलते हैं क्विश्यन नमर्च सूले की तरफ क्या एक सूले इन में से हाई लेवल लेंग्वेज है कौन सी है नमर्च में से हाई लेवल लेंग्वेज है इन में से कोई नहीं सूले में आपका इ होगा सूले में इ कुश्यन है सत्रे मूल आसकी सूची में कुल कितने कूट होते हैं क्या हैं मूल आसकी सूची में कुल कितने कूट हैं 128 सत्रे में आपका C 18 निम्नमें से कौन सी नभीन उपयों में आने वाली कम्प्यूटर भासा है निम्नमें से कौन सी नभीन उपयों में आने वाली कम्प्यूटर भासा है C Q. 19 आई वी एम की कंप्यूटर सिंखला जो माइक्रो चैनल सरजना M.C.A. पर आधा रहे थे PS2 क्या है PS2 LOTS 123 यानि की 123 एप्लीकेशन प्रोग्राम का अधिकारिट प्रोग्राम निम्न में से कौन सा है बिंडो 20 में आपका A है Question है आपका 21 I are M की घटक है Data Processing Office Information Telecommunication A सभी 21 में आपका E होगा 21 में क्या होगा? E 22 सामान उद्देश के सॉप्ट्वेर के उधारन है MS Word, MS Excel, Photoshop A सभी 22 में आपका E होगा Question है 23 माना और कम्प्यूटर के मद्द परस पर संपर्ट इस्थापित करता है 23 में क्या होगा आपका? Software 23 में आपका A Question है हमारा 24 Keyboard के पिकार है Keyboard के पिकार है Serial Keyboard Parallel Keyboard A भी दोनों होगा 24 में क्या होगा? D चलते हैं Question 25 की तरफ जब आप माउस के बाहे बट्म को जल्दी जल्दी दो बार दबाते हैं और छोड़ते हैं तब आप करते हैं क्या करते हैं आप? Double clicking 25 में आपका C है 25 में क्या है? C Question है आपका सत्ता है 26, sorry 26 Time sharing सिस्टम के विसे में कौन सी बात सत्ते हैं? Time sharing system के विसे में कौन सी बात सत्ते हैं? पितेक कारी को समान Time slot किया जाता है 26 में आपका C होगा Question है मारा 27 दो कम्प्यूटर जिस सब रफ्तार से डेटा की अदला बदली करते हैं या संपेशिट करते हैं उसे क्या कहते हैं? Communication speed या रेट 27 में आपका A होगा 27 में क्या होगा? A Question है 28 क्या है? Document के दाएं ओपर ही कोने पर इस ते तीन बटनों को कहते हैं Control बटन 28 में आपका E है Question है 29 निम्लिकित में से connectivity का उधारन कौन सा है? Internet 29 में आपका A होगा 29 में क्या होगा? A Question है आपका 30 Software code में तुटियां डूणने की एक पिक्क्रिया है Software code में तुटियां डूणने की एक पिक्क्रिया है Testing 30 में आपका B होगा 30 में क्या होगा? B Question है 31 Computer system में के मात्यम से text और numerical data में पिरवेश करने की 35 सरवादिक सामान पदिती है Keyboard 31 में आपका A होगा 31 में क्या होगा? A option Question है Question है हमारा बत 30 Question क्या है? 32 अपने email account से बाहर आने के लिए निवलिकत में से कौन से बेदी का प्रयोग किया जाता है Sign out 32 में आपका C होगा 33 Shortcut की इच के उपयोग से पैर अगर आपको center करने के लिए प्रेस किजिए Ctrl प्लस E Question 33 में आपका B होगा Question Question है हमारा 34 Excel बिंडू का कौन सा चित मान इवं सूथ एंटर करता है Formula War 35 में आपका C होगा 35 में क्या होगा? C Question है हमारा 36 क्या है एक बैंक 32 बिट डाटा वाले 486 सिस्टम को पॉपूलोड पॉपू लेट करने के लिए कितने यानि 30 बिट SI MMS की आवस्यक्ता पड़ेगी 4 36 में आपका C होगा 37 जब सिस्टम को पावल दी जाती है तब डेटा को बैटरी की लाइब के साथ मैंटेन करने के लिए कंप्यूटर BIOS में क्या रहता है? CO Sorry CMOS 37 में आपका A होगा Q37 में आपका A option बिल्कुल सही चलते हैं Q38 की तरब 100 POST Sinclair Error Code कि समस्या को विदरसित करता है? System Board 38 में आपका C होगा 49 जब कंप्यूटर BIOS में Set Downing डाला जाता है तब है विवन रॉम चिम में संगेट निर्देश कॉपी किया जाते हैं 49 में आपका A है 40 निम लिखत में से कौन MS Office में है? वेप अधिक तम तथा निउन तम जून साई दरसाता है 10 100 10 एवं 100 कुश्चेन हमारा 41 याद रखिए 40 में आपका 40 में निम लिखत में से कौन MS Office में? बेप अधिक तम निउन तम जून साई दरसाता है 20 और 250 याद रखिए अगर इस तरह के कुश्चन्स गलती हो जाती ही कभी मुश्य तो आप लोग उसका सही आंसर कमेंट बोक्स में लिख दिया करेंगा जिससे कोई दूसरा आता है तो उसे सही आंसर पता चल सके मेरी तरब से तो बैसे पूरी कॉसेश रहती है कि आपको सही ही आंसर पताए जाए लेकिन फिर भी अगर गलती हो जाती है तो उसे सही करके कमेंट बोक्स में लिख दिया करेंगा 41 इस्टोरेज डिवाइस पर जो मैन फोल्डर होता है उसे क्या कहते हैं रूट डायरेक्टरी 41 में आपका C कुशन है मारे 42 जब आप PC बूट अप करते हैं तो क्या होता है ऑपरेटिंग सिस्टम के अंस डिस्क से मेमोरी में कॉपी होते हैं 42 में आपका A होगा 42 में क्या होगा A 43 इमेल भेजना जैसा है इमेल भेजना जैसा है पत लिखने के 43 में आपका A होगा कुशन है 44 किसी सिंगल एंटिटी संबंदी डेटा का विवस्तित कनेक्शन है क्या है डेटावेस 44 में का C होगा कुशन हमारा 45 क्या है कुशन आपकी कंप्यूटर के डेटा को नस्ट करने के लिए हैं डेजाइन किये प्रोग्राम को जो दूसरे कंप्यूटर को इनकर करने के लिए कर सकता है उससरे कहते हैं जैसे कहते हैं व्यायरस क्या कहते हैं व्यायरस देजाने किए जाते हैं कि 45 में आपका डी होगा कुश्चन है माद 46 आम तोर पर अधिकांस बैखते कंप्यूटरों लेक्टरों ब्लैक्टॉपों की कीबोर्ड के नाम से फ्लोप्विरी है कि डव्लू क्यू डव्लू ए आर टीवाई क्या होगा कि इसमें इसमें होगा आपका कि यह ओप्सन कि 47 एक ऐसा प्लियर जिससे ओडियो वावीडियो सीडी को चलाया जा सकता है MPEG 47 में क्या होगा एक कुश्चन है 48 आधुनिक मैन फ्रेम डिजिटल कंप्यूटर की चमता है आधुनिक मैन फ्रेम डिजिटल कंप्यूटर की चमता है 10 की पावर माइनस 12 MB पर सेक्ट 48 में आपका D होगा 49 कंप्यूटर में डिस्क कहां डाली जाती है डिस्क ड्राइब में कुश्चन है मारा 50 IT का पूरा नाम है Information Technology जो आपके IT ये संचिप्ट नाम है इसी तरह के जितने भी आपके कंप्यूटर से संबंधित इनके लिए अलग से हम लोगों ने किलास ली हुई है वह सभी क्लास हैं भी आपकी उसी में डली हुई है तो एक बार आप लोग complete computer classes के नाम से यो playlist सूची है उसे एक cover के लिए उसमें जितने भी lecture पड़े हुए है उसे cover कर लिए उसके बाद बताईए कि आपका कौन सा questions चूटा है नहीं चूटेगा उसके बाद गर आप लोग उसे solve कर लेते हैं या उसे cover कर लेते हैं तो आप सभ 3 questions solve करने की स्थिति में होंगे और बहतर परीके से ठीक है तो यह था आपका 18 वा टेस्ट 19 वी टेस्ट की बारे में हम लोग आँगे बात करेंगे हेलो दुस्तों तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे computer सामाने यान से संबंदी आपके कुछ मात्मों questions और उनके answers यह सबी questions objective में है तो यानि कि हम लोग computer जी के mock test solve कर रहे हैं तो इसमें अभी तक हम लोग 18 टेस्ट आपिस कतम कर चुके हैं यह आपका 19 वा टेस्ट है ठीक है याद रखिए अगर टेस्ट दने से पहले आप तो computer सामान गयान को detail यानि की बिस्तार से पढ़ लें तो आपके लिए बहतर होगा ठीक है कहीं से भी पढ़ें और हमारी तर computer classes के नाम से जो आपकी playlist सूचिए उसी में सभी lecture पढ़े हुए हैं chapter by chapter इतना कह सकता हूं कि अगर उन्हें आप लोग कबर कर लेते हैं उन chapter को पिल अप लोग यह mock test solve कर रहे हैं जो हम लोग अभी लगा रहे हैं इन्हें भी कबर कर लेते हैं तो computer सामान गयान से आपका कोई यूई questions नहीं चूटेगा रिचायव लिकित रूप में हो रिचायव और अब्जेक्ट रूप में सभी solve करने की स्थिथी में आप पहुंच जाओ गया तो चलिए 19 में टेस्ट काम लोग पहला questions देखते हैं क्या है computer का नियंतर्ण computer का नियंतर्ण कैन किसी कहते हैं Central Processing Unit यानि की CPU को 21 में आप एक क्या होगा 19 में आपका question नमर एक में आपका D option होगा क्या है Question है आपका दूसरा क्या है स्की भासा का विकास किस के द्वारां किया गया था किस के द्वारां किया गया था तो इतहे आपके Dennis Richie Dennis Richie कुश्यन नमर दूसरे में आपका B option सही है कुश्यन आपका तीसरा Memory cell क्या है Memory cell मुख memory के में भंडारण की आधारबूद एकाई है कुश्यन नमरज तीन में क्या होगा आपका C Question है आपका चार Primary Memory को भी कहते हैं क्या कहते हैं? Man Memory Primary Memory को Man Memory कहते हैं Question है हमारा पांच Rom मुख Memory का ही एक अन हिस्सा है इसका पूर्ड रोप क्या है? Read Only Memory क्या होगा? B Option सही होगा याद रखें इस तरह कि जो भी सौट संचेप नाम होते हैं इनका पूरा नाम जो भी कम्प्यूटर से संबंदी ताकरी सौट पूम है उनका पूरा नाम है पूर्ड रोप उनके लिए हम लोगोंने एक अलग से बिलकुल Separate आपकी क्लास ली गई है तो ये सभी उसी में पढ़ी हुई है Complete Computer Classes के नाम से जो फिलेश्ट सूची है तो उसी में दली हुई है एक बार आप लोग कबर जरूर के लीजिए देख जरूर लीजिए अगर नहीं पढ़ना है पर भी देख लीजिए क्योंकि बहुत ही साधान सब्दों में पढ़ाए गया है और बहुत कुछ उसमें मताए गया है आपको Question है आपका चटबा क्या है? Secondary Memory है Secondary Memory है System, Program और Data File संग्रे करती है आपकी Second Memory Question नमर चटबे में आपका ए है अब Secondary Memory क्या होती है ROM क्या होता है CD-ROM क्या होता है इस सभी RAM क्या होता है इन सभी कुछ Detail में वहां पढ़ाए गया है तो अगर आप लोग उन्हें पढ़ लेंगे तो फिर कोई भी Question साथ है आपको आप Solve करने की स्तिती में बहुत बहतर तरीके से कर पाएंगे उसे साथवा Question है हमारा Secondary Memory Non-Bolatile होती है या इस्ताई तोर पर Data Store करने में सक्चम हो सकती है और जरूरत पढ़ने पर Data Supply कर सकती है इसलिए इसे भी कहा जाता है क्या कहते हैं इसे Secondary Storage Media Question है नमल साथ में आपका B होगा Question है आठ क्या है आज कल किस किस साइज की फिलोपी डिस्क प्रियोग में आती है 5.25 इंच और 3.25 इंच आठ में क्या होगा आपका एव उप्शन सही होगा Question है हमारा 9 क्या है TPI किस चीज को दर्साता है TPI किस चीज को दर्साता है क्खलॉपी की छमता 9 में क्या होगा आपका C 10 CD-ROM निमलिकित में से किस का उधारन है Optical Memory का 10 में आपका A होगा Question है हमारा 11 Irraceable Optical डिस्की की विसेशता क्या है इस पर बार बार मिटाकर बार बार लिखना संभव है 11 में आपका A होगा 11 में क्या होगा A Question है हमारा बारे क्या है Data कहां भेजना है यहां कहां से लिखना है लिखा जाता है इसके लिए कौन सी बस प्रयोक्त होती है Address Bus Data कहां भेजना है यहां फिर कहां से लिखा जाता है इसके लिए कौन सी बस प्रयोक्त होती है यह है आपकी Address Bus 12 में क्या होगा आपका D Question है 13 Keyboard एक प्रमुक Input Device है इसकी मदस से क्या करते है समस्त सूचना कंप्यूटर को भेज़ते है 13 में आपका B Question है 14 माउस को और किस नाम से पुकालते है Pointing Device 14 में आपका D Question है 15 इस कहने से समदी कौन सतत सही है यह हर Image को Digital Image में बदलता है 15 में आपका B होगा Question है 16 O, M, R से समदी कौन सतत सही है Computer द्वारा पड़े जाने युग कागच पर लगी निसान को पहचानता है आप लोग पेपर देने जाएंगी तब O, M, R सीट मिलती है अगर आपका ओप लाइन पेपर गुगा तो 16 में आपका A होगा Question है 17 O, V, R किसका संचिप्त रूप है O, V, R किसका संचिप्त रूप है Optical, Barcode, Reader का 17 में आपका C होगा इस तरह के जो संचिप्त रूप होते हैं Sort form, उनकी full form इस तरह के questions जाना पूँचे जाते हैं computer में तुन्हें जाकर पढ़ लें एक बार अच्छे से एक बार complete कर लें उसके बाद थोड़ा अंदाजा बना रहता है कभी आप परीक्चा में बैठ रहे हैं तो आता भी यह questions तो आप solve करने की स्थिति में होते हैं कुश्यन है अठारे computer के जरिये भेजी गई सूचना है और निर्देश जिस machine के द्वारा कागज पर मुद्धित होते हैं उसे क्या कहते हैं उसे कहते हैं प्रेंटर अठारे म्याकर डी कुश्यन है उन्नी एक बार में एक पूरी लाइन मुद्धित करने वाले प्रेंटर को क्या कहलाता है लाइन एंड लाइन एंड पेज प्रेंटर 19 में आपका C होगा कुश्यन है 20 लेजर प्रेंटर किस सेंडी का प्रेंटर है तो यह आपका नॉन इंपक्ट प्रेंटर कुश्यन नमर 20 में आपका D होगा कुश्यन है 21 मेमोरी इंपूट और आउटपूट डिवाइसेज डिवाइसेज को नियंतित करता है 21 में आपका A होगा कुश्यन है 22 CPU का वए भाग जो हाड़वेर की खिलियाओं को नियंतित और संचालित करता है कहलाता है क्या कहलाता है CU 22 में आपका A होगा 22 में क्या होगा A Qश्यन है मारा 23 वए भाग जो कंप्यूटर की बास्तवे गड़नाओं यानि की जोड गठाव गड़नाओं भाग और तुलनाओं का कार करता है कहलाता है इसे क्या कहते है A.L.U Qश्यन नमर 23 में आपका B.Option बिलकुर सही होगा Qश्यन है मारा 24 24 क्या है डेटा वर प्रोसेसर को भविस्ट के लिए संग्रह करने करके रखने को कहते है इस्टोरेज 24 में आपका A है Qश्यन है 25 C.P.E.U के माइक्रो प्रोसेसर पर तीन भागों का परिपत होता है B है C.U.A.L.U. रजिस्टर ये सभी होगा 25 में आपका E होगा 25 में E.Option सही होगा Qश्यन है 26 P.E.U.S की चालन के लिए किस नेटवर्क का परियोग किया जाता है P.E.S.T.N. नेटवर्क का 26 में क्या होगा B 27 27 वायरेस कंप्यूटर सिस्टम को किस पेकाल संक्रमित करता है संक्रमित प्रोग्राम या डिस्क चलाने से 27 में आपका B होगा कुश्यन है 28 नेमलिकित में से कौन सपद केवल नेटवर्क का कनेक्शन है जिसे साथ जोडा जा सकता है इंट्रानेट 28 में का C होगा कुश्यन है 29 ग्यात सॉप्ट्वियर बग के लिए रिपियर जो सामानता इंट्रनेट पर बिना चार्ज उपलब्द होता है उसे कहते हैं क्या कहते हैं वर्शन 29 में आपका A उप्शन सही है क्यूश्यन है 30 यथा कंप्यूटर संबंदी गति विदियों में प्रियुक्त USB का पूरा रूप क्या है यूनिबर्सल सीरियल बस यूनिबर्सल सीरियल बस 30 में क्या होगा आपका D 31 प्रिजन्टेशन या सिलाइड सो तियार करने के लिए सामानता कौन सा एप्लिकेशन इस्तिमाल किया जाता है Photoshop प्रिजन्टेशन प्रिजन्टेशन इस्तिमानता क्याते थे लिए होगा कि पुश्चन है 33 वायरलेस मोबाइल डिवाइसे को इंटरनेट और उसकी सर्विस जैसे सर्फिस जैसे की बेब और इमेल प्राप्त करने की आग्या देता है पेब डबलू ए पी 33 में आपका C होगा कुश्चन है आपका 34 DOS एलॉपी डिस्क में नहीं होता है क्या नहीं होता है Virtual Memory नहीं होता है 34 में आपका T है कुश्चन है हमारा 35 Data Waste Development के दोरान एकत्यत की गई सारी सूचना में स्टोर होती है इस सूचना आपकी स्टोर होती है रेपो जेटरी में 35 में आपका A होगा 36 में क्या 36 कुश्चन है अंगला लो पावर USB डिवाइस में पावर सप्लाई कैसे होती है USB केबल द्वारा 36 में आपका D होगा कुश्चन है हमारा 37 99 सब्दे संब्दी थे 99 सब्दे संब्दी थे आपका किस से संब्दी थे 10 की पावर माइनस 9 M 37 में C होगा कुश्चन है 38 N1 में Improvement एक गर्दिक गर्दतक के द्वारा संब्द होगा वह था John Wynn Newman 38 में आपका A होगा 49 N bit Code को Code को प्रियोग करते हुए Bit pattern की संख्या होती है 2 की पावर N यानि कि 49 में आपका C होगा Qsion है आपका 40 Computer में प्रियोक्त गड़ित कहलाता है Computer में प्रियोक्त गड़ित कहलाता है Boolean algebra 44 में आपका B होगा 41 1 Pentium 4 में transistor होते हैं 40 million Question नमर 41 में आपका D होगा Question है 42 Winery को decimal में एक्सेस करने के लिए नेम लिकित में किस की पावर लेनी पड़ती है 2 की 42 में आपका B होगा Question है मारा 43 क्या है IC का बर्गी करण पराधारित होता है Transistor की संख्याप 43 में आपका C Question है 44 Supercomputer के साथ प्रात्मिक तोर पर किस पेकार की processing Speed measurement का प्रियोग किया जाता है तो यह आपकी Phelaps 44 में क्या होगा C 44 में C होगा Question है मारा 45 Interface के एक समय में 1 bit transmit करता है Serial 45 में आपका C है Question है 46 Bill Grates ने कौन सी किताब लिखी The road ahead 46 में आपका B है 46 में क्या है B option Question है 47 Google द्वारा इंटरनेट पर चलाई जा रही सामाजिक नेट्वर्क से बाकर नेमलिखित में से क्या नाम है Order, or cut क्या है Or cut, or cut Question है 48 नेमलिकित में से किस सॉप्ट्वेय और कपनीन है अपना सेक्षिक पोटल Unlimited Potential भारत में हाल ही में प्यार्म किया है Microsoft 48 में आपका A होगा Networking सब्दावली Hand Second कारत होगा Computer को Hub के साथ जोड़ना 49 में आपका A होगा Last question है 50 नेमलिकित में से वह है कौन सा है जो किसी लोगत्रीय IT Software कंपनी का नाम नहीं है Toyota 50 में आपका C होगा तो चलिए यह था आपका 19 वा टेस्ट अंगलिक स्लास में हम लोग 20 पर टेस्ट के बारे में बात करेंगे नमस्का दोस्तों तो चलिए हम लोग बात कर रहे थें कंप्यूटर सामान गयान के कुछ मत्कूण कुश्चन्स और उनके आंसर्स तो इस तरह के हम लोग मौक टेस्ट आपके कंप्यूटर जीगे के 19 देख चुके हैं यह आपका 20 वा टेस्ट है ठीक तो एक जानकारी दे दें आप सभी को कि अगर आप लोगों ने कंप्यूटर सामान गयान को डेटेल यानि की विस्तार के साथ नहीं पढ़ा है तो पहले उसे पढ़ लें ठीक क्योंकि बिना डेटेल के पढ़े आप मुस्किल है कि कोई पेपर निकाल सकें इसके लिए हमारी तरफ से भी आपका कंप्यूटर सामान गयान पूरा कबर किया गया है इतना कह सकता हूं कि अगर आप लोग उन सभी चेप्टरों को बिस्तार से पढ़ लेते हैं और इन मॉक टेस्ट को लगा लेते हैं तो आपका कोई भी कुश्चन्स गलत नहीं होगा फिर चाहे आपका लिखित रूम में हो फिर चाहे आपका ऑबजेक्ट रूम में हो तो कंप्लीट कंप्यूटर किलासिस के नाम से जो फिले लिष्ट सूची है उसे कबर करना है आपको बहुत ही साधरन सब्दों में है तो आँ जाकर देखते रहें आप लोग कबर करें तो चलिए हम लोग बात करते हैं बीस्विक टेस्ट का पहला कुश्चन्स पहला कुश्चन है आपके सामने पेज़ पर तत्यों की बहुत तिक विवस्था को डोक्यूमेंट का कहते है फॉर्मेट क्या कहते है फॉर्मेट कहते है क्या कहते है फॉर्मेट कहते है यानि कि कुश्चन नमबर एक में क्या होगा आपका बी कुश्चन नमबर एक में आपका बी option बिलकुल सही है फिर आपका question दूसरा input, output और processing device का एक साथ समूँ बना दिया जाए तो निमने को निरूपित करता है क्या है input, output और processing डिवाइसों का एक साथ समूँ बना दिया जाए तो निमने को निरूपित करता है computer system दूसरे में आपका D होगा, दूसरे में D option, बिलकुल सही है उसके बाग question है आपका तीसरा अधिकास website हों में man page होता है जो website के बाकी page के लिए द्वार का का काम करता है homepage ये questions कई वार पूँच लिया कि जो website पर हमारे सामने first page होता है man page होता है उसे क्या कहते है तो home page याद रखना तीसरे में क्या होगा आपका B option, बिलकुल सही होगा question है हमारा चार computer file के बारे में निम्न में से कौन सा कतन सत्त नहीं है क्या पूँच रहा है सत्त नहीं है यानि कि असत्त है बे एक storage माध्यम से save किया गया data संग्रह होता है यह आपका सही है पितेक file का एक नाम होता है यह भी सही है file की विशेवस्तू को एंगित करने के लिए प्रयोकता file extension देता है यह आपका गलत है file में सामानत data होता है यह भी आपका सही है तो question number 4 में आपका c option होगा गलत क्या होगा c option 4 का उसके बात question है आपका 5 एक box है जिसमें computer system का सरवादीक smartphone भाग होता है system unit 5 में d होगा question number 5 में क्या होगा d option question है आपका चटवा digital घड़ी में किस पेकार का computer पाये जाता है digital जो आक घड़ी है इसमें किस पेकार का computer पाये जाता है इन में से कोई नहीं इन में से कोई नहीं एक मिन्ट रुगी है पता है इसमें digital घड़ी में आपका embedded computer पाये जाता है मैंने देखिए जो भी questions होता है उसका answer मेरी तरब से 100% मेरी तरब से consensus रहती है कि आपको सही बताया जाए इसलिए इसमें देखिए इन में से कोई नहीं था यानि कि option नहीं था मुझे पता था कि आपका embedded computer है लेकिन फिर भी मैंने सोचा कि आपका clear कर दूँ आपको आपको सही answer बताया जा तो डिजिटल गड़ी में आपका embedded computer होता है ठीक अगर option में आप गए आता है तो उसे safety लगाईए और नहीं आता है तो आप अपने हैसाब से उसमें गलत लगा सकते है ठीक है साथ में क्या होगा कुश्चन में बी ओप्सन कुश्चन है आठ टास्क बार परिस्तित है इस्क्रीन के तल आठ में आपका बी होगा आठ में क्या होगा बी ओप्सन फिर कुश्चन है आपका नौबा आपके सामने कुश्चन नमबर नौबा एक यूनिट के रूम में सेफ किया गया सूचना कसंगराय है फाइल नौ में क्या होगा आपका बी कुश्चन है आपका दस प्रेंटर एबाँ मॉनिटर जैसे परिफेरल ओपकर्णों को माना जाता है हार्ड़ विर क्या दस में क्या होगा आपका ए ओप्सन हार्ड वियर विर कुश्चन है हमारा ग्यार है क्या है कुश्चन निम्ड में से कौन सा कंपोनेंट कंप्यूटर का मस्तिस्क होता है CPU Central Processing Unit याद रुखे जो भी इस तरह की संचेप नाम होते हैं इनका फुल्परम विस्तार हाकिर होते क्या है इनके बारे में आपकी अलग से ही क्लास लिए गई है उन्हीं लेक्चरों में पड़ी हुई है तो इन्हीं से आपके इस तरह के कुश्चन से भी अधिक तर पूंचे जाते हैं तो वहां जाकर आप देख लें अच्छे से ठीक है कुश्चन हेमारा बारे निम्न में से कौन सा बिल्ट इन फंक्सन है बारे में क्या होगा आपका सी ओ एस क्या होगा बारे में ए ओप्सन कुश्चन हेमारा बारे नई डारेक्टरी बनाने के लिए कौन सा आदिस दिया जाता है कि नई डारेक्टरी बनाने के लिए कौन सा आदिस दिया जाता है एमडी तेरह में आपका बी होगा कुश्चन हे चौदर सामानता री साइकल बिन तक पर रखे गए आइकन के जरिये जाते हैं डेस्क टॉपर इसमें क्या होता है री साइकल बिन में आपको सब कुछ समझाए गया है उन्हें जाकर एक बास देख जरूरे पढ़ें ना पढ़ें उसका मतलब नहीं है लेकिन वहां जाकर देख लें अगर अच्छा लगी तो ही पढ़ें वरना चोड़ लें री साइकल बिन का काम क्या होता है कि जब हम कंप्यूटर की किसी फायल से अपना डेटा हटाते हैं तो वह आपका जाकर री साइकल बिन में पहुंच जाता है अगर आप यहां से भी डिलेट कर देते हैं तो पूरी तरह से कंप्यूटर से खतम हो जाता है वो डेटा ठीक है अगर री स साइकल बिन से हटाएंगे बहुत पूरी तरह से खतम हो जाएगा फिर उसे दुबारा हम लोग प्राप्त नहीं कर सकते हैं कम्प्यूटर में तो इसमें आपका यह होगा अगर बात करें पंद्रवी कुश्यन के हम लोग तो प्रोसेसिंग कारिकीस पे कारिक करना है ऐसा कम्प्यूटर को बताने वाले इन इस्टेक्शन को कम्प्यूटर कहते हैं प्रोग्राम कहते हैं, कम्प्यूटर, प्रोग्राम कहते हैं, पंदरे में आपका A option सही है, अगर 16 question आपका दीखें, तो RAM को कम्प्यूटर का process, processor कहा जाता है, इन में से कोई नहीं है, 16 में क्या होगा, E, question है आपका 17, C, basic, coval, और Java, भासाओं के उधारन है, computer भासाओं के, यह क्या होती है, C, basic, coval, Java, यह सभी पढ़ाए गया है, आपका, ठीच है, तो यह सभी आपकी computer भासाओं के उधारन है, 17 में आपका अंपी होगा, question है हमारा 18, computer का वह area, जो process होने वाले data, को S, T, I, ग्रोप से hold करता है, memory, 18 में आपका B होगा, 19, एक micro processor, आधरी computer device है, personal computer, 19 में आपका A है, question है, question है 20, information, input करने के लिए, आपकी board या फिर mouse जैसे, एक काउप करन करते हैं, काउप योग करते हैं, input device का, अब यहाँ आप लोगों को नहीं बता पाएंगे, कि input device और output device क्या होता है, storage device क्या होता है, processing device क्या होता है, वहाँ जाकर देख लें आप लोग, ठीका, बड़ी detail के साथ पढ़ाये गया है, कभी आप लोग one-liner में तो रटा ही मत करिये questions, अगर आपके पास time है कापी, तो आप लोग detail के साथ पढ़ लिया करिये, क्या होता है, कि अगर कोई भी questions गुमा फिरा के आता है, तो उसे solve करने की चिस्तिती में आप लोग पहुंच आते हैं, जब आप detail से किसी चीज को पढ़ते हैं, अब आप सिप आजाए, input device, keyword और mouse आपका input device है, आपको पता ही नहीं है कि input device आकर होता गया, तो क्या समझेंगे, अगर आपको पता है input device क्या होता है, तो फिर कोई भी वोधारन आता है, तो आप उसे solve करने की स्थिति में होँगे, ठीक है, question है, question है, question है, question है, question है, computer तंत में, निमान को, C, मुक्त प्रोग्राम की भासा कहलाती है, इसे कहते हैं, assembly भासा, 21 में आपका D होगा, question है, निम्न में से कौन एक कुछ चस्तरी है, भासा, बेवग साइक संक्रियाओं में उप्योग नहीं की जाती है, speed, seat, speed, seat, 22 में क्या होगा आपका, C, option सही होगा, question है, मारा तेज, सूचना तंत का सरवादिक मत हो, अबयाब निम्न में से किसे माना जाता है, सूचना तंत का सरवादिक मत हो, अबयाब निम्न में से किसे माना जाता है, माना को, question नमर 23 में क्या होगा आपका, B, question नमरा 25, sorry 24, अधिकान सभारती है, super mini computer द्वारा, किस operating, परिणाली को अपनाए गया, unix को, 24 में क्या होगा आपका, D option, बिल्कुज सही, question है मारा 25, computer में सूचना किपितेग, character के लिए, कितने बिटों का इस्तिमाल होता है, 8 बिट का, 25 में आपका, B होगा, 25 में क्या होगा, B option, question है हमारा, 26, दो आसमाल लेन, network को जोडने के लिए, किस उपकरण का प्रियूब होता है, गेटवे का, 26 में आपका, C होगा, कुश्चन है हमारा, 27, डेटा परिवर्थन, एवं कोड अनुबाद के लिए, कौन सी लेयर, जिम्मेदार है, प्रेजेंटेशन, लेयर, कुश्चन नमर 27 में क्या होगा, A option, कुश्चन है आपका 28, लेजर केनों की मदद से, मुतरन करने वाला, प्रेंटर क्या कहलाता है, लेजर प्रेंटर, 28 में आपका, A option, सही होगा, कुश्चन है हमारा 39, क्या है कुश्चन, इंटेल कंपनी का मुख उत्पाद है, इंटेल कंपनी का मुख उत्पाद है, हायर डिस्क, BCDS, मोनिटर, सौफ़वेर, इन में से कोई नहीं है, 29 में क्या होगा आपका, E option, सही है, E option, सही है, कुश्चन है हमारा 30, सैटेलाइट कनेक्शन के लिए, एंटीना को कहते हैं, मौडेम, टर्मिनल, बीसेट, डिटीय, इन में से कोई नहीं, 30 में क्या होगा आपका, E option, कुश्चन है हमारा 31, क्या है कुश्चन, इमेल अटेच्मेंट क्या होती है, इमेल अटेच्मेंट क्या होती है, इमेल संदेश के साथ भेजा गया, किसी दूसरे प्रोग्राम से, ए पितक, डॉक्यूमेंट, 31 में क्या होगा आपका, B, 31 में आपका, B option सही होगा, कुश्चन है हमारा 32, नेमले कितमेंट में से, किने इमेल के, लाब माना जाता है, इसमें क्या होगा, A option, 32 में आपका, A होगा, कुश्चन है मारा 33, क्या है, E commerce से, E commerce से, Company आ, Internet पर बिजनेश कर सकती है, E commerce से, Company आ, Internet पर बिजनेश कर सकती है, 33 में आपका, B option सही होगा, कुश्चन है आपका, 34, Digital Signature संदेश के लिए, नहीं दे पाते, Confidentiality, Confidentiality, 34 में आपका, D होगा, कुश्चन है, 35, ट्रेपिकल नेटवर्ग में, सबसे मात्पूंड या, 37 साली, Computer कौन सा है, Network server, 35 में आपका, C होगा, 35 में C, कुश्चन है मारा, 36, Word Processing में, तीसरे पैराग्राप को, 50 पैराग्राप के, बाद ले जाने का, Efficient तरीका है, Cut and Paste, 36 में आपका, D होगा, 36 में, D option, Question है मारा, 37, क्या है, Question, Name लिके तमें से, Control Unit का, Function कौन सा, नहीं है, Direct Operation नहीं है, 37 में आपका, D option होगा, 38, Question है, वराबर सब, Question लिके, 1, अनवाद, B, 8, का एक उधारन है, Formule का, 38 में आपका, B होगा, Question है मारा, 49, यदि कोई उप्योकरता, CPU में, उपलव्द जानकारी को, तुरंद प्राप्त करना चाहता है, तो इसे, मैं स्टोर किया जाना चाहिए, RAM में, 49 में आपका, D होगा, Question है मारा, 40, इस पेड़ सीट में, एक नमबर होता है, जैसे आप, Calculation में, यूज करते हैं, Value, 40 में आपका, D, Question है मारा, 41, क्या है, यग भी एक ही समय में, कई प्रोग्राम, खोले जा सकते हैं, तदा पी केबल, प्रोग्राम, एक्टिव, हो सकते हैं, तदा पी केबल, एक प्रोग्राम, एक्टिव, हो सकते हैं, खोले तो जा सकते हैं, याने कई, लेकिन में, एक्टिव कितना होता है, एक प्रोग्राम, एकतालीस में आपका D होगा क्विश्चन है मारा ब्यालीस क्या है डिजीटल फोटू और स्केंड इमेजिज को .bmp, .png, .jpg, .tip, तथा .gif जैसे एक्स्टेंशन के साथ ग्राफिक्स के रूम में टेप, टीपिकल स्टोर किया जाता है बिट मैप, 42 में क्या होगा आपका, बी, बिट मैप क्विश्चन है आपका 43, एक पिकार के सस्ते कैमरे होते हैं जो कंप्यूटर के साथ लगे रहते हैं और उनका उप्योग बीडियो कॉन पैसिंग, बीडियो चैटिंग और लाइब ब्रॉड कास्ट के लिए होता है बेब केम, बेब केम्स जो आप कंप्यूटर के स्क्रीन के जश्ट उपर लगा होता है इसे बेब केम्स कहते हैं, 43 में आपका ए होगा कुश्चन है मारा 44, वाय नाउ, पे नाउ, काउपी, प्रेयो, सामानता के लिए किया जाता है डेविट कार्ड के, डेविट कार्ड, 47 में आपका ए होगा कुश्चन है 45, चैट क्या है, जो आप करते हैं, चैट क्या है टाइप, टाइप्ड, कनवर्शन, सेशन को कम्प्यूटर पर होती है 45 में आपका ए होगा कुश्चन है मारा 46, क्या है स्क्रीन का आयता कार्चित, जो प्रोग्राम, डेटा और इन्फोर्मेशन पर दसीत करता है वो आनिम लिखे थे बिंडो 46 में आपका D होगा कुश्चन है 47, डेजीटल बैंकिंग के माध्यम से किया जाता है मोबाइल फॉन, इंटरनेट, टेली फॉन, ये सभी 47 में क्या होगा आपका D option सही होगा कुश्चन है 48, एक प्रेजेंटेशन में सिलाइड को पिस्तूत करने के लिए प्रेउक्त विसेश एफेक्ट को कहते हैं Transition 48 में आपका C होगा 48 में क्या होगा C option कुश्चन है 49, कम्प्यूटर सिंगनलों के रोम में डेटा भेजते उपराप्त करते हैं Digital 49 में आपका B होगा कुश्चन है 50, गोपनी है कोड जो कुछ प्रोग्रामों में प्रवेश्ट पितिवन्दित करता है Password 50 में क्या है A option तो चली A होगए आपके 20 वा टेस्ट अंगली क्लास में हम लोग 21 वे टेस्ट की बारे में बात करेंगे आपके नमस्का दोस्तों तो चली एम लोग बात कर रहे थे Computer सामान ग्यान के कुछ मात्रों questions और उनके answer यह सब ही objective रूप में हैं इनके questions यानि की Computer G के mock test तो इस तरह के हम लोग अभी तक 20 आपके test कतम कर चुपे हैं यह आपका 21 वा test है कांसा 21 वा तो याद रखिए इससे पहले आप लोग Computer सामान ग्यान को Detail से पढ़ लीजे यानि की वेस्तार से पढ़ लीजे Chapter by Chapter तब आपको बेतर फायदा होगा और आप सभी questions solve करने में आसानी होगे तो कहीं से भी पढ़िए Computer सामान ग्यान को और हमारी तरफ से भी आपका Computer सामान ग्यान पूरा कवर किया गया है यह इतना कह सकता हूं कि अगर आप लोग हमारे पंद्रे हमने Chapter कितम की है फिलस यह सभी मॉक टेस्ट जो सॉल्व कर रहे हैं इन्हें आप लोग कवर कर लेते हैं तो आपका कोई भी Questions Computer जी के से संबंदी नहीं छोटेगा फिर चाहे वो लिखेत रूम में हो फिर चाहे वो ऑब्जेक्ट रूम में आप सॉल्व करने की स्तिति में होंगे उने तो एक Complete Computer Classes के नाम से प्लेलिष्ट सूची बनी हुए उसी में सभी पूरा मटेरियल बढ़ा हुए मद्धिप्यदेश सामान ग्यान का भी हम लोगों ने कबर किया उसके बाद आपका कंप्यूटर का अगर मद्धिप्यदेश सामान ग्यान के लिए जाना है तो मद्धिप्यदेश सामान ग्यान के नाम से प्लेलिष्ट सूची बनी हुए है और अगर कंप्यूटर का देखना है तो Complete Computer Classes के नाम से प्लेलिष्ट सूची बनी है उसमें सभी चेप्टरा के डले हुए है और बह जाला question क्या है इस पिकार की memory को सामनता temporary या फिर volatile storage कहते हैं इस पिकार की memory को सामनता temporary या फिर volatile storage कहते हैं RAM को Question नमर एक में क्या होगा आपका D दूसरा question क्या है इस्क्रीन को hold करने वाला उपकरन कौन सा है इस्क्रीन को hold करने वाला उपकरन है आपका monitor दूसरे question में आपका D है चलते है question नमर तीन की तरफ फार्म करने के लिए personal computer को एक साथ connect किया जा सकता है Network Question नमर तीन में क्या होगा आपका C Question है आपका 4 Care question मैं specific नियम और सब दूते हैं जो algorithm के logical steps ब्यक्त करते है Programming Language Question नमर चार में क्या होगा A option सही होगा चलते हैं question नमर पांच की तरफ दस्ता बेज में अंगले पेश्ट पर जाने के लिए किस कुझी को दबाया जाता है Page down पांच में क्या होगा आपका B Question नमर पांच में B होगा Question है मारा चटवा किसी सब्द को हाइलाइट करने के लिए आप क्या करेंगे Button डाउन होल्ड करते हुए Mouse ड्रेग करते हैं Question नमर चार में क्या होगा A option चलते हैं Question नमर साथ की तरफ Telephone सिस्टम द्वारा Transmission करने के लिए और पुना हाँ अब आपसी ही तू Digital Computer Signalो को Analog Signalो में परिवर्थित करने वाला device है क्या है इसमें Modem Question नमर साथ में क्या होगा आपका A Q Question है 8 बिना के वाल प्रिवर्थ किये Network को Connect करने वाली Device को कहते है Wireless जिसमें बाइर का पुरियोग न हो 8 में क्या होगा आपका D Question है 9 Speed Seat में Cell को निमनानुसार परिवासित किया जाता है Row और कॉलम का Intersection 9 में क्या होगा आपका A Question है 10 Work Seat ओं की संगरे कुग क्या कहा जाता है Work Book 10 में क्या होगा आपका A 10 में A Option सही हो Question है आपका 11 Program के लिए यह है एक दूसरा सब्दों हो सकता है Software 11 में क्या है आपका A Question है बारे Floppy Disk पर डेटा नमक Rings पर Record किया जाता है Sectors Question नम्बर बारे में गया होगा A Option Question नम्बर बारे में A Option सही है Question है मारा 13 आपका विल्खुल सही है, कुश्चन है चौद्य, फिलॉपी डिस्क का उपयो किसलिए होता है, तो इसका होता है सूचना इस्टोर करने के लिए, इसके लिए, सूचना इस्टोर करने के लिए, चौदय में क्या होगा आपका D question no.14 में D होगा question है मारा पंद्र है CPU का पूर्ण रूप क्या है CPU का पूर्ण रूप क्या है Central processing unit क्या है Central processing unit पंद्र है में क्या है B याद रखिये इस तरह कि जो भी आपकी फुलपौम है सव्ट अभी क्रविया गया है जो भी कंप्यूटर से समदीद आपके संच效 नाम है उनका विस्तार नाम उनसे समदीद पूरी एक्क्रास है सभ कुछ कबर किया गया है तो वह तो जाकर आप लोग देट लिए क्योंकि इस तरह के questions यह आपके अधिक्तर पूंचे जाते हैं कि कुश्चन है हमारा 16 वो पेव करता प्रोग्राम को कि एक अलफिस कम्प्लिस करना चाहता है वोसे computer द्वारा एक जीक्यूट किये जाने वाले इन एक्सटेक्सम्स में translate करने की प्रिया को कहते हैं क्या कहते हैं डिव गिंग क्या कहते हैं डिव गिंग 16 में क्या होगा आपका B 16 में B option सही होगा क्या है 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 क्या यानि कि विस्तार में आप लोग बढ़ लेते हैं तो इंपोर्ट आउटूर्ट के बारी में एक समझ बन जाएगे पर कुछ भी आता है इंपोर्ट पूर्टता है आउटूर्टता है तो आप सॉल्ल करने की स्थिति में होंगे बेटर तरीके से ठीक है कुष्चन है हमारा अठारे क्या है वेबसाइट और वेबसाइट एड्रेस एक यूनिक नाम होता है जो बेब पर एक स्पेसिक को आइडेंटिफाई करता है इसे अठारे में आपका बेबसाइट अठारे में क्या होगा बी उननीस वा कुष्चन है आपके सामने मैं ऐसी कमांड्स होती है जिन्हें सेलेक्ट किया जा सकता है मेन्यू उननीस में क्या होगा उननीस में आपका वी ऑप्शन सही होगा पुष्चन है 20 वर्ड प्रोसेसिंग प्रोग्राम हो द्वारा किस पिकार की फाइल क्रियेट की जाती है डोक्यूमेंट फाइल बीस में क्या होगा आपका डी चलते हैं कुष्चन नमबर 21 की तरफ क्या है कुष्चन नमारा 21 कम्प्यूटर कौन सी भासा समझता है कम्प्यूटर कौन सी भासा समझता है मसीनी भासा 21 में आपका B Q22 इन में से कौन उच्चेस तरिये भासा है? इन में से कौन उच्चेस तरिये भासा है? COBOL PORTRON BASIC 22 में क्या होगा आपका? E 22 में E Q23 इन में हमारा 23 Object Oriental Oriented Model कम्मुक बिंदू है Object क्या है? D Option 23 में आपका सही है Q24 4 विट्स बराबर होता है 4 विट्स बराबर होता है 1 निबल एक निबल 24 में आपका C होगा 24 में क्या होगा? C Awesome Question है आपका 25 Memory Bank कहते हैं Memory Bank कहते हैं Hard Disk को 25 में आपका B है Question है 26 Window क्या है? Window क्या है? Graphic User Interface 26 में आपका B है Question है 27 Unit के रूम में Sorted और Data Related Information का Collection है Data 27 में आपका B होगा Question है आपका 28 Internet पर सर्वर से सूचना पाने की Computer Process को कहते हैं क्या है आपका? Question क्या कहते हैं से? Internet पर सर्वर से सूचना पाने की Computer की Process को कहते हैं Downloading क्या कहते हैं? Downloading 28 में आपका C होगा 28 में क्या होगा? C चलते हैं Question 29 की तरह D, M, A का पूरा नाम क्या है? D, M, A का पूरा नाम Direct Memory Access 29 में क्या होगा आपका? B Question है हमारा 30 क्या है Question 30? निमलिकित में कौन एक Logic Git नहीं है? निमलिकित में से कौन एक Logic Git नहीं है? End है, और है, Not है, लेकिन Net नहीं है 30 में आपका D होगा Question 30 में क्या होगा? D Question 31 निमलिकित में से कौन एक? वस, बस का पिरकार नहीं है निमलिकित में से कौन एक? बस का पिरकार नहीं है? डेटा बस है, एडर्स बस है, कंट्रोल बस है, लेकिन सॉफ्ट्वेवर बस नहीं है तो 31 में क्या होगा आख़ा, दे, 31 में क्या होगा, दे चलते हैं question number 32 की तरफ process में जो बड़ी मात्रा में लोगों द्वारा अध्यान के लिए प्रियूप्ट होता है data mining 32 में आपका A है, 32 में क्या है, A question 33, कड जिसकी सरजना एक से सौ नैनो मीटर तक है, उनका द्यन कहलाता है nanoscience 33 में आपका A है, 33 में क्या है, A question 34 dl, dsl, connection का उधारान है, dsl, connection का उधारान है आपका, व्राड, बेंड, 34 में क्या होगा आपका, d, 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 34 में क्या होगा, d question 35, cpu और memory परिश्थित होते हैं, cpu और memory परिश्थित होते हैं, motherboard, 35 में क्या होगा आपका, b, question 36, stored, stored, program, concept, किस के द्वारा दिया गया था, यह थे ही आपके, john, one new man, 36 में क्या है, b, 36 में, b, question आपका, 37, बिलूरे तक्नीक, द्वारा विक्षिप की गई है, बिलूरे तक्नीक, द्वारा विक्षिप की गई है, sony, 37 में आपका, a होगा, 37 में क्या होगा, a, question 38, पहला टेक्नो पार्क, भारत में कहां इस्थापित किया गया, तिरू अनंधपुरम में, 38 में आपका, d होगा, 38 में क्या होगा, d, चलते हैं, question number, 49 की तरफ, एक स्टेटस बार होता है, एक सॉप्ट्वेयर विंडू में, एक स्टेटस बार होता है, एक सॉप्ट्वेयर विंडू में, टास्क बार की ठीक ऊपर, 49 में क्या होगा, आपका, a, option, बिल्कुर सही, question है, 40, इनमें से कौन साइट, font type नहीं है, इनमें से कौन साइट, font type नहीं है, टाइम्स न्यू, रोमेन, एरियल, बिलेक, कॉमिक, सैंस, ए सभी, 40 में आपका, d होगा, ए सभी नहीं है, ठीक है, d option सही, question है, 41, क्या 41, क्या 41, क्या 41, यानि की artificial intelligence, या सब्द किस generation से संब्दीत है, या आपकी पाच भी generation से संब्दीत है, 41 में क्या आपका, d, question है, 42, inkjet printer से बनी ink की बूनों का ब्यास कितना होता है, 1000, micron, 42, sorry, inkjet printer से बनी ink की बूनों का ब्यास कितना होता है, 42 में आपका होगा, c होगा, my, cron, क्या होगा, c, याद रखिए हमेशा, मेरी तरफ से पूरी कौसे रखती है, कि आपको सही यह answer बताएगा, लिकिन फिर भी अगर धोके से, गलती से, मेरी गलती से, अगर कही questions का answer बताने में गलती हो जाती है, तो उसका answer अपलो, सही करके comment box में लिख दिया करीगा, जिसे कोई गौर आता है, तो उसे सही answer पताँ चल सके, 42 में आपका क्या, 42 में c, कुष्टे ने मारत, 43, MS-DOS में कितने विकार के आदिस होते हैं, 2, कितने होते हैं, 2, ए ओप्शन सही है, 43 में, बात करते हैं, 44, जावा प्रोस प्रोग्रामिंग भासा द्वारा बनाई गी, जेम्स गौस लिंक द्वारा, 44 में क्या होगा, D, C, A, N, का पूरा नाम क्या है, C, A, N, का पूरा नाम है, Controll, Controll Area Network, 45 में आपका, B, इस तरह के जितने भी, आपके संचेप्ट नामें, उन्हें याद कर लीजिए, उनके बारे में जान लीजिए, क्योंकि इस तरह के questions, बहुत पूँचे जाते हैं अपके, ठीक है, वो सद्ध्याय को देख जरूर नहीं, अगर आप तैयारी कर रहे हैं, तो भी, वो नहीं कर रहे हैं, तो भी, क्योंकि कई वार हमसे, नॉर्मल सामान गयान के लिए, पूच लेते हैं कई लोग, तो हमें याद होना चाहिए, कि सॉट पॉम, CPU का क्या मतलब होता है, इन्पुट क्या है, कम्प्यूटर का फुल पॉम क्या होता है, तो वो सेपरेट क्लास आपकी, संचिप नामस में ही बनी हुई है, इन्हीं पर आधारी, 46 क्योश्टर है आपका, AMD द्वारा, 64 bit, Micro processor का क्या नाम है, आप टॉन, 46 में आपका, D है, क्योश्टर है हमारा 47, क्योश्टर क्या है, 47 है आपका, नेड़ लेने के लिए, ख्लोचाट में, किस आपक्रिती का उपयोग किया जाता है, यह आपकी डायमंट है, 47 में आपका, C, क्योश्टर है 48, कंप्यूटर की वह मैंचिप, क्या कहलाती है, जिसमें कंप्यूटर की सारी तागत नेड़ होती है, CPU, Central, Processing, यूनिट, 48 में यह आप्शन सही है, जब माउस को प्रियूग में लाया जाता है, तब उसकी ट्रेल किस तरह होती है, सरी से दूर, 49 में आपका, B, क्योश्टर है 50, निमलिकित में से कौन एक, जनरल परपज, प्रोग्रामिंग भासा है, जो सन माइक्रो, सिस्टम द्वारा निर्मित, जली भाती, सूट करती है, यह आपकी, जावा स्क्रिप्ट, 50 में क्या आप था, दी, तो चलिए यह थाप कर, 21 बाप टेस्ट, अंगली किलास में हम लोग, 22 बाप टेस्ट के बारे में, बात करेंगे अपती, हेलो दोस्तों, तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे, कम्प्यूटर सामानियान के बारे में, इससे संबन्दी थे, आपके कुछ मात्पून क्यूश्यान्स, उनके आंसर्स देख रहे थे, तो इस तरह के हम लोग, आपके, अभीतर, 21 टेस्ट कतम कर चुके हैं, यह आपका 22 बार टेस्ट है, कौसा 22 बार, याद रखिए, इससे पहले आप लोग, कम्प्यूटर सामानियान को, चक्टर बाई चक्टर, डेटेल से यानि कि वेस्ताल से पढ़ लें, तो बेथर रहेगा, और आपको अच्छे से फायदा भी मिलेगा, और हमारी तरब से भी आपका, पूरा कम्प्यूटर सामानियान, कबर किया गया है, कम्प्लीट कम्प्यूटर क्लासिस के नाम से, जो आपकी प्लेइलिस्ट सुची बनी हुई है, अगर उसे आप कबर कर लेते हैं, तो आपका कोई भी कम्प्यूटर से समदी, कुश्चेंस नहीं चूटेगा, इतना कह सकता, चलिए तो वाई सब्सक्राइब टेस्ट का मलोग, पहला कुश्चेंस देखते हैं, यदि किसी मौजूदा डोकुमेंट को, किसी दूसरे नाम से सेप करना हो, तो क्या करना चाहिए? यदि किसी मौजूदा डोकुमेंट को, किसी दूसरे नाम से सेप करना हो, तो क्या करना चाहिए हैं? सेप एज कमांड का प्रेयोग करें. कुश्चें नमर एक में क्या होगा आपका? B option, बिलकुल सही है आपका. दूसरा question ने आपका निम लिखित में से कौन सा नई लाइन के लिए script चिन है slash n question नमर दो में आपका b option बिल्कुल सही है question ने तीन program में errors की correction को क्या कहते है program में errors की correction को क्या कहते है divging क्या कहते है divging तीन में क्या होगा b question ने चार system के मैं program या instructions सामिल होते है interpreting चार में क्या होगा आपका b question है पांच LCD का पूरा नम क्या है LCD का पूरा नम liquid crystal display बी option सही हुआ याद रखे इस तरह कि जो भी आपके संच्छेप नाम है इनका विस्तार नाम है इसके बारे में ये काफी पूरी class लेगे गई है तो वहाँ जा आपके देख लें computer से संब्धित आपके जितने भी short form है full form है उनके लिए आपकी पूरी separate take class है उसे जाकर देख लें वो भी आपकी वहीं जाएगी complete computer classes के नाम से जो आपकी प्ले लिष्ट तुझी है चलते हैं question नंबर चटवे की तरह विष्व का पिथम computer network है विष्व का पिथम computer network है ARPA net question नंबर चटवे में आपका क्या होगा B option question है मारा 7 इन में कौन computer का एप चिक भाग नहीं है hard disk नहीं है printer है modem है zip drive है साथ में क्या होगा आपका B question है 8 आपके समने संहक्याओं और सांकीकी की गणाए करने के लिए सबसे उपयोक्त स्वप्ट्वेयर निम्ने में से कौन सा है कौन सा होगा stupid seat संहक्याओं और सांकीकी की गणाए करने के लिए सबसे उपयोग software आपका speed seat होगा आठ में आपका D क्विश्चन है 9 किसी भी word document का background किसी भी रंका हो सकता है जिसे आप चुनें किसी भी word किसी भी रंका हो सकता है जिसे आप चुनें 9 में क्या होगा आपका D कि चलते हैं क्विश्चन नमबर 10 की तरफ कि एक कॉलम में टेक्स्ट सामानता किस तरह एलाइन होता है कि जस्टीफाइड कि पुश्चन नमबर 10 में क्या होगा आपका एज कि ग्यारे डेटा फाइल्स के वेक अप सिन्निम्न की बचाओ में साहेता मिलती है डेटा फाइल्स के वेक ब्रेक अप सिन्निम्न की बचाओ में साहेता मिलती है डेटा की लॉस होने से 11 में आखका D 11 में क्या होगा D option Pursion है बारे Page Preview Mode में आप अपने Document के सभी पे देख सकते हैं बारे में आखका A होगा Page Preview Mode में आप अपने Document के सभी Page देख सकते हैं बारे में पुशन है 13 File Extension किसलिए इस्तेमाल होते हैं File को Identify करने के लिए 13 में आपका C होगा Question है मारा चौदए क्या है चौदए को Computer द्वारा सूचना में Process किया जाता है Data को Computer द्वारा सूचना में Process किया जाता है 14 में आपका A होगा Question नमर 14 में आपका A Option बिलकुर सही होगा 15 सबसे कॉमन पेकार की इस्टोरेज डेवाइस है Optical Question है 16 एक ऐसी डेवाइस जो किसी कागज पर Pencil या Pen के चन्नों की उपस्तती को जाचती है कहलाती है Optical Mark Reader 16 में आपका A होगा 17 DDD S का अर्थ क्या है DDD S का अर्थ क्या है Data Dictionary System Data Dictionary System 17 में C होगा Question है 18 अनेक से अनेक को इन में से किस प्यारूब में देखा जा सकता है Distributed Model 18 में क्या होगा आपका D Question है 19 किसी directory को हटाने के लिए कौन साधे इस दी जा जाता है RD 19 में क्या होगा C 20 एक प्रेंटर को दो अलाइलग कम्प्यूटरों के साथ जोड़ सकने वाला उपकरेंड क्या कहलाता है Cable 20 में क्या होगा आपका C चलते हैं Question No.21 की तरफ अनुदेशों का सेट जो कम्प्यूटर को क्या करना यह बताता है उसे क्या कहते है इसे कहते है प्रोग्राम 21 में आपका D होगा Question है बाइस आपको ऐसे ही किसी से इमेल पर आप्त होता है जिसे आप नहीं जानते है आपको क्या करना चाहिए बिना कोले इसे मिटा देना चाहिए 22 में क्या होगा B 22 में B होगा क्या इस तरह से कई बार वायरस भी आते हैं तो अगर आप ऑपन करेंगे और जानेगी कि आखिरे कौन है तब तक आपके कंप्यूटर में वो वायरस गोश्च चुका होगा तो इस तरह के जो भी आते हैं मेल हटा दिया करिए चलते हैं Question नमत तेज की तरफ Operating System दोदाना सीधे Handle नहीं किया जाने वाले अधिकांस कार निमलिकित में से कौन सा Handle कर सकता है Utilities Question नमर 23 में आखिर भी होगा 24 Microsoft Office Microsoft Office एक Application Suite 24 में आपका E 24 में क्या है E Question है 25 Deport Room में कौन तारीक Epsilon में किस फॉर्मेट में प्रविष्ट की जाती है इस तरह ऐसी Month, Date, Year 25 में आपका C होगा 26 आपकी कंप्यूटर में निमलिकित में से कौन सा Memory दरसा आता है RAM 26 में आपका A 26 में क्या होगा A Option 27 Micro Program है Micro Program है Code आंतरन भासा में लिखा गया Program 27 में क्या होगा C कुशन है 28 टेवल की कंटेंट्स को कॉलम की चोड़ाई में Automatically Fit करने के लिए बन का C टेवल की कंटेंट्स को कॉरम की चोड़ाई में Automatically Fit करने के लिए बन का C आपका C बन का पर क्लेक कर आटोफिट कंटेंट्स को पॉइंट कीजिए 28 में आपका यी ओप्शन सही होगा क्विशन है 29 सेलेक्टिक टेस्ट को सभी केपिटल लेटर्स में चेंज करने के लिए चेंज किस बटन क्लेक पर क्लेक करें अपरकेस 29 में आपका ये 29 में क्या होगा ये ओप्शन क्विश्चन है 30 एकसल में डेफॉल्ट यू सोरी एकसल में डेफॉल्ट ब्यू होता है नॉर्मल तीस में क्या होगा आपका सी 31 आप अधिक जानकारी देकर सर्च को कर सकते हैं ताकि सर्च इंजन छोटे अधिक को प्योगी पईडाम समोवों कप्रियों कर सकता है रिफाइन 31 में आपका यह होगा 32 एलेक्टोनिक कंपोनेंट वाले थिन पिलेट या बोर्ड को कहते हैं क्या कहते हैं सर्किट बोर्ड 32 में आपका यह उप्शन सही है 33 ऑनलाइन बेंगिंग इस्टोरेज सिस्टम जिसमें बड़ी मात्तरा में डेटा इस्टोर किया जा सकता है मास इस्टोरेज 33 में आपका डी है क्यूशन 34 बी आईटी का पूरा नाम क्या है बी आईटी का पूरा रोप क्या है वाइनरी डिजिट 34 में आपका बी होगा इस तरह के कुश्चन से बहुत पूंचे जाते हैं इसलिए आप उस क्लास को देखी ले तो वेतर रहेगा और वैसे भी सामान जानकारी कि इस तरह के सब्दमें पता होने चाहिए क्योंकि कई जगे इस तरह की सब्दमें लिखी मिल जाते हैं 35 कुश्चन है किसी नेटवर्क पर ओन लाइन लिखी तबाताला को क्या कहा जाता है चैटिंग जो अक्सर आप लोग आजकल करते हैं तो 35 में भी होगा 36 कॉलम D और पंक्ती 5 में पढ़ने वाले सेल का पता क्या होगा D5 36 में आपका D है पुरिश्यन है 37 Excel में दो सेलों को एक सेल में मिलाने की परीचालन को कहते हैं क्या कहते हैं मर्ज सेल मर्ज सेल 37 में आपका B होगा कुश्यन है 38 Excel में कोई फार्मूला किस चिन्न से प्यारम होना आनेगार है बराबर B option बिलकुल सही है 38 में 49 सिलाइड ट्रांजीशन के समय निमने में से कौन सी स्पीड ओफ लब्द नहीं है बहुत से लोग 49 में आपका D होगा 40 कितने किलोवाइट से एक मेगावाइट बनता है कितने किलोवाइट से एक मेगावाइट बनता है 1024 किलोवाइट बराबर एक मेगावाइट बनता है 41 निमन में से कौन सा कमपाईलर के बारी में सत नहीं है क्या पूशरा है असत कतन पूशरा है नीचे यो दिये गए उच जिस तरही यह बहाशा के इन इस्टेक्षन का मसीन की बहाशा में अनुवाद करना ये आपका गलत है सारे सोस प्रोग्राम का मसीन की बहाशा के प्रोग्राम में अनुवाद करना ये सही है ये प्रोग्राम के एक जी क्यूशन में सामिल होता है ये है अनुवाद का प्रोग्राम है ये प्रोग्राम को रन करने के लिए उप्योगी है 41 में आपका A होगा क्योंकर यह सब कथन पूंच रहा है कुश्चन है मारा 42 जब कंप्यूटर मसीन के इन एक्टेक्शनों को एक्टीक्यूट करता है तो इन एक्टेक्शन फेच के बाद एक्टीक्यूशन फेच को कहते हैं कि एक्टीक्यूशन साइकल कि 42 में आपका सी होगा कि 43 किसी पाट्टे को तर्चा करने के लिए कौन सा बटन क्लेक्ट किया जाता है कि इट्टा एलेक बी ओप्शन सही है कुशन है 44 क्या 44 कुशन निम्न में से कौन सा सर्च उन्जन है या हूँ ए ओप्शन सही है 44 में 45 वर्ड डोक्यूमेंट में पेज ब्रेक इंसर्ट करने के लिए निम्ने बेखल्ब का प्रियोग किया जाएगा इंसर्ट एंड ब्रेक 45 में आपका इज होगा 46 वोस फाइल को क्या कहते हैं जो इमेल से जुड़ी होती है और इमेल करने वालों को बेजी जाती है इसे कहते हैं अटेच्मेंट 46 में आपका बी होगा 47 इंटरनेट से समदी सब्द होस्ट का क्या आरत है वह है कंप्यूटर जो इंटरनेट से जुड़ा हो 47 में क्या होगा बी 48 वाइनेरी सिस्टम की एक नंबर सिस्टम है जिसका आधार है क्या है इसका आधार 2 1, 0 होता है इसमें इसका आधार 2 है ठीक है 48 में आपका एह ओप्शन मिल्कुल सही है पुशन है मारा 49 क्या है है 60 decimal संख्या 9A वाइनेरी में किसके बराबर हो है A option सही होगा 1, 0, 0 1, 1, 0 1, 0 49 में आपका A होगा लास्ट कुश्चन है 50 यह Excel में एक function category नहीं है data series नहीं है logical है financial है test है लेकिन data series नहीं है 50 में क्या होगा आपका B तो चलिए यह था आपका 22 वाइट अंगली क्लास में हम लोग आपकी 23 वी टेस्ट के बारे में जानेंगे नमस्कार दोस्तों तो चलिए हम लोग बात कर रहे थी computer सामान ज्यान के बारे में तो यह computer gk से संबंदित आपका 23 वा test है कौनसा 23 वा इससे पहले हम लोग 22 टेस्ट आपके खतम पर चुकी है यह आपका 23 वा टेस्ट है लास्ट टेस्ट है तो आप लोगों ने अगर computer सामान ज्यान को अच्छे से नहीं बढ़ा है तो पहले उसे पढ़ लीजे फिर आपको लोग mock test दीजे और इतने में आपका syllabus complete हो जाए तो आपको क्या करना है complete computer classes के नाम से अपनी जो playlist सूची बन वी है उसे आपको cover करना है किसी भी हद तब उसमें आपके 16 तंद्रे chapter cover किये हैं और उन्हीं chapter से समादी आपके तेश test हैं कितने 23 अगर आप लोग उन chapter को पिलस इन तेश test को cover कर लेते हैं तो आपका कोई भी questions गलत नहीं होगा कोई भी questions आए आपका किसी भी परीच्छा में आप solve करने की स्तिती में होगे फिर चाहे वो लिकित रूम में हो फिर चाहे आपका objective रूम में हो तो सबसे पहले आपको क्या करना है पहले उन 15 चेप्टर को आपको पढ़ना है बहुत ही साधार सब्दों में लेके गए है और बहुत ही आपको ऐसा कहीं नहीं लगेगा कि आपको यह समझ में ना आया है तो उन्हें देखिए उसके बाद आप 23 टेस्ट को solve करिए इतना करने के बाद आपका computer सामान में पूरी तरह से complete cover हो जाएगा तो चलिए हम लोग 23 टेस्ट का पहला questions देखते है टेस्ट हाइलाइट करके edit copy click करने पर क्या होगा टेस्ट डोकुमेंट किसे copy होकर clipboard पर रखा जाएगा question नमर एक में क्या होगा आपका A option बिलकुल सही होगा question है हमारा दूसरा word में किसी सब्द पर click किया जाए तो वह select हो जाता है एक बार question है अपका तीसरा क्या है output देखने के लिए का परियोग किया जाता है monitor का इसका monitor आपको सब कुछ समझाएगा है monitor क्या है mouse क्या है keyboard क्या है scanner क्या है output क्या होता है input क्या होता है तो आप वहाँ जाकर देख लें और इतना कह सकता हूँगा अगर आप लोग आपको जिन्दी की में पढ़ना चाहिए तैयारी कर रहे हैं या नहीं कर रहे है computer सामानगयान के बारे में जाना चाहिए क्योंकि हम लोग 21 सदी में पहुँचने वाले में आपको मालूत होना चाहिए कि computer क्या है input क्या output क्या है mobile क्या है printer क्या है ती इसलिए सामानगयान के लिए यह आप लोग याद रखा करिए cds का आकार कैसा होता है question 4 क्या है cd का आकार कैसा होता है गोलाकार क्या है गोलाकार question 4 में आपका c है question 5 dtp में निमलिकित में से कौन से software समली थे है कोरेल डिरा पेज में एकर photoshop यह सभी पाच में क्या है d अब dtp क्या होता है कोरेल डिरा क्या होता है पेज में क्या होता है सब को समझाए गया है में ठीक है और जो आपके इस तरह के संचेव नाम होते हैं cpu हो गया cd हो गया dtp हो गया एच पीपी हो गया इसके लिए हम लोगों ने एक पूरी कबर की हुई है यह पूरी सेपरेट क्लास इसी पराद आ रही क्या होता है कि इस तरह के कुष्चें साथ हैं बहुत मुच्छे जाते हैं तो इसी लिए हम लोगों ने एक कबर की है आपकी पूरी क्लास उसे जाकर भी आप लोग देख लिए कि कुष्चन है छटबा कि डायरेक्टरी के भीतर की डायरेक्टरी को कहते हैं क्या कहते हैं सब डायरेक्टरी Q6 में क्या होगा आपका D Q6 में आपका D option सही गो Q7 क्या है Excel में फाइल खोलने के और बंद खनने के लिए किस बार का प्रियोग किया जा सकता है Standard का Q7 में क्या होगा आपका B Q8 यूजर और ओपरेटिंग सिस्टम की बीच की इंटर एक्षन की तरीके को नेवल कित में से कौन कंट्रोल करता है User Interface Q8 में क्या होगा आपका A Q8 में A option सही होगा Q9 Q9 में इंटरनेट पर प्यूप्त थंप्यूटर लेंग्वेज है Q9 में क्या होगा आपका C Q9 में C option बिलकुल सही होगा टेक्स्ट को बनाने के लिए B पर किलेक करते हैं बोल्ड दस में आपका D है दस में क्या है D option 11 HTML भासा में बैक्ग्राउंट कलर देने के लिए कौन सा टेक दी जा जाता है बीजी कलर बीजी कॉलर 11 में क्या होगा आपका B Q2 Q2 है आपका बारे यदि आप Windows 98 यानि कि 98 को Windows XP में से बदल देन तो आप बास्ताव में कर रहे हैं क्या कर रहे हैं अब इस्टार्ट स्वरी अपर इस्टार्ट ने अब गिरेड क्या अब गिरेड वाराय में क्या होगा आपका B याद रखिए अगर अभी तक कहीं मैं मुझसे इस तरह की गलती हो जाती है और अगर मैं questions का answer सही नहीं देता हूं गलती हो जाती वाइचांस मेरी तरफ से पूरी और कॉसेस रहती है कि आपको सही अंसर बताए पर भी अगर कहीं गलती हो जाती है तो आप उसका क्या करई कि ए कि उसका answer कमेंट वोक्स में लिख दिया कर एगा इससे होता क्या है इससे क्या होता है आपका कि जो आता है दूसरा आता है देखता है अपने साथ जोड़ता है तो इसे सही आंसर पता चले जाता है ठीक है तो इतना खर दिया करेगा कुश्चन है मारत दे रहें डबलू डबलू का पूरा नाम क्या है डब्लू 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 का दूसरा नाम क्या है इसका दूसरा नाम है आपका डब्लू थ्रीजी ए ओप्सन सही है वर्ल्ड वाइड बेव तेरे में क्या होगा ए कुष्टेन है मारा चौदे कंप्यूटर का मुख सिस्टम बोर्ड कहलाता है क्या कहलाता है मदर्बोर्ड विश्य नमदर 14 में आपका बी होगा 15 एक सेंट्रल कंप्यूटर है जो बहुत से पीसी वर्क स्टेशनों और अन कंप्यूटरों के लिए डेटा और प्रोग्राम का संगरेट रखता है सरवर 15 में क्या होगा आपका डी कुश्य ने सूले पोष्ट का पूर्ण रूप क्या है पावर ओन सेल्फ टेस्ट सूले में आपका ए कुश्य ने सत्रे यह उनेक से एक पिकार का ऑपरेटिंग सिस्टम है मल्टी पिरोसे सर्व मल्टी टास्कें यह भी दोनों सही है इसमा सत्रे में आपका सी होगा कुश्य ने अथारे आपका इंटरनेट रिसोसों की लोकेशन से कनेक्ट करने के लिए बिराउजर निमने में से किसका प्रियुक करता है प्रोटोकॉल का किसका करता है लिंकर प्रोटोकॉल केवल यू आपका तो केवल का प्रियुक करता है अठारे में क्या होगा आपका सी कुश्य हमारा उन्नीस इस पेड़ सीट प्रोग्राम में से समध्य बरक सीट और डोकुमेंट होते हैं कॉलम उन्नीस में आपका बी है कुश्यन है 21 सुरी 20 कंप्यूटर को ठीक धन से स्वीच आप करने के तरीके को कहते हैं सुट डाउन स्वीच आप टरन आप एस अभी क्या होगा D 20 में आपका D कुश्यन है हमारा 21 क्या है संबर्धित आस्की में कुल कितने कूट होते हैं 256 D option आपका सही है 21 में आपका D चलते हैं कुश्यन नमबर 22 की तरफ किंतिम बोधक अपनाने वाली कंप्यूटर वासा निम्न में से कौन है Lisp 22 में क्या होगा आपका A Question है 23 Excel वरावर 20 इंटू 20 तर इसका 4 इंटू 4 Formula का मूल लियांकर करेगा और यह उत्तर आएगा क्या आएगा 400 23 में आपका A इसे solve करते रहे ना ठीक Question है 24 उपा दैन वर्ड प्रोसेसिंग का एप्लिकेशन प्रोगाम कौन सा है वर्ड इस्टार 24 में आपका क्या होगा B Question है 25 इनमें से किसके प्रसार से पूरा विस एक गाउं की रूम में परिवर्थित हो चुका है सोचना तंत अब आप अपने घर बेटकर कहीं की भी सूचना प्राप्त कर से हो और वियर्जी भी सकते हैं ठीक 25 में आपका C Question है 26 प्रोग्राम में आप्संसों की स्केर्ण सोची को क्या कहते हैं जो बताती है कि उस प्रोग्राम में क्या है Menu 26 में आपका C है कमांड होती है जिन्हे सेलेक्ट किया जा सकता है आइकन क्या है आइकन 27 में C होगा Question है आपका 28 क्या है Computer System का एकसेस पाने के लिए प्रेवत कोडिड एंटी जो होती है Password 28 में आपका B 29 Save या फिर Save Edge के लिए कौन सा मेन्यू सेलेक्ट किया जाता है File 29 में आपका B चलते हैं Question नमर 30 की तरब तब होती है जब Computer को On किया जाता है और Operating System Load हो रहा हुता है क्या होती है Booting 30 में आपका A होगा क्या होगा 30 में A Option बिलपल सही होगा फिर है आपका 31 Compilers और Translators एक तरह के होते हैं Software 31 में आपका D होगा 31 में क्या होगा D Question 32 Linux किस्म का Software है किस किस्म का है CRW 32 में आपका A होगा ठीक है चलते हैं Question 33 की तरफ Computer को Restart करने के लिए निमने कुझियों के सैयोजन का प्रियोग किया जाता है इंसर्ट प्लस स्केट 33 में क्या होगा D Question 34 किसी भी बेंडो में मेग इमाईज बटन मिनिमाईज बटन और किलोज बटन पर देखते हैं कहां देखते हैं टाइटल बार में 34 में आपका A होगा पावर पॉइंट में कीवोर्ड की कौन सी की स्लाइड सो दिखाती है 35 में होगा आपका F है यानि की C ओप्शन सही होगा क्विश्चन है आपका 36 M-I-C-R पेणाली का उप्याग नेमलिकेत में सही किस छेत में होता है बैंक में 36 में आपका A ओप्शन मिलकुल सही क्विश्चन है 37 किन कुण्जियों से नंबर जल्दी टाइट किये जा सकते हैं Numeric की पैंड 37 में आपका C नेमलिकेत में से कौन से सब्सक्राइटर एकल है पिलस पिलस माइनफ माइनस जा फिर यह आपका यह आपका पिसमा बोधी बिसमा अधी बोधक चन्न है इस तरह से दिख नहीं रहा है लेकिन याद रखिए इस तरह से आपका ठीक है लाठी के नीचे बिंदू रहती है उस तरह से कुश्चन है हमारा 49 जैसी उपयोग करता है सिंगनल भेजने के लिए स्टाइल्स के साथ ऐसे प्रेस करता है इसे प्रेस करता है तो प्रेसर का प्रेयोग करता है ट्रेक पेड 49 में आपका डी होगा 49 में क्या होगा डी कुश्चन है 40 बाइट जीरो और कि भी किसी भी संख्या को निरूपित की कर सकता है 256 255 40 में आपका बी होगा चलते हैं कुश्चे नमर 41 की तरफ कप्रेयोग वहाँ से लिखे या पिर मौदिश टेक्स्ट को डीजीटल इमेज बनाने के लिए किया जाता है किसे स्केनर से स्केनर कप्रेयोग वहाँ से लिखे या पिर मौदिश टेक्स्ट को टीजिटल इमेज बनाने के लिए किया जाता है जिससे मेमोरी में इस्टोर किया जाता है 41 में आपका C होगा 42 वर्ड में कंट्रॉल पिलस एप सौटकट कुझी का प्रेव किसलिए किया जाता है Find और Replace डायलोग बॉक्स खुलने के लिए 42 में आपका D पॉक्स खुलने के लिए किसलिए के लिए के लिए किसलिए के लिए किसलिए जाता है डायगोनली 43 में आपका E होगा उसके बाद है आपका 44 पिक्सल क्या है स्क्रीन पर पिक्चर एलिमेंट या फिर डॉट एलिमेंट या डॉट 44 में आपका E कुरिशन ने देखे चवार पैंता लिस बेप पेज फॉर्मेट में सेब किये जाते हैं बेप पेज फॉर्मेट में सेब किये जाते हैं HTML 45 में आपका B है 46 माउस के दो मानग बढ़नों के बीच इस्थिद्बील का पर क्या प्रियोग होता है स्कॉल करना 46 में आपका E है कुष्चन है 47 क्या है कुष्चन 47 हमारा आपके इमेल खाते को होस्ट करने वाले कम्प्यूटर को कहते हैं क्या कहते हैं होस्ट 47 में आपका E है कुष्चन है 48 लेट टॉप कम्प्यूटर में बनी हुई पॉइंटिंग डेवाइस होती डेवाइस कोई भी हो सकती है सिवाए कि किसके माउस के कि आपका E कुष्चन है उनाच्चास पेज में कर किस पेकार का सौप्ट विया है DTP उनाच्चास में क्या होगा C कुष्चन है मारा 50 यानि की लास्ट हैपीनेस हैपीनेस के ही अर्थवाला इस्थापन सब्द डूणने के लिए का प्रियोग करें थिसा रस थिसा रस पचास में क्या होगा आपका D तो चलिए ये था आपका पूरा कंप्लीट कंप्टिर के सामान ग्यान आपका कबर कर चुके हैं हम लोग इसे मिला गए एक बुक्स आती हैं यानि कि हम लोग एक पूरी बुक्स को कबर कर चुके हैं ठीक देखिए हम लोग मद्धिदेश सामान ग्यान कबर कर चुके हैं आपका उसके बाद हम लोग आपका उत्तरपिदेश भी कर चुके हैं उसके बाद हम लोग कंप्यूटर सामान ग्यान भी कर चुके हैं लूसेंट को कबर चुके कर चुके हम लोग पूरी तरह से और लूसेंट यानि कि NCEIT अभी हमारी चल रही है और इस तरह की मौक टेस्ट हम डालते रहेंगे ठीक है आपके भी question हुआ करें जोगी तो यहां तो फेस्वोक पेज़ पर अपने question सेलेक्ट दिया करेंगे या फिर आप लोग Gmail जो हमारी दी गई है डिस्क्रेप्शन वॉक्स में वहां आप लोग बेद दिया करेंगे जो भी होगा आपको इससी तरह से हम लोग material देते रहेंगे एड़ेस्ट करना है थोड़ा आपको बस आप सभी को सब कामना है अच्छे से paper दीजिए और selection पाईगे ठीक है